Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एंड बियॉन्ड सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट देखने के लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा magnet brains पर नहीं होता। Magnet brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें एंड बढ़िया से बढ़िया मार्क्स स्कोर कर सकें, बट साथ ही साथ आप लोग अपने करियर्स में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें इस नॉलेज की मदद से और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना एक योगदान दें, आप भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन दें। यही magnet brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पे हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है, इसमें हम लोग हमारी जो magnet brains के सैम्पल पेपर्स की आपकी सीरीज चल रही है बोर्ड एग्जामिनेशंस की, उसमें क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री के जो बोर्ड एग्जामिनेशंस के, के सिलेबस के ऊपर बेस्ड आपके सैम्पल पेपर्स हैं सेशन 2022-23 के लिए, उस सीरीज़ के पेपर नंबर 11 को डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोग इस आपका जो फाइनल एग्जामिनेशन होने वाला है उसके पैटर्न पर किस तरीके से क्वेश्चंस वगैरह आएंगे, पूरा क्वेश्चन पेपर किस तरह से सेट किया गया है, उसके ऊपर बेस्ड ये सैम्पल पेपर है। और इसमें हम लोग बेसिकली हमारी जो हिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ की तीसरी किताब है उसका थीम, उसकी theme number 13 Mahatma Gandhi and the national movement, उसके ऊपर जो है बेस्ड इस सैम्पल पेपर को बनाया गया है, ताकि इस चैप्टर में से फिर जितने भी वैरायटी के क्वेश्चंस आपके आने हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस की अच्छे से अच्छी आपको प्रैक्टिस करवाई जा सके। तो एक तो ये पेपर जो है आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर के रिस्पेक्ट में अपना नॉलेज टेस्ट करने का मौका देता है। दूसरा ये आपको एक मौका देता है इस बात को समझने का कि इस पर्टिकुलर चैप्टर में से क्वेश्चंस वगैरह जो हैं किस किस तरीके से फ्रेम किए जा सकते हैं, कौन कौन सी वैरायटी के क्वेश्चंस, एंड लास्टली किसको अटेम्प्ट कैसे करना है। बिसाइड this क्या स्ट्रेटजीज रहनी है पेपर से रिलेटेड और दूसरी जो बातें हैं किस तरीके से हमको पेपर अटेम्प्ट करना है, वो सारी बातें भी हम लोगों ने आज के सेशन में देखनी है। So now without any further ado here we begin, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जनरल इंस्ट्रक्शंस देख लेते हैं। अब आप लोगों में से कई लोग जनरल इंस्ट्रक्शंस जनरली ढंग से पढ़ते नहीं हैं, पर मेरी आपको सलाह है कि जनरल इंस्ट्रक्शंस अपने को ठीक तरीके से पढ़ने चाहिए। और मैं अपने इस सीरीज़ के हर सेशन में हर सैम्पल पेपर के पहले जनरल इंस्ट्रक्शंस आप लोगों को इत्मीनान से इसलिए पढ़ के बताता हूँ ताकि किसी तरीके की कोई चूक चूक ना रह जाए, किसी भी तरीके का कोई आपके मन में कंफ्यूजन ना रहे। यही ये सैम्पल पेपर आपका जो ऑफिशियल सीबीएसई सीबीएसई ने जो अपने ब्लूप्रिंट वगैरह रिलीज़ किए थे उसी में से जनरल इंस्ट्रक्शंस अपन ने लगाए हैं और यही general instructions word by word आपको आपकी फाइनल एग्जामिनेशन के पेपर में मिलेंगे। तो इनके बारे में पहले से नॉलेज होना अच्छी बात है, क्योंकि यही इन्हीं इंस्ट्रक्शंस के बेसिस पर अपने को पेपर सॉल्व करना है। तो पहली चीज़ तो ये कि पेपर जो है तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा करने के लिए, 180 मिनट का टाइम आपके पास में है, यानी तीन घंटे यानी 180 मिनट, और मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 80 मार्क्स। 80 मार्क्स का जो है आपका ये पेपर रहने वाला है।
अब ये जो पूरा का पूरा पेपर है ये पांच सेक्शंस में डिवाइडेड है, पांच सेक्शंस में बटा हुआ है। Section A, section B, section C, section D and section number E. इन इस तरीके से आपके जो ये पांच सेक्शंस हैं उसमें ये पेपर डिवाइडेड है और उसमें कुल मिलाकर 34 क्वेश्चंस आपसे पूछे गए, यानी कि इन पांच सेक्शंस में कुल मिलाकर इन 34 क्वेश्चंस को डिवाइड किया गया और ये सारे के सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, सारे के सारे क्वेश्चंस करना है। मतलब ये नहीं हो सकता कि 30 में से आप 34 में से आप 30 क्वेश्चंस कर दो या 31 या 32 क्वेश्चंस कर दो और कुछ क्वेश्चन छोड़ के आ जाओ, 25 क्वेश्चन कर दो। कई बार होता है किसी एग्जामिनेशन में आपको इस तरीके की सहूलियत भी मिलती है कि 10 सवाल हैं तो 8 सवाल कर दो या 8 सवाल हैं तो 5 सवाल कर दो, मगर वैसी कोई सहूलियत यहाँ पर नहीं है। आपको <clears throat> 34 के 34 क्वेश्चन ही जो है सॉल्व करना है। अब ये जो 34 क्वेश्चन हैं वो किस तरीके से सेक्शंस में डिवाइडेड हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहला सेक्शन जो है उसमें आपके क्वेश्चन सेक्शन नंबर ए, उसमें क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 21 तक आपको देखने को मिलेंगे। सारे के सारे क्वेश्चंस एमसीक्यूज रहने वाले हैं और सारे के सारे क्वेश्चंस एक मार्क के हैं, यानी कि सेक्शन ए में इन 34 में से 21 सवाल हैं। सेक्शन ए में कितने क्वेश्चंस हैं? 21 सवाल हैं आउट ऑफ 34 क्वेश्चंस। एंड ये सारे के सारे क्वेश्चंस कैसे हैं? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। एमसीक्यूज का मतलब क्या होता है? एक सवाल, उसके चार ऑप्शंस और एक ऑप्शन आपने टिक करना है, लिखने के लिए इसमें कुछ नहीं है। और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का है, इसका मतलब इस सेक्शन में आपको मैक्सिमम मार्क्स कितने मिल सकते हैं? 21 नंबर। अच्छी बात यह है कि क्योंकि एमसीक्यू है, ऑब्जेक्टिव टाइप है, इसका मतलब चार में से कोई एक ऑप्शन सही है, वो टिक कर दिया तो आपको एक नंबर मिलेगा, और अगर वो गलत टिक किया, अगर वो सही टिक नहीं किया तो आपका एक नंबर कट जाएगा या फिर आपको एक भी मार्क्स नहीं मिलेगा। यहाँ पर फिर ये स्थिति नहीं है कि आपको एक में से आधा नंबर दे देंगे या 0.75 दे देंगे, 0.25 दे देंगे, वो वाली जो खेल है यहाँ पे नहीं खेले जा सकते, जो ह्यूमैनिटीज़ में होते हैं कि आप कितना भी अच्छा लिखो पूरे मार्क्स नहीं मिलते, वो खेल आपके साथ सेक्शन ए में नहीं खेला जा सकता। तो एक तो ये हो गया सेक्शन ए, इसमें आपके 21 मार्क्स और 21 क्वेश्चन सारे के सारे एमसीक्यूज हैं। उसके बाद आपका सेक्शन बी आता है, इसमें क्वेश्चन नंबर 22 से लेकर 27 तक आपको क्वेश्चंस यानी कि 6 सवाल देखने के लिए मिलेंगे और ये question short answer type questions हैं। हर एक क्वेश्चन के आपके 3 मार्क्स हैं, तो 6 क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन 3 मार्क का है, इसका मतलब मैक्सिमम यहाँ पे आपके 18 मार्क्स बनते हैं और इन क्वेश्चंस का जवाब आपको 60 टू 80 वर्ड्स में देना है। 60 से 80 वर्ड्स यानी कि मैक्स टू मैक्स 6 से 8 लाइनें जो है इन सवालों के जवाब में आपने को लिखनी है। अगला आता है section number C. Section number C में आपके 3 सवाल हैं, क्वेश्चन नंबर 28 टू 30, 28, 29, 30 और हर एक सवाल 8 नंबर का है, इसका मतलब आपको यहाँ पे मैक्सिमम 24 मार्क्स जो हैं वो मिलने हैं। 24 नंबर आपको इस सेक्शन को सॉल्व करने के लिए मिलना है। और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, डिटेल में आपको आंसर लिखना है तो हर एक सवाल 300 से 350 वर्ड्स में या फिर यूं बोलूं कि 30 टू 35 लाइंस में आपको लिखकर खत्म करना है। अगला सेक्शन आता है सेक्शन नंबर डी, जिसमें आपको 3 क्वेश्चंस मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर 31 टू 33। ये सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस रहने वाले हैं और हर एक क्वेश्चन में आपको 3 सब क्वेश्चंस मिलेंगे।
प्लस आपका ये हर एक क्वेश्चन जो है चार मार्क का रहेगा। मतलब ये कि आपको एक पैराग्राफ पढ़ने के लिए मिलेगा क्वेश्चन नंबर 31, 32, 33 में, और उस पैराग्राफ के ऊपर बेस्ड आपको कुछ क्वेश्चंस वगैरह देखने के लिए मिलेंगे। एक बात। दूसरी बात ये कि आप इस पैराग्राफ के ऊपर जो क्वेश्चंस रहेंगे, लेट, लेट से कि क्वेश्चन नंबर 31 का पैराग्राफ ये रहा, इस पैराग्राफ के ऊपर फिर आपको तीन सब क्वेश्चंस मिलेंगे। पहले सब क्वेश्चन का एक नंबर मिलेगा, दूसरे सब क्वेश्चन का एक नंबर मिलेगा और तीसरे सब क्वेश्चन के आपके दो नंबर मिलेंगे। इस तरीके से एक क्वेश्चन में आपको बेसिकली तीन क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और इन सबके टोटल मिलाकर आपको चार नंबर मिलेंगे। इस तरीके से इस सेक्शन के कुल मिला के बारह मार्क्स बनते हैं। लास्ट सेक्शन आता है आपका सेक्शन नंबर ई, और इसमें आपको इस पेपर का आखिरी सवाल देखने के लिए मिलेगा, वो रहने वाला है क्वेश्चन नंबर 34 और ये मैप बेस्ड क्वेश्चन रहेगा पाँच मार्क का। पाँच मार्क का ये मैप बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें आपको लोकेशंस आइडेंटिफाई करनी है या फिर किसी सिग्निफिकेंट जगह का नाम वगैरह जो है बताना है, जिसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बताई जाएंगी, और ये जवाब आपको जो आंसर बुक में जो मैप लगा है जहां पर अटैच किया गया वहीं पर जाकर देना है। तो इस तरीके से आपका ये पूरा का पूरा पेपर जो है खत्म हो जाएगा। अब इस पेपर में ओवरऑल कोई चॉइस आपको देखने के लिए नहीं मिलती है, हालांकि कहीं पर आपको इंटरनल चॉइस अगर मिलेगी तो वहां पे बताया जाएगा। इसके अलावा आपको अगर सेपरेट इंस्ट्रक्शंस वगैरह कहीं पे किसी क्वेश्चन वगैरह के लिए चाहिए पड़ेंगे तो वो भी उसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के साथ उसी सेक्शन में दिए गए हैं जहां जहां पे जरूरत है। तो इस तरीके से जो है ये आपका सैंपल पेपर वगैरह पूरा होता है। ये, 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 इस तरीके से जो है आपके क्वेश्चन पेपर का जो स्ट्रक्चर है वो पूरा होता है कि ये पांच सेक्शंस में आपको 34 सवाल हैं करने के लिए 180 मिनट या तीन घंटे का टाइम है और मैक्सिमम 80 मार्क्स पड़ेंगे। अब हमें शुरू करना है सैंपल पेपर। शुरू करने के पहले हालांकि हम लोग ये करेंगे कि एक स्ट्रैटेजी पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी, क्योंकि देखिए बिना स्ट्रैटेजी के मैदान में उतरना या पेपर में उतरना बेवकूफ़ी है। आप अच्छे से अच्छा भी अगर पढ़ के गए हैं तो बहुत अच्छे से एग्जाम आप परफॉर्म नहीं कर पाएंगे अगर आप सही स्ट्रैटेजी के साथ में खेल लें, नहीं उतरे। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए एक स्ट्रैटेजी के साथ में जो है हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। देखिए बात यह है कि इस पेपर को कैसे किया जाए कि हम लोग एक तो इसको आपका एक ठीक ठाक अमाउंट ऑफ टाइम में इसको कर जाएं, प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट के साथ में इस तरीके से कर जाएं कि हमारे ऊपर कोई दबाव ना आए, अपना सर्वश्रेष्ठ दे सकें और मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकें। उसके लिए मैंने एक स्ट्रेटजी डेवलप करी है, एक स्ट्रेटजी इवॉल्व करी है, वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा और क्यों इस स्ट्रेटजी के अनुसार आपको चलना चाहिए वो भी बताऊंगा, और उसके बाद हम लोग इसी स्ट्रेटजी के अनुसार जो है पूरा का पूरा सैंपल पेपर करेंगे। देखिए सबसे पहले इस क्वेश्चन पेपर में या फिर इस सैंपल पेपर में हम लोगों ने सेक्शन नंबर ए करना है, या फिर यूं बोलूं कि आपके फाइनल एग्जाम में भी आपको यही पैटर्न फॉलो करना है। सबसे पहले आपने सेक्शन नंबर ए करना है। सेक्शन नंबर ए करने की वजह यह है कि सारे के सारे एमसीक्यू हैं, हर एक क्वेश्चन का आपको एक नंबर मिलना है और कुल मिला के इक्कीस नंबर है। अब अगर आपने सारे के सारे क्वेश्चन सही कर दिए तो आपके इक्कीस नंबर जो हैं यहाँ से बन जाते हैं, इक्कीस नंबर जो है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। इसमें ना आपको कुछ लिखना है, ना आपको अपनी कोई ओपिनियन व्यक्त करनी है। सवाल आ, आपके सामने है, एक लाइन या दो लाइन का जो भी है, और उसके चार ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, एक जवाब सही है। यहाँ पे अब वो खेल नहीं है कि आप, आप आ, मतलब यहाँ पे कुल मिला के बहुत ऑब्जेक्टिव बात हो रही है, या तो आपको सवाल का जवाब आता है या फिर नहीं आता। वो खेल नहीं है कि आपको थोड़ा सा आता है थोड़ा सा नहीं आता वगैरह वगैरह, इस तरीके की हरकतें इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगी।
और क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट्स हैं, magnet brains के स्टूडेंट्स हैं, तो फिर आप लोगों से मैं उम्मीद करता हूं कि आप 21 के 21 क्वेश्चंस वगैरह जो हैं इनको सही कर लेंगे, या 21 के 21 क्वेश्चंस जो हैं आप सही कर जाएंगे। इसलिए यहाँ पर जो है अपने मैक्सिमम मार्क्स स्कोर किए जा सकते हैं, यहाँ पर जो है आप मैक्सिमम मार्क्स वगैरह फेच कर सकते हैं। एंड इस सेक्शन को करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, आपको सिर्फ सवाल पढ़ना है, सवाल को पढ़कर उसका जवाब जो है सही टिक करना है। बहुत इत्मीनान से भी अगर आप चले तो 20 से 25 मिनट आपको मैक्स टू मैक्स ये सेक्शन करने में लगेंगे। और 20 से 25 मिनट में अगर 21 नंबर अपने जो है पूरे इंश्योर हो पाते हैं, या फिर अगर चलिए एक आध सवाल नहीं भी आता है, 19-20 भी अगर स्कोर हो पाते हैं तो वेल एंड गुड है। ये सेक्शन करने के बाद में जो अगला सेक्शन जिसकी तरफ हम लोगों ने बढ़ना है वो सेक्शन नंबर ई रहेगा। सेक्शन नंबर ई इसलिए क्योंकि सेक्शन नंबर ई में सिर्फ आपको एक सवाल करना है, मैप बेस्ड क्वेश्चन है। मैप में या तो कुछ जगहों के नाम आपने पिन पॉइंट करने हैं या फिर आपको किसी जगह के बारे में कुछ बताया गया है और वो जवाब आपने लिखना है, और जैसे ही आप वो करोगे आपको 5 नंबर फ्री के मिल जाते हैं। यहाँ पे भी फिर वही कहानी है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, या तो आता है या फिर नहीं आता। ये नहीं हो सकता ना कि आपसे अगर ये पूछा गया है कि दिल्ली की पोजीशन, आप दिल्ली को जो है मैप पे पॉइंट करो और आप जम्मू कश्मीर में दिल्ली जाके बता रहे हो, या तो आपको पता है दिल्ली कहाँ पे या फिर नहीं पता है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, लिखने के लिए कुछ नहीं है, पढ़ के 2 मिनट में जो है सवाल सॉल्व हो जाएगा। मगर चले मान लेते हैं 5 मिनट आपको लगता है, तो 20-25 मिनट आपको max to max section A को करने में लगेंगे और 5 मिनट आपको max to max section E को करने में लगेंगे। तो 2 सेक्शंस आपके खत्म हो गए और यहाँ पे आपके 21 और 5 26 नंबर जो है आपके सिक्योर हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट बात है, रेलेवेंट बात है, आपके 26 नंबर जो है यहाँ पे सिक्योर हो गए। एंड अभी आपका मैक्स टू मैक्स आधा घंटा खत्म हुआ है, ठीक है जी, मैक्स टू मैक्स आपका आधा घंटा खत्म हुआ है और आपके 26 नंबर सिक्योर हो गए, प्लस साथ ही साथ आपके 2 सेक्शंस खत्म हो गए। एक बात और कि ये आपने दोनों सेक्शंस इस तरह से करने हैं, इतना इत्मीनान से करने हैं, अगर आपके 30 मिनट से 35 मिनट भी खर्च होते हैं या 40 मिनट भी खर्च होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर आपने ये सेक्शंस इतना इत्मीनान से करने हैं कि एक बार इनको करने के बाद फाइनल भी इनको चेक करने की अब ज़रूरत ना पड़े, आप पूरी तरीके से संतुष्ट होने चाहिए। इन सेक्शंस को आपने फिर उसके बाद में चेक नहीं करना है, इस तरह से करना है कि इस पर फिर कॉन्फिडेंस की स्थिति में आप रहें। इसके बाद अगला आता है सेक्शन नंबर सी। फिर अभी हमने जो 30-35 मिनट या 40 मिनट मैक्स टू मैक्स बहुत आराम से भी अगर आपने किया, जो खराब करके आपने 2 सेक्शन सिक्योर किए हैं, उसके बाद में तीसरा सेक्शन हम लोग सेक्शन सी करेंगे। सेक्शन सी इसलिए क्योंकि इसमें हमको 3 सवालों का जवाब लिखना है, हर एक सवाल 8 नंबर का है और एक एक सवाल में जो है हमको डेढ़ डेढ़ दो दो पन्ने जो है भरने हैं। एंड यहाँ पर फिर आपका ह्यूमैनिटीज का या हिस्ट्री का एक रोना शुरू होगा कि कितना भी अच्छा लिख लो पूरे मार्क्स नहीं मिलते। तो अब यहाँ पे लड़ाई ये हो जाएगी, यहाँ पे तो अपने को पता था कि अगर सही कर दिया तो पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, यहाँ पे लड़ाई ये हो जाएगी कि भाई अपने को इन 8 में से मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर खींचना है। 24 नंबर इस सेक्शन के मैक्सिमम मिलने हैं और 24 नंबर पूरे मिलेंगे नहीं, अपने को पता है। कोशिश ये होनी चाहिए कि अपन 20, 21, 22, 22.5 जितने भी हो सकते हैं मैक्सिमम नंबर जो है अपन खींचने की कोशिश करें। अज्यूमिंग कि अगर एक एक सवाल से अपने को सात सात नंबर भी मिल जाते हैं तो 21 नंबर के अपने बनते हैं यहाँ पे, तो अपना ऑब्जेक्टिव होना चाहिए मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स खींचे जाएं। अभी ये जो दो सेक्शंस आपने करके यहाँ पे सेक्शन ए और सेक्शन ई तीस पैंतीस मिनट में कर कर जो आपने टाइम बचाया है वो पूरा का पूरा टाइम आप यहाँ पे लगाइए। तीन सवाल आपको सॉल्व करने हैं, इत्मीनान के साथ में सॉल्व करिए और सेक्शन सी जो है उसमें से मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स जो है अपने गेन करिए, मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स जो है आप यहाँ पे फेच करिए, मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे निकालिए। आपके 24 नंबर दाव पे लगे हुए हैं, पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे, समझ में आता है। तो 24 में से मिनिमम अपन 21 नंबर मानकर चलते हैं कि अपने को निकालने हैं। हर एक क्वेश्चन में से कम से कम अपने को सात मार्क्स लेने हैं और सात मार्क्स लेने के लिए अपने को लगकर जो है इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। सात मार्क्स के लिए का मतलब ये होता है अपने को लगकर जो है यहाँ पर अपनी तरफ से एफर्ट मारना पड़ेगा आंसर राइटिंग में। इसके बाद में जब ये वाला सेक्शन खत्म हो जाएगा और इसमें अगर आप 45 टू 50 मिनट्स भी लगाते हैं तीन सवाल करने में तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसके बाद में फिर अब आपके पास में चॉइस है कि आप बचे हुए दो सेक्शंस में से कौन सा सेक्शन करना सेक्शन करना चाहते हैं। आप अगर सेक्शन बी पहले करना चाहते हैं तो सेक्शन बी करके उसके बाद में सेक्शन डी कर लीजिए, या अगर आप सेक्शन डी पहले करना चाहते हैं तो सेक्शन डी करके उसके बाद में आप सेक्शन बी कर लीजिए। आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। और आप पाएंगे कि मैक्स टू मैक्स ढाई घंटा या दो घंटा चालीस मिनट, दो घंटा पैंतालीस मिनट में आपका पूरा पेपर समाप्त हो गया, आपका पूरा पेपर खत्म हो गया। इसके बाद में जो थोड़ा बहुत टाइम बचेगा, तो जैसा कि मैंने आपको कहा है कि सेक्शन ए और सेक्शन ई को तो अपने को चेक नहीं करना है, इस तरह से करना है कि ये सेक्शंस अपने पूरे हो, हो जाएंगे, इनको चेक करने के लिए कुछ अपने पास में नहीं बचेगा। सेक्शन सी को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा और एक बार चेक कर लीजिएगा कि इसमें कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है, कहीं कुछ लगे थोड़ा बहुत एडिशन मॉडिफिकेशन वगैरह कुछ करना है तो आप कर सकते हैं। इसके अलावा सेक्शन बी और सेक्शन डी को आप देखना चाहें तो वो देख लीजिएगा। एंड आखिरी में दो पाँच मिनट जो बचे हैं उसमें गहरी सांसें लेके रिलैक्स करिएगा, कंफर्टेबली आप अपना एग्जामिनेशन हॉल से एग्जामिनेशन सीट छोड़िएगा और बढ़िया इंश्योरिटी के साथ में कि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर रहे हैं आइएगा। जैसे 26 नंबर अपने यहाँ हो गए, 24 में से अगर 21 मिल गए मिनिमम मिनिमम तो आपके 26, 36, 46, 47 यहाँ पर आ गए। 12 में से कम से कम आप 10 नंबर यहाँ पे गेन कर लोगे तो 57 हो गए और यहाँ पर आपके 18 में से कम से कम 14-15 नंबर आ जाएंगे तो 57 से 67 लगभग 73, 72, 73 के आसपास जो है आप मिनिमम मिनिमम से मिनिमम जो है यहाँ पे ऑप्टिमम स्कोर कर सकते हैं अगर आप इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी पर चलें। तो ये जो पैटर्न है अपने को फॉलो करना है, ये जो पैटर्न है इस पर्टिकुलर पैटर्न पर आपको चलना है, ठीक है। तो ये अपना पैटर्न रहने वाला है, ये अपनी स्ट्रैटेजी रहने वाली है, इस पर अपन चलेंगे, इसकी मदद से अपने को सैंपल पेपर सॉल्व करना है। और अब हम लोग शुरू करते हैं। So without any further ado here we begin. जैसे अपने प्लान हमने बनाया है सेक्शन ए के साथ में हम लोग शुरुआत करेंगे और पहला क्वेश्चन सेक्शन नंबर ए का ये रहा। चलें देखते हैं सर। तो जो पहला क्वेश्चन है सेक्शन नंबर ए का, इसमें पूछा गया है peasant satyagraha at Bardoli was hold in dash. Bardoli में जो पीजेंट सत्याग्रह है वो कब हुआ था या कब करवाया गया था? ऑप्शंस दे रखे हैं 1928, 1928, 1929, 1930 एंड 1931। तो इसका जो सही जवाब है, बरदोली में जो पीजेंट सत्याग्रह हुआ था वो 1928 में हुआ था। और ये इसलिए रेलेवेंट है या इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि साइमन कमीशन का विरोध वगैरह भी जो है इस वक्त में चल रहा था। एंड गांधी जी ने फिर कहीं ना कहीं फिर से जो पॉलिटिक्स में री एंट्री के बारे में सोचा था वो यहीं से जो है उसका उनके मन में विचार आया था, इसलिए बरदोली सत्याग्रह को याद रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर वन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 1928। अगला question, question number two, Congress ministries resigned in dash. Congress की जो मिनिस्ट्रीज हैं उन्होंने किस साल में या या कौन से महीने और कौन से साल में रिजाइन किया था? ऑप्शंस हैं अक्टूबर 1937, सितंबर 1938, सितंबर 1940 या फिर अक्टूबर 1939। इसका जो सही जवाब है वो बनता है ऑप्शन नंबर डी, अक्टूबर 1939। अब वो बच्चे जो पहली बार ये सेशन देख रहे हैं या फिर जिनको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है कि ये किस तरीके का सवाल है, कांग्रेस की किस मिनिस्ट्री ने रिज़ाइन किया और कब रिज़ाइन किया, ये क्यों पूछा जा रहा है, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड आप लोगों के लिए दे देता हूँ। हुआ ये था कि तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस के नतीजे में एक कानून निकल कर आया था जिसको बोला जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत 1937 में इलेक्शंस करवाए गए थे प्रोविंसेस के। प्रोविंसेस के जो इलेक्शंस हुए थे, यानी कि जो प्रांतों के इलेक्शंस हुए थे, ये बेसिकली स्टेट्स के जो इलेक्शंस होते हैं आपके वैसे ही थे। 1937 में इन प्रोविंसेस के इलेक्शंस में या प्रोविंशियल इलेक्शंस में कांग्रेस जो है उसने मिनिस्ट्रीज बना ली थी, यानी कि कांग्रेस जो है, कांग्रेस जीत गई थी और कांग्रेस ने जीतने के बाद में मिनिस्ट्रीज वगैरह बना ली थी, यानी कि सरकार बना ली थी कई सारे आपके प्रोविंसेस वगैरह में। अब 1937 में आपकी कई सारी मिनिस्ट्री, कई सारे आपके जो प्रोविंसेस हैं, सात या नौ प्रोविंसेस में आपकी सरकार बन गई है और वहाँ पर आप अपनी सरकार चला रहे हो। अब हुआ ये कि फिर 1937 से 38, 39, 39 सितंबर के महीने में हिटलर ने पोलैंड पे हमला कर दिया और वर्ल्ड वॉर टू की शुरुआत हो गई। वर्ल्ड वॉर टू की जब शुरुआत हो गई तो जैसे आज हमला किया है, आ, आज के दिन जो है हिटलर ने हमला किया है, तो अगले दिन या अगले के अगले दिन जो है इंग्लैंड और फ्रांस ने आपका हिटलर के ऊपर या फिर जर्मनी के ऊपर जो है वॉर डिक्लेयर कर दिया और ये बोल दिया कि इंडिया भी जो है इस वॉर में साथ देगा आपके जो अलाइज हैं या फिर जो मित्र देश हैं उनका, जर्मनी का, जर्मनी के विरोध में आपके इंग्लैंड का और फ्रांस का जो है साथ देगा। ये सारी डिक्लेरेशन कर दी गई हमसे पूछे बिना। इस पर एक तो विरोध किया कि आपने हम लोगों से पूछना भी ज़रूरी नहीं समझा। दूसरी बात फिर इन्होंने ये बोली कि आप आज़ादी के लिए लड़ रहे हो, पोलैंड की आज़ादी वगैरह वगैरह इस तरीके की चीज़ें, मगर आप इस तरीके की कोई आज़ादी हिंदुस्तानियों को देने को तैयार नहीं हो। तो अगर आप ये चाहते हो कि इंडिया आपका सपोर्ट करे, इंडिया अगर आपके जो है आ, फेवर में खड़ा रहे, तो सबसे पहला काम जो आपको करना चाहिए वो ये है कि इंडिपेंडेंस हम लोगों को ग्रांट करना चाहिए, तब हम जो है आपके साथ में खड़े होंगे, हमको पूरी आज़ादी चाहिए। ये जब विचार, ये जो आपका प्रपोजल था, जब कांग्रेस का मानने से मना कर दिया गया इंग्लैंड के द्वारा कि भाई हम आपको आज़ादी वाज़ादी नहीं दे सकते, तो उसके बाद में फिर जो है हुआ ये, उसके बाद में फिर कांग्रेस की जो मिनिस्ट्रीज थी उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। अब ये सारा घटनाक्रम सितंबर में हुआ है और जब सितंबर में गवर्नमेंट ने मना कर दिया है, सितंबर या अक्टूबर के महीने में जब इन लोगों को मना कर दिया कि आपको आज़ादी वगैरह नहीं मिलेगी, तब उस कंडीशन में फिर आपका जो अक्टूबर 1939 था उसमें आपकी जो कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज वगैरह चल रही थी प्रोविंसेस में, उन्होंने फिर रिज़ाइन कर दिया और इस तरीके से जो है आपका ये पूरा का पूरा ये प्रोविंसेस वगैरह में जो मिनिस्ट्रीज चल रही थी उन्होंने रिज़ाइन कर दिया और उसके बारे में जो है ये सवाल वगैरह पूछा गया था। तो इतना घटनाक्रम है जो अपने को पता होना चाहिए। वैसे तो मैंने इसको डिटेल में पढ़ाया भी था, मगर अगर किसी को नहीं पता है तो उसके लिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ कि ये अक्टूबर 1939 की मैं जिन कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ के रिज़ाइन करने की बात आ रही है उसकी पूरी पीछे की बैकग्राउंड या पीछे की कहानी है। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही जवाब हो गया ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, When did Mahatma Gandhi make his major public appearance. अब तीसरा और तीसरा सवाल जो है इसमें पूछा गया है कि महात्मा गांधी ने अपना मेजर पब्लिक अपीयरेंस कब दिया था। अब मेजर पब्लिक अपीयरेंस का मतलब यह है कि एक लीडर के तौर पर हिंदुस्तान में महात्मा गांधी जनता के सामने सबसे पहली पहले कब आए थे। तो इसका जवाब यह है कि थोड़ा सा इसका भी बैकग्राउंड समझा देता हूँ। 1915 में गांधी जी वापस लौटे थे, या चलें थोड़ा और पीछे से शुरू करते हैं। गांधी जी 1893 में साउथ अफ्रीका गए थे। अब जिस वक्त साल ये साउथ अफ्रीका गए थे उस वक्त हिंदुस्तान भी कुछ और था और गांधी जी भी गांधी महात्मा गांधी नहीं बने थे। गांधी जी भी सिंपली एक नॉर्मल इंसान थे, मोहनदास करमचंद गांधी, जो व्यक्ति लॉयर था या बैरिस्टर था और अपने किसी केस के सिलसिले में साउथ अफ्रीका गया था। अब 1893 में ना भारत वो था, भारत भी कुछ अलग था और गांधी जी भी कोई एक नॉर्मल एक सामान्य इंसान थे। उसके बाद फिर काफ़ी सारी घटनाएँ हुई। अल्टीमेटली 1915 में गांधी जी सपरिवार हिंदुस्तान वापस लौट कर आ गए। 1915 में गांधी जी जो है परमानेंटली इंडिया लौट कर आए। अब 1893 से 1990, 1893 से 1903, 1903 से 1913, लगभग 20-22 साल के बाद में जब गांधी जी वापस लौटकर हिंदुस्तान आए थे, उस वक्त में इंडिया भी आपका बदल चुका था और गांधी जी भी जो है एक लीडर के तौर पर इवॉल्व हुए थे। साउथ अफ्रीका में उन्होंने काफ़ी सारा काम किया था, जिसके चलते एक लीडर के तौर पर उनकी अपनी एक पहचान बनी थी। तो 1915 में जब गांधी जी लौटकर हिंदुस्तान वापस आए, तब ना तो ये वो हिंदुस्तान वैसा रह गया था जैसा अठारह सौ तिरानवे में था जिसको वो छोड़ के गए थे, और ना वो व्यक्ति वैसा रह गया था जो अठारह सौ तिरानवे में हिंदुस्तान छोड़ के गया था। दोनों बदल चुके थे। अब हिंदुस्तान पे हिंदुस्तान में आने के बाद कोई पब्लिक आपका पोस्ट लेने के पहले, किसी पर्टिकुलर आपका लीडरशिप पोजीशन पर आने के पहले कांग्रेस में गोपाल कृष्ण गोखले ने उनको ये बोला कि भाई देखो, जिन लोगों की तुम लीडरशिप करना चाहते हो पहले इनको समझना ज़रूरी है और इनको समझने के लिए तुम भारत दर्शन करो, तुम भारत यात्रा पे निकलो, ठीक है जी, तुम भारत यात्रा करो या फिर तुम भारत दर्शन करो। और यात्रा का मतलब ये नहीं है कि तुम मतलब एकदम अच्छे से लग्जरी की लाइफ घूमो, तुम ट्रेन से सफ़र करो एकदम थर्ड क्लास में, ताकि लोगों की समस्याओं को तुम्हें समझने में आसानी मिले। तुम ग्रामीण क्षेत्रों में जाओ, गरीब से गरीब तबके के लोगों को देखो, एकदम उनकी तरह रहो, उनकी जैसी परिस्थितियों में रहो। ऐसा करोगे तो तुम्हें हिंदुस्तान को ज़्यादा अच्छे से सीखने का मौका, ज़्यादा अच्छे से समझने का मौका मिलेगा और तब जाकर फिर तुम इनके सही लीडर के तौर पर निकल कर आ सकते हो। तो ये सारी की सारी चीज़ जो है लगभग एक साल चली। 1915 में लौट कर आया और 1915 में ही साल भर ये घूमते रहे। अल्टीमेटली सारी ये यात्रा कर चुकने के बाद में पहला पब्लिक अपीयरेंस उन्होंने 1916 में फरवरी के महीने में दिया था। कहाँ पर? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के इनॉग्रेशन पे।
बीएचयू में सोलह सौ उन्नीस सौ सोलह में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में इनॉग्रेशन हुआ। उस इनॉग्रेशन में ये गए, वहाँ पर इन्होंने अपना प, प, पहला पब्लिक अपीयरेंस किया और इस पहले पब्लिक अपीयरेंस में उन्होंने काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें करी थी। इनकी पहली जो स्पीच है कहीं ना कहीं वो बताती है गांधी जी के विचारों के बारे में, जिस पर चलकर उन्होंने आगे काम भी किया। मगर ये जो है पूरी की पूरी कहानी है, पूरा का पूरा बैकग्राउंड है। अब ये सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में भी पूछा गया है और बोर्ड एग्जाम्स में भी आ सकता है, तो अपने को याद रखना है गांधी जी ने अपना पहला मेजर पब्लिक अपीयरेंस 1916 में किया था। एक बात घुमा के पूछ सकते हैं कि गांधी जी ने अपना पहला पब्लिक अपीयरेंस 1916 में कहाँ किया था, तो इसका सवाल क्या हो जाए, इस, इसका जवाब क्या हो जाएगा, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में किया था। और क्यों इंपॉर्टेंट है, बीएचयू के इनॉग्रेशन में जो उन्होंने स्पीच दी थी उस स्पीच से समझ में आया था कि गांधी जी के अल्टीमेटली विचार क्या हैं, और अगर आप आगे के उनके एक्शंस देखोगे तो आपको इसमें कंसिस्टेंसी दिखती है कि 1916 में जिन बातों पर बात की थी या जिन विषयों पर बात की थी उन्हीं चीज़ों के ऊपर फिर आगे उन्होंने एक्शन वगैरह भी लिया है। तो इस तरीके से अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, a series of Praja Mandals was established to promote nationalist creed in. Praja Mandals की स्थापना की गई थी ताकि राष्ट्रवाद का बढ़ावा किया जा सके, इनमें से किसमें? ऑप्शंस हैं middle class, princely state, merchant community, all of the above. तो इसका जो सही जवाब है वो है option number B, princely states. Princely states में राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने के लिए प्रजामंडलों की स्थापना करवाई गई थी, क्योंकि उन इलाकों में कांग्रेस वगैरह के दफ्तर खोलने देने में काफ़ी दिक्कत क्रिएट करते थे प्रिंसली स्टेट के प्रिंस वगैरह, एंड उनको वहाँ पर ऑपरेट नहीं करने देते थे, तो इसलिए प्रजामंडलों की स्थापना करवाई गई थी ताकि वहाँ पे भी राष्ट्रवाद का जो है बढ़ावा किया जा सके और कांग्रेस के मिशन या विचार को वहाँ तक पहुँचाया जा सके। अगला question, question number fifth, in which year was the first round table conference held? इनमें से कौन से साल में पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करवाई गई थी? इसका जवाब है 1930, नवंबर के लास्ट लास्ट के महीने में आपकी जो है ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वगैरह हुई थी। आ, तो 1930 का साल था जिसमें आपकी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वगैरह पहली बार करवाई गई थी। इसके बाद सेकेंड आरटीसी 1931 में हुई है, बाकी सब उसके बाद हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो सही जवाब है वो है option number C, that is 1930। अगला आता है question number six, which of the following was the first mass movement against the British in India? अंग्रेजों के खिलाफ जो पहला आपका मास मूवमेंट था वो कौन सा था? यानी कि एक ऐसा मूवमेंट जिसमें लोग पहली बार जन या फिर जो जनता है पहली बार सड़कों पे अंग्रेजों के खिलाफ निकल कर आई हो, वो इनमें से कौन से मूवमेंट में निकल कर आई थी? ऑप्शंस हैं quit India movement, Khilafat movement, civil disobedience movement, Swadeshi movement. तो इसका जो सही जवाब है वो है option number D, Swadeshi movement. थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको इसका दे देते हैं। लॉर्ड कर्जन करके एक भाई हुए थे जिन जिन्होंने 1905 में बंगाल का पार्टीशन करवाया था। 1905 का साल था और उन्होंने ये बोला कि भाई हम बंगाल का जो प्रांत है, जो बंगाल का प्रोविंस है, इसके दो हिस्से करेंगे। एक हिस्से को बनाएंगे ईस्ट बंगाल और एक हिस्से को बनाएंगे वेस्ट बंगाल।
तो जब ये पार्टीशन वगैरह हुआ, ये इसके पीछे वैसे तो काफ़ी सारे रीजंस थे, मगर सबसे बड़ा रीज़न ये था कि बंगाल में राष्ट्रवाद या नेशनलिज्म काफ़ी बड़े लेवल पर बढ़ रहा था और इनका ख्याल ये था, इनका विचार ये था कि अगर राष्ट्रवाद को रोका नहीं गया तो उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो क्योंकि आपके पूरे देश में सबसे ज़्यादा राष्ट्रवाद आपको बंगाल में देखने के लिए मिल रहा है, तो बंगाल प्रांत के ही दो टुकड़े कर दो और इसको भाषा के आधार पर, यानी कि लैंग्वेज के बेसिस पर और रिलीजन के बेसिस पर जो है, धर्म के आधार पर या धर्म और मज़हब के आधार पर जो है इसको बांट दो। तो ये इसके इसके चलते दो हिस्से बनाए गए, एक को ईस्ट बंगाल नाम दिया गया, एक को वेस्ट बंगाल नाम दिया गया। अब ये जो पार्टीशन करवाया गया था, इसके खिलाफ एक मूवमेंट शुरू हुआ जिसको बोला जाता है एंटी पार्टीशन मूवमेंट। और यही मूवमेंट जो है, या तो इसको आप ऐसे कह लें कि आगे चलकर ये मूवमेंट जो है स्वदेशी मूवमेंट में कन्वर्ट हो गया, या फिर ये बोल रहे हैं कि यही मूवमेंट जो है स्वदेशी मूवमेंट कहलाता है। इसमें पहली बार जनता जो है सड़कों पर निकल कर आई थी और अंग्रेज़ों के से लोहा लिया था, अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है आगे बढ़कर उन्होंने इस तरह से कह सकते हैं अंग्रेज़ों की ईंट से ईंट बजा दी थी। पहली बार आपको जनता का जो है पार्टिसिपेशन किसी मूवमेंट में मूवमेंट में आपको देखने को मिला। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही जवाब है वो है स्वदेशी मूवमेंट। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. In which year did Mahatma Gandhi gave a call for the Quit India movement? अब इनमें से किस साल में महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए कॉल दिया था? ऑप्शन है 1930, 1936, 1942, 1945। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 1942 में महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया मूवमेंट का कॉल दिया था। हालांकि ये दूसरी बात है कि जैसे आज अगर कॉल दिया है तो उसके अगले दिन ही पूरी की पूरी कांग्रेस की लीडरशिप को अरेस्ट कर लिया गया था, मगर फिर भी ये जो करो या मरो का नारा है और भारत छोड़ो का आंदोलन है, अंग्रेज़ों भारत छोड़ो, और उसके बाद में फिर साल भर तक जो है आपका यहाँ पर आपके प्रदर्शन वगैरह होते रहे, बड़े लेवल पर वायलेंस हुआ, सारी चीज़ें हुई। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 1942। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर एट, जिसमें है कि who led the Khilafat movement in India. अब हमको ये बताना है कि इनमें से किसने खिलाफत मूवमेंट को जो है हिंदुस्तान में लीड किया था। ऑप्शन है मोहम्मद अली एंड शौकत अली, दूसरा है मोहम्मद अली जिन्ना और शमसुद्दीन हुसैन, तीसरा है मौलाना आज़ाद एंड हसरत मोहानी, और चौथा है कुतुबुद्दीन अहमद एंड मौलाना आज़ाद। तो सवाल में पूछा गया है खिलाफत मूवमेंट को हिंदुस्तान में किसने लीड किया था। ऑप्शन है मोहम्मद अली और शौकत अली। बैकग्राउंड दे देते हैं थोड़ा सा। वर्ल्ड वॉर वन में जो आपका तुर्की है, जिसको कई बार हम लोग इंग्लिश में टर्की भी बोल देते हैं, इस देश ने आ, आपका जो एक्सेस पावर थी या फिर फांसीवाद की पावर पावर्स जो थी, आपका जर्मनी हो गई, इटली हो गई, इन लोगों के साथ में मित्र देशों के खिलाफ हिस्सा लिया था वर्ल्ड वॉर वन में और हार गया, बुरी तरीके से हार गया। इंग्लैंड ने जो है, या फिर यूँ बोलूँ कि अलाइड पावर्स ने जो है टर्की को और बाकी लोगों को जो है हरा दिया। अब जब एक बार टर्की हार गया तो और उसने सरेंडर कर दिया तो उसके बाद में अब उसके साथ में क्या किया जाएगा या क्या ना किया जाएगा, ये जीतने वालों को निर्णय लेना था। इंग्लैंड, फ्रांस, इन लोगों को जो है ये फैसला करना था। अब हुआ ये कि इन्होंने ये डिसाइड किया कि जो टर्की का बहुत बड़ा अंपायर था आपका, जो जो पूरा का पूरा आपका खिलाफत का अंपायर था, एक तो उसको ख़त्म कर देंगे ये लोग पूरी तरीके से, और तुर्की के सुल्तान को जो है बहुत छोटे से इलाके के साथ में छोड़ देंगे ताकि वो बाद में जो है बहुत बड़ा आ, मतलब एक थ्रेट के रूप में आप कभी निकल कर ना आ सके। तो इंडिया में जो रहने वाले मुस्लिम्स थे, क्योंकि आपका जो खलीफा हुआ करता था खिलाफत का, वो सिर्फ एक पॉलिटिकल लीडर नहीं था, वो मुसलमानों का स्पिरिचुअल लीडर भी माना जाता था। तो अब इंडिया के मुस्लिम्स वगैरह ने फिर ये बोला कि क्योंकि खलीफा हमारा स्पिरिचुअल लीडर भी है तो तुम भाई उसके साथ में ये मत करो कि उसका अंपायर वगैरह जो है उसको छिन्न भिन्न करो और इस तरीके की चीज़ें, भले ही वो हार गया है मगर वो क्योंकि हमारा लीडर है और हमारी भावनाएँ उसके साथ में जुड़ी जुड़ी हुई हैं तो तुम उसका थोड़ा सम्मान करो। इस पर्टिकुलर बात को लेकर एक मूवमेंट हिंदुस्तान में शुरू हुआ था जिसका नाम था खिलाफत मूवमेंट, और इसको अली ब्रदर्स ने, जिनको जिनके नाम है मोहम्मद अली और शौकत अली, उन्होंने लीड किया था। बाद में फिर इस मूवमेंट को आपका गांधी जी का भी सपोर्ट मिला और फिर आगे और भी काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी। आ, आ, इसको नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ में भी मिलाया गया और भी काफ़ी सारी इश्यूज वगैरह बने थे, मगर कुल मिलाकर ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट है इसको शुरुआत जो है मोहम्मद अली और शौकत अली ने दी थी। क्वेश्चन नंबर एट का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. In which year did the Muslim League pass a resolution for a separate nation Pakistan? अब हमको ये बताना है कि मुस्लिम लीग ने ये जो रेजोल्यूशन था एक अलग देश के लिए जिसका नाम पाकिस्तान होगा, उस रेजोल्यूशन को कब पास किया था? ऑप्शन है 1940, 1942, 1944 एंड 1945। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए 1940। 1940 में मुस्लिम लीग ने एक रेजोल्यूशन पास किया था एक सेपरेट नेशन पाकिस्तान के लिए। इसको कई बार पाकिस्तान रेजोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है, बेसिकली इसका नाम लाहौर रेजोल्यूशन। हालांकि मज़े की बात यह है कि इस पूरे रेजोल्यूशन में कहीं पर भी पाकिस्तान शब्द का जिक्र नहीं किया गया। बाद में फिर इस चीज़ को बोला जाने लगा कि हम तो पाकिस्तान की डिमांड कर रहे थे, आशय हमारा कुछ और था बेसिकली। मगर आप ध्यान से देखोगे तो रेजोल्यूशन में पाकिस्तान शब्द का जिक्र कहीं पर आपको देखने को नहीं मिलता। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर है 1940। अगला question, question number ten, who called for the direct action day. अब इनमें से किसने जो है डायरेक्ट डायरेक्ट एक्शन डे की जो है डिमांड आगे रखी थी, डायरेक्ट एक्शन डे जो है उसका कॉल दिया था। ऑप्शन है महात्मा गांधी, मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Mohammad Ali Jinnah. इसका भी थोड़ा बैकग्राउंड दे देते हैं। आ, इसका बैकग्राउंड ये है, 1946 में जब आपका कैबिनेट मिशन प्लान आया और 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान जब फेल हो गया, तो कैबिनेट मिशन प्लान के फेल होने के बाद में कैबिनेट मिशन प्लान के फेल होने के बाद में मोहम्मद अली जिन्ना ने ये बोला कि अब हम लोग जो है पाकिस्तान के लिए सड़कों पे उतरेंगे और डायरेक्ट एक्शन करेंगे ये और वो। बाद में हालांकि आदमी पलट गया था और उसका कहने का, इसने ये बोला कि मेरे कहने का मतलब ये था कि हम धरना विरोध प्रदर्शन करेंगे वगैरह वगैरह। मगर जिस तरीके की स्पीचेस दी गई, जब ये बोला गया कि अब हम लोग डायरेक्ट एक्शन डे करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तो उसके नतीजे में फिर बहुत ज़्यादा वायलेंस हुआ था। कलकत्ता में बहुत भयानक दंगे किए गए मुस्लिम लीग के द्वारा। उसके फिर, फिर उसका जो उसके प्रतिकार में फिर दूसरी जगहों पे भी धंधे जो आपके दंगे वगैरह हुए, काफ़ी बड़े लेवल पर आपका पे जो है वायलेंस वगैरह किया गया और उसके चलते फिर देश जो है दंगों की आग में एकदम कहीं ना कहीं झुलस गया। एक से दूसरी जगह, दूसरे से तीसरी जगह फिर जो है वायलेंस होता चला गया, दंगे प्रदर्शन होते चले गए और काफ़ी सारा जो है जान माल का नुकसान हुआ है। तो ये सारा का सारा काम कराने में इस आदमी का एक बड़ा योगदान था जिसका नाम है मोहम्मद अली जिन्ना। इसने डायरेक्ट एक्शन डे का कॉल दिया था। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर बी है। अगला आता है question number eleven, where was Gandhi ashram located. अब हमको ये बताना है कि गांधी का आश्रम जो है इनमें से कौन सी जगह पर लोकेटेड है। ऑप्शन है दांडी, चंपारण, खेड़ा, साबरमती। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर डी, साबरमती में जो है गांधी जी का का आश्रम वगैरह लोकेटेड था या गांधी आश्रम लोकेटेड था, जिसको बाद में साबरमती आश्रम के नाम से भी जो है जाना गया। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी साबरमती। अगला क्वेश्चन आता है question number twelve, indicate which of the following statement is not correct. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है। ऑप्शंस है Quit India was genuinely a mass movement, Quit India movement जो है वो जेन्युइनली एक मास मूवमेंट है। दूसरा, Simon Commission was opposed as it had all British members. Simon Commission का विरोध इसलिए हुआ था क्योंकि इसमें सारे के सारे जो मेंबर्स थे वो अंग्रेज थे। तीसरा, in its session held in 1913 Lahore, the Indian National Congress passed the resolution for the complete independence of India. 1930 का जो आपका सेशन हुआ था लाहौर में, उसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए भारत की एक रिजोल्यूशन पास किया था या प्रस्ताव पारित किया था। या फिर on sixteen August of on sixteen of the August 1946 the Muslim League called for a direct action day, या 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने डायरेक्ट एक्शन डे का कॉल दिया था। तो इसमें से अब हमको ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। देखते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट एक जेन्युइनली मास मूवमेंट था, ये बात इसलिए सच है क्योंकि आज अगर गांधी जी ने बोला है अंग्रेजों भारत छोड़ो, करो या मरो, तो अगले दिन गांधी जी उठा लिए गए थे और पूरी की पूरी कांग्रेस जो है उठा ली गई थी। और फिर मेन मेन जो आपके बड़े बड़े लीडर्स थे उन सबको उठा के बंद कर दिया गया था और कांग्रेस को आपका कांग्रेस को भी बैन कर दिया गया था, इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया था। उसके बाद में जितना भी मूवमेंट वगैरह हुआ है वो लीडरलेस था और जनता सड़कों पे निकल कर आ गई। साल भर डंडे खाती रही, लाठियां खाती रही, लोग मरते रहे, जेल जाते रहे, मगर कांग्रेस के ऐसा किसी लीडर ने उनको लीड नहीं किया था बड़े लेवल पर। छोटे लीडर थे आपके पास में, अंडरग्राउंड लेवल पर काम भी कर रहे थे, मगर ओवरऑल अगर देखा जाए तो फिर पूरे के पूरे मूवमेंट को आप देखेंगे तो ये लोगों के द्वारा ही चलाया गया। तो जेन्युइनली ये मास मूवमेंट था, इसमें कोई शक की बात नहीं। तो पहला स्टेटमेंट सही है। हमको ये बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो उस हिसाब से ये हमारे सवाल का सही जवाब नहीं हो सकता। दूसरा ये कि साइमन कमीशन का विरोध हुआ था क्योंकि इसमें सारे के सारे ब्रिटिश मेंबर थे, ये बात भी सच है।
ये साइमन कमीशन का काम ये था, इनको ये देखना था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 किस तरीके से लागू हुआ है, इसमें क्या बदलाव करने चाहिए ताकि और फ्यूचर जो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स वगैरह हैं वो किए जा सके। हिंदुस्तानियों ने ये बोला कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स या फिर हम पे कौन सा संविधान लागू होगा नहीं होगा, इस तरीके के फैसले करने के लिए अगर एक अंग्रेज कमीशन आ रही है, हिंदुस्तानियों को शामिल भी नहीं किया जा रहा उसमें, तो ये अच्छी बात नहीं है, और इसलिए जो है साइमन कमीशन का विरोध हुआ था। इसके बाद में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अपना सेशन जो लाहौर में आयोजित किया था, जिसमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस का प्रस्ताव पारित किया गया था, वो 1929 में किया गया था, ना कि 1930 में। तो ये वाला स्टेटमेंट जो है वो गलत है। और चौथा, 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने डायरेक्ट एक्शन डे का कॉल दिया था, तो ये बात तो सच है, मैंने भी आपको बताया जिन्ना ने जो है ये हरकत करी थी, जिसके चलते फिर पूरे देश में जो है दंगे वगैरह हुए थे। इसके पहले वाले क्वेश्चन में मैंने बात आपको बताई थी। तो ये जो ये पर्टिकुलर सवाल है, अब इसमें ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो ये वाला स्टेटमेंट जो है सेशन जो आपका सी वाला स्टेटमेंट है, ये सही नहीं है। वजह क्या है, लाहौर में 1930 में सेशन नहीं हुआ था, उन्नीस सौ उनतीस के सेशन में ये फैसला लिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें पूछा गया है what was profession of Gandhi ji. Gandhi ji का प्रोफेशन क्या था? लॉयर थे, डॉक्टर थे, पेंटर थे, सिविल सर्वेंट थे। इसमें ज़्यादा कुछ बताने के लिए है नहीं, बैरिस्टर कह लीजिए, लॉयर कह लीजिए, वकालत करते थे, वक-, कानून की पढ़ाई करी थी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही जवाब है, गांधी जी पेशे से एक लॉयर थे या वकील थे। अगला question, question number fourteen, under which government of India act provincial elections of 1937 were held. अब इनमें से कौन से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत में 1937 के प्रोविंशियल इलेक्शंस करवाए गए थे? थोड़ी देर पहले इसका जवाब मैंने आपको एक दूसरा सवाल के एक्सप्लेनेशन में दे दिया है, तो इसमें भी अब बताने के लिए कुछ नहीं बचता कि 1935 का जो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसके तहत 1937 में इलेक्शंस वगैरह करवाए गए थे। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखिए, question number 15, which city was the capital of British India in उन्नीस, इन 1911? 1911 में कौन सा शहर जो है ब्रिटिश इंडिया का कैपिटल हुआ करता था? ऑप्शन है दिल्ली, बॉम्बे, कलकत्ता, मद्रास। इसका जो सही जवाब है वो है कलकत्ता। 1911 में फिर आपका कलकत्ता से कैपिटल जो है वो शिफ्ट किया गया था दिल्ली में। तो मगर अगर आपसे ये पूछा जाए कि कौन सा कैपि-, कौन सा शहर जो है कैपिटल था, तो कलकत्ता था, और यहाँ से शिफ्ट कहाँ किया गया था, तो याद रखना होगा दिल्ली शिफ्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर 15 का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। When did the Muslim League was established? Muslim League की जो है स्थापना कब हुई थी? 1907 एडी, 1908 एडी, 1906, 1909। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब है उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ छह में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और नवाब सलीमुल्लाह खान नाम का एक बंदा हुआ करता था, ढाका का, का नवाब था। इसने जो है दो लोग और थे, मोहसिन उल, मोहसिन उल हक और निजामुल, मोहसिन उल हक एंड निज़ाम उल हक इनके साथ में मिलकर जो है मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। तो क्वेश्चन नंबर 16 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 1906। अगला question, who was the last viceroy of India? आसान सवाल है। लॉर्ड माउंटबेटन साहब जो थे वो इंडिया के लास्ट वाइसरॉय थे। ऑप्शन जो दिए गए Lord Mountbatten, Lord Rajendra Prasad, Lord Attlee, Lord Wavell. Lord Wavell जो है लास्ट वाइसरॉय नहीं थे, लॉर्ड एटली प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने भारत की आज़ादी के दस्तखत पे साइन किए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हिंदुस्तान के पहले प्राइम पहले आपके प्रेसिडेंट थे, प्लस कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो थी जिसने भारत का संविधान लिखा है उसके प्रेसिडेंट थे, उसके चेयरमैन कह लीजिए, प्रेसिडेंट कह लीजिए। एंड लॉर्ड माउंटबेटन जो थे वो भारत के आखिरी वाइसरॉय एज वेल एज आज़ाद भारत के पहले आपके गवर्नर जनरल भी थे। तो क्वेश्चन नंबर 17 का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। अगला question, question number 18, where does Jallianwala Bagh massacre took place? Jallianwala Bagh का जो मसकर था वो कहाँ पर, या मैसेकर था वो कहाँ पर हुआ था? अमृतसर, पटियाला, भटिंडा, कलकत्ता। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए, अमृतसर में जो है जलियांवाला बाग का मैसेकर हुआ था, जिसमें अंग्रेजों ने काफ़ी बड़े पैमाने पर जो है लोगों को मारा था। जनरल डायर ने जो है एक ऐसी भीड़ के ऊपर जो ना हिंसक थी, ना जो प्रोटेस्ट, जो ना आपका गलत तरीके से कोई एक्शंस वगैरह कर रही थी, पीसफुली प्रोटेस्ट कर रही थी बैसाखी के दिन, उन लोगों के ऊपर आपका फायर ओपन किया था बिना वार्निंग के। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए अमृतसर हो जाएगा। अगला आता है question number 19, On 3rd June 1947 AD, which of the following plans was declared? 3 जून 1947 को इनमें से कौन सा प्लान डिक्लेयर किया गया था? ऑप्शंस हैं Wavell plan, cabinet mission plan, Cripps mission plan, Mountbatten plan. तो इसका जो सही जवाब है वो है option number D, Mountbatten plan जो है वो रखा गया था सामने। थोड़ा सा समझा देते हैं इस प्लान में क्या था। इसमें एक चीज तो यह बोली थी कि इंडिया का जो है पार्टीशन करवाया जाएगा, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, इंडिया का जो है पार्टीशन करवाया जाएगा। दूसरी चीज यह है कि दो देश बनेंगे, एक बनेगा इंडिया, एक बनेगा पाकिस्तान। तीसरा काम ये बोला गया कि एक बाउंड्री कमीशन बनाया जाएगा जो डिसाइड करेगा कि आपका किसकी बॉडी कहाँ, किसकी जो है बाउंड्री कहाँ पर रहनी है। चौथा ये कि पार्टीशन के नाम पर आपका पंजाब और बंगाल का बंटवारा करवाया जाएगा और काफ़ी सारी चीज़ें इससे रिलेटेड जो हैं होंगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं करवाई गई थी माउंटबेटन प्लान के तहत। बाद में यही प्लान जो है आपका इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के तौर पर साइन करवाया गया और इसी के तहत में भारत को फिर आज़ादी मिली थी। तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही जवाब हो गया क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी। अगला आता है question number 20, where did Gandhi use Satyagraha for the first time? Gandhi ने सत्याग्रह जो है पहली बार उसका प्रयोग कहाँ पे किया था? ऑप्शन है India, South Africa, South America, England. इसका जो सही जवाब है वो है option number B, South Africa जो है वहां पर गांधी जी ने सत्याग्रह का पहली बार प्रयोग किया था। जो भी आप या फिर इस तरह से बोल सकते हैं जो अहिंसा और आमरण अनशन और बाकी सारी चीजें जो सारी टेक्निक्स वगैरह जिनको बाद में सत्याग्रह बोला गया है कंबाइंड तौर पर, इनका सबसे पहली इनकी सबसे पहली प्रयोगशाला साउथ अफ्रीका बनी। वहां पर नस्लीय भेदभाव जो होता था उसके खिलाफ गांधी जी ने जो आपका आंदोलन लीड किए थे, वहाँ पर इन्होंने इन सारे चीज़ों का सबसे पहले प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सही जवाब हो गया option number B South Africa. अगला आता है question number twenty one, Simon Commission was appointed to review the working of which act. अब अपने को ये बताना है कि साइमन कमीशन को अपॉइंट क्यों किया गया था, या साइमन कमीशन को अपॉइंट कर कर वो कौन सा एक्ट है जिसका रिव्यू वगैरह वो करवाना चाहते थे, या कौन सा एक्ट की वर्किंग का जो है रिव्यू करवाना चाहते थे। ऑप्शन है Government of India Act 1919, Government of India Act 1935, Morley Minto Reforms Indian Council Act 1892। इसका सही जवाब है option number A, Government of India Act 1919। थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जो है, जब इसको बनाया गया था उसके बाद में इसमें एक प्रावधान था कि 10 साल तक इसको लागू करवाया जाएगा और उसके बाद एक कमीशन बनाकर चेक करेंगे कि इसको लागू करवाने के बाद में क्या नतीजा इसके निकल कर आए। अकॉर्डिंगली जो भी फिर बदलाव करना होगा वो सारे बदलाव वगैरह किए जाएंगे और नया फिर जो इसमें मॉडिफिकेशन करना है या नया कोई एक्ट अगर पास करना है तो वो किया जाएगा। उस सब के लिए साइमन कमीशन का अडॉप्ट किया गया था, इसलिए क्वेश्चन नंबर 21 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Government of India Act 1919 जो है उसमें आपका उसके उसकी वर्किंग को रिव्यू करने के लिए साइमन कमीशन को जो है साइमन कमीशन को बनाया गया था। तो इस तरीके से अपना जो सेक्शन नंबर ए है इसके सारे के सारे सवाल खत्म हो जाते हैं। अब जो हम लोगों ने स्ट्रेटेजी डिस्कस करी थी कि हम लोग पहले सेक्शन नंबर ए खत्म करेंगे तो उसमें सेक्शन नंबर ए अपना खत्म हो जाता है। अब इसके बाद में हम लोग सेक्शन नंबर ई की तरफ में जो है प्रस्ताव प्रस्थान करेंगे। हम लोग बाकी सारे सेक्शंस को स्किप कर कर डायरेक्टली सेक्शन नंबर ई की तरफ में जो है आगे बढ़ेंगे। अपने को याद रखना है कैसे सेक्शन नंबर ए अपना खत्म हो चुका है, इक्कीस एमसीक्यूज अपन ने इसके पूरे के पूरे सॉल्व कर दिए हैं। अब यहाँ पे अपने 21 नंबर पूरे पक्के करने के बाद में अब हम लोग सेक्शन नंबर ई की तरफ जाएंगे जिसमें सिर्फ एक सवाल करना और पांच नंबर जो हमको मिल जाएंगे। तो अब सेक्शन ई की तरफ में बढ़ते हैं। तो सेक्शन ई आ गया। सेक्शन ई के हम लोग अब क्वेश्चंस वगैरह देख लेते हैं और उसके बाद सेक्शन ई में जो पूछा गया और उसको फिर सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो सेक्शन और बेसिकली हमको मैप बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पे करना है, तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस को एक मैप के ऊपर करना होगा। मैप अपने पास यहाँ पे बना हुआ है। अब इस मैप के ऊपर हम लोग इन सारे क्वेश्चंस वगैरह को सॉल्व करेंगे। ये जो सारे जो भी चीज़ें हमको यहाँ पे बताने के लिए बताई गई हैं, इन सारे क्वेश्चन इन सबको जो हम लोग यहाँ पे डील करेंगे। चले देखते हैं सर। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया on the given map mark the following. आपको इस मैप के ऊपर ये सारी चीजें मार्क करनी है, चंपारण, चौरी चौरा, खेड़ा, दांडी एंड बरदोली। अब ये भी बताया गया है कि इनको क्यों क्यों मार्क करना है। चंपारण जो है आपका चंपारण जो है यहाँ पर इंडिगो प्लांटर्स के खिलाफ गांधी जी ने 1917 में एक मूवमेंट चलाया था। चौरी चौरा क्योंकि यहाँ पर जो घटना हो गई थी उसके चलते आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ किया था। खेड़ा गुजरात में क्योंकि गांधी जी ने जो है यहाँ पर सत्याग्रह वगैरह किया था for the demand slash remission of the taxes वगैरह। उसके बाद में आता है आपका दांडी। दांडी में आप, दांडी जो है आपका ये पूरा का पूरा जो आपका जो सॉल्ट मार्च निकाला था उसकी एंडिंग यहाँ पर हुई थी। और बरदोली गुजरात में, क्योंकि यहाँ पर जो सत्याग्रह है आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने और गांधी जी ने लीड किया था किसानों के फेवर में अंग्रेजों के खिलाफ। तो इन पांच जगहों को आपको प्लॉट करना है। देख लेते हैं, सबसे पहले हम लोग इन दोनों जगहों को प्लॉट कर लेते हैं। बिहार में आपका चंपारण पड़ता है एक तो उसको, और गोरखपुर में या फिर आपका यूपी में जो आपका चौरी चौरा पड़ता है उसको। तो ये आपका चौरी चौरा हो गया और ये आपका चंपारण हो गया। इसके बाद में आपको तीन जगह और प्लॉट करनी है। सबसे पहले खेड़ा, फिर दांडी और तीसरा है बरदोली। खेड़ा, बरदोली, थोड़ा सा ये स्टेप हो गया, और तीसरा यहाँ पे आता है दांडी। इस तरीके से ये पांचों आपकी जो जगह है हमने इसको प्लॉट कर दिया। देख लीजिए, आप थोड़ा सा मैप पे इनकी पोजीशन देखकर आपको इनको प्लॉट करना पड़ेगा। महात्मा गांधी ने जो अपने बड़े बड़े मेजर इवेंट्स किए थे, यहाँ से मैं एक सवाल और थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। महात्मा गांधी ने जो भी अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े मेजर मेजर इवेंट्स किए थे, उन सारी जगहों के जो है आपको प्लॉट करना चाहिए, प्लॉट करना आना चाहिए। तो मेजर मेजर जगहें आपको देख लेनी है। यहाँ यहाँ पर जो है इनको प्लॉट किया गया था, चौरी चौरा, चंपारण, खेड़ा, बरदोली एंड दांडी। तो इस तरीके से अपना ये वाला सेक क्वेश्चन भी जो है वो सॉल्व हो जाता है। अब अपना सेक्शन नंबर ए खत्म हो गया है और सेक्शन नंबर ई खत्म हो गया है। अब हमारी स्ट्रैटेजी के अनुसार हम लोग अब सेक्शन नंबर सी पर जाएंगे और सेक्शन नंबर सी पर हम लोगों ने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस वगैरह जो है उनको डिस्कस करना है। तो चलें सेक्शन नंबर सी की तरफ बढ़ते हैं और उसके बाद में फिर हम लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये आ गए long answer type question section number C. अब इनको सॉल्व करना है, देखते हैं ना। तो सेक्शन नंबर सी से अपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन चालू हो जाएंगे और यहाँ से फिर हमारा जो ह्यूमैनिटीज़ का सबसे बड़ा रोना है कि कितने भी हम लोग अच्छे आंसर लिख लें पूरे मार्क्स नहीं मिलते, वो भी शुरू हो जाएगा। अब यहाँ से जो मेन चैलेंज है वो ये है कि आठ आठ नंबर के तीन क्वेश्चंस ये हैं तो चौबीस नंबर ये अपने दाव पे लगे हुए हैं। इसके बाद में चार चार नंबर के तीन पैराग्राफ्स करने हैं और तीन तीन नंबर के छः क्वेश्चंस यानी कि अठारह नंबर के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस करने हैं। तो यहाँ से अपने को अब काफ़ी कुछ लिखना है, काफ़ी सारी राइटिंग करनी है। तो इस सवालों को शुरू करने के पहले थोड़ा सा इस बारे में बात कर लेना वाजिब होगा कि भाई आंसर राइटिंग कैसे करनी है, किस तरीके से हम लोग सवालों के जवाब दें कि हम मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स फेच कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हम हासिल कर सकें। ये एक हकीकत है तो अपने आप को डिल्यूजनल रखने का कोई मतलब नहीं है कि हमको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। पूरे मार्क्स तो मिलने नहीं है, ये तो तय है। अब अपनी कोशिश ये रहनी चाहिए कि अपन लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर कैसे निकाल सकें, अपन किस तरीके से अपना जो आंसर आंसर है उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा नंबर फेच कर सकें, वो अपना मेन चैलेंज यहाँ पे रहने वाला है। तो उसी के ऊपर जो है हम लोग यहाँ पे पूरी तरीके से अपना फोकस रखेंगे कि आंसर राइटिंग हमें किस तरीके से करनी है। आंसर राइटिंग अगर एक स्किल है, एक आर्ट है, ठीक है जी, इस बात को समझना ज़रूरी है। आंसर राइटिंग एक स्किल है और एक आर्ट है, और अगर ये आपने सीख लिया, आपने मास्टर कर लिया, तो कंटेंट अगर भले ही आपके पास में बहुत अच्छा नहीं है, अगर बहुत कम उतना क्वालिटी कंटेंट नहीं भी नहीं भी है, तो भी आपका एक अच्छा जवाब बन जाएगा, आप एक अच्छे उसमें ज़्यादा ज़्यादा नंबर हासिल कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं ऐसे कि आंसर राइटिंग क्यों रेलेवेंट है, फिर थोड़ा सा बातचीत हम लोग आंसर राइटिंग कैसे करनी है उस पर करेंगे, और उसके बाद में फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर्स पर आते हैं। एक तरफ देखिए आपके पास में एक ऐसी थाली है जिसमें बहुत टेस्टी खाना है, मगर उसको अच्छे से प्रेजेंट नहीं किया गया। रायता जो है वो रोटी के ऊपर गिरा हुआ है और उसने आधा जो पापड़ है उसको गीला कर दिया है। जो आपकी सब्ज़ी है छोले वगैरह की वो फैल रही है, जो चावल हैं वो पूरे थाली में बिखरे पड़े हैं, जो आपकी रोटी है उस पर जो घी लगा हुआ है वो इधर उधर टपक के पूरा इधर से उधर बह रहा है, सारी चीज़ें मतलब कुल मिलाकर वो खाना जो है बहुत टेस्टी है, मगर देखने में बहुत अरुचिकर लग रहा है, देखने में जो है वो बहुत गंदा संदा समझ में आ रहा है थाली में जिस तरीके से जमाया गया। और एक थाली है उसमें खाना उतना टेस्टी तो नहीं है, मगर प्रॉपरली आपका अरेंज किया गया, सब कुछ एकदम अच्छे से रखा गया, थाली साफ सुथरी है, बढ़िया दिख रही है, आपको देखकर जो है समझ में आ रहा है कि जो मतलब आपका आपकी जो है मतलब नज़र जाएगी उसके ऊपर और आप उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गए। अब अगर एक आदमी है जो भूखा है, जिसको ये नहीं पता कि कौन से खाने कौन सा जो खाना है ज़्यादा टेस्टी और कौन सा खाना उतना टेस्टी नहीं है, अगर वो आके देखेगा तो जाहिर सी बात है वो उस थाली की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड होगा, उस थाली को उठाने की तरफ में वो ज़्यादा जो है जाएगा जो साफ़ सुथरी है, जिसमें खाना बढ़िया तरीके से अरेंज कर कर रखा गया। लगभग उसी तरीके की कुछ कहानी जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है कि आपके आंसर कितने अच्छे लिखे गए हैं वो बहुत हद तक मैटर करता है इस बात के ऊपर कि आपको कितना नॉलेज है, कितना नॉलेज नहीं है। आपने अपना नॉलेज प्रेजेंट किस तरह से किया है उसका भी अपना एक बहुत बड़ा रोल होता है, उसका भी एक बहुत बड़ा यहाँ पर इंपॉर्टेंस हो जाता है। तो इसलिए इस पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर भी जो है अपने को फोकस रखना है कि आंसर राइटिंग अच्छे से करनी है, आंसर राइटिंग पर अपने को ध्यान देना है। तो थोड़ा सा बातचीत आंसर राइटिंग के बारे में करते हैं और उसके बाद में फिर हम लोग इन सवालों पर आते हैं। जो भी जवाब आप लिखेंगे, आपकी आंसर राइटिंग जो भी आप करेंगे, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको पॉइंट्स में लिखना है। जहां तक हो सके आपने अपने सवालों के जवाब पॉइंट्स में देने हैं, कुछ भी हो जाए जहां तक हो सके हम लोग पॉइंट्स वगैरह जो हैं उस, उसमें अपने सवालों का जवाब देंगे। हम अपनी तरफ से आ, बिना मतलब में पॉइंट्स वगैरह का जो है हमारा प्रोसेस प्रोसेस है, जो स्ट्रीक है, उसको नहीं तोड़ेंगे। जितने भी आपके सवालों के जवाब देने हैं आप पॉइंट्स में लिखेंगे। साथ ही साथ जहां जहां पे हो सकेगा आप प्रॉपर हेडिंग्स वगैरह के साथ सवालों के जवाब देंगे, और हेडिंग्स के साथ ही साथ अगर जहां अगर कहीं पर हो सकता है तो आप सब हेडिंग्स वगैरह जो हैं उसका भी इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा अगर आपके पास में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो ब्रह्मास्त्र जैसे हैं या फिर कोई दिव्यास्त्र अस्त्र के जैसे हैं जिसको आप चाहते हैं कि एग्जामिनर देखे ही देखे, तो फिर इस तरीके के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इनको आपने अंडरलाइन करना है, इनको आपने हाईलाइट करना है, ताकि इसकी तरफ में उसकी नज़र जाए, किसी भी तरीके से उसकी नज़र उसकी तरफ में जाए ही जाए, इस बात का अपने को ध्यान रखना है। तो पॉइंट्स में आंसर लिखना है, हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स के साथ में जवाब देने हैं और important facts and important points वगैरह जो है इनको आपने हाईलाइट करना है। एक चीज जो आपने नहीं करनी है वो है आपने पैराग्राफ में लिखने से बचना है। जहां तक हो सके आपने पैराग्राफ में अपने सवाल का जवाब नहीं देना है। वजह क्या है? पैराग्राफ में जो भी बातें लिखी गई हैं उसको पूरा समझने के लिए पहले अक्षर से लेकर आखिरी अक्षर तक सब कुछ पढ़ना पड़ता है और एग्जामिनर जनरली इतना पूरा जो है ध्यान देगा नहीं, उसको बहुत सारी कॉपियां चेक करनी है, तो एक सरसरी निगाह मारेगा, उसको समझ में आ ही जाएगा कि क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, कंटेंट कितना है कितना नहीं है। अब पैराग्राफ में जो है वो पूरा देखेगा भी नहीं। एक जो उसके दिमाग में माइंडसेट बना हुआ है कि अगर पाँच नंबर का सवाल है तो तीन नंबर देते आओ तो वो भी आपको तीन नंबर पकड़ा देगा, भले ही कितना आपका जवाब जो है वो साढ़े चार या फोर पॉइंट सेवन फाइव के, के हिसाब से हो out of the five, but वो शायद उतने मार्क्स नहीं देगा। इसी की जगह अब अगर आप इसी सवाल को हेडिंग्स एंड पॉइंट्स के साथ में लिखते हैं तो पॉइंट्स पे एक सरसरी निगाह मार के उसको सारा कंटेंट भी दिख जाएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह जो फैक्ट्स आपने हाईलाइट किए होंगे वो भी दिख जाएंगे। हेडिंग सब हेडिंग देखकर वो कुल मिलाकर जो है एक नज़र में उसको समझ में आ जाएगा कि हाँ इस क्वेश्चन में क्वालिटी है, सामने वाला जो है पढ़ लिख कर आया है, अच्छे से प्रेजेंटेशन किया है, आंखों को अच्छा लग रहा है और ज़्यादा जो है अपनी दिमागी कसरत नहीं करना पड़ रही सवाल की क्वालिटी को समझने के लिए। तो इसकी इसके चलते अगर सबको तीन नंबर दे रहा है तो आपको चार साढ़े चार नंबर के आसपास वो देगा ही देगा और आप इस तरीके से कहीं ना कहीं जो है एक एज ले जाएंगे। अगर ऐसे दस सवाल भी आप करते हैं, ये चार साढ़े चार नंबर जो आपको एक एक डेढ़ डेढ़ नंबर जो एक्स्ट्रा मिल रहा है वो दस से पंद्रह नंबर का डिफरेंस क्रिएट करता है and it makes a lot of difference. इसलिए इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हमें ध्यान रखना है कि हम लोग अपने सवाल का जो जवाब देंगे वो पॉइंट्स में देंगे, हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स के साथ में देंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हाईलाइट करते हुए देंगे एंड जहाँ तक हो सकेगा अगर हम हमको कहीं पे बोला ही गया शॉर्ट नोट लिखने, शॉर्ट नोट वगैरह लिखने के लिए तब एक अलग बात है, नहीं तो फिर हम लोग आंसर राइटिंग में पैराग्राफ्स में लिखना अवॉइड करेंगे। तो ये जो है कुछ आपकी ट्रिक्स हैं, कुछ टिप्स हैं, कुछ स्ट्रेटजी है जो आंसर राइटिंग को लेकर अपने को ध्यान में रखनी है। चले अब लॉन्ग आंसर टाइप हम लोग शुरू करते हैं और इसी टेक्निक की मदद से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करेंगे। देखते हैं सर। तो जो पहला क्वेश्चन हमको यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन नंबर 28, उसमें बोला गया है explain three kinds of sources through which we come to know about Gandhi ji. आपको तीन सोर्सेज के बारे में बताना है जिनकी मदद से आपको गांधी जी के बारे में पता चलता है, पहली बात। दूसरा, give any two problems faced while interpreting them. ऐसी दो प्रॉब्लम्स जो आप उनको इंटरप्रेट करते वक्त फेस करते हैं, ऐसी दो समस्याएं जिनका आप सामना करते हैं उसके बारे में भी आपको बात करनी है। मतलब ये कि गांधी जी के बारे में जब हम लोग इतिहास लिखते हैं या फिर गांधी जी की हिस्ट्री के बारे में जब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं तो वो मेजर मेजर तीन सोर्सेज या तीन स्रोत जहाँ से हमको गांधी जी जिस टाइम पीरियड में थे उस वक्त में उनकी एक्टिविटीज़ के बारे में पता चलता है। ऐसे तीन मेन सोर्सेज के बारे में बातचीत करनी है। दूसरा ये कि जब इन सोर्सेज का हम लोग इंटरप्रिटेशन करते हैं या फिर इन सोर्सेज में जो भी आपका नॉलेज या जो भी चीज़ें हमको दी गई हैं उसका जब हम लोग इंटरप्रिटेशन करते हैं तो क्या समस्याएँ हमारे सामने प्रमुख रूप से खड़ी होकर आती हैं, ऐसी कम दो दो मेजर मेजर प्रॉब्लम्स के बारे में हमको बातचीत करनी है। तो इस एक सवाल के दो हिस्से हैं जिस पे हम लोग बातचीत करेंगे। अब इसका जवाब हम लोग इस तरह से लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले सोर्सेस के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद में प्रॉब्लम्स के बारे में। Private letters and autobiographies autobiographies furnish us with significant informations about an individual. यानी कि एक व्यक्ति जो होता है उसके द्वारा लिखे गए जो प्राइवेट आपके लेटर्स हैं, उसने अगर किसी व्यक्ति को प्राइवेट लेटर लिखा है तो एक तो वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स होता है उसके बारे में इंफॉर्मेशन अगर आपको हासिल करनी है, या फिर उनके द्वारा अगर ऑटोबायोग्राफी कोई लिखी गई है, उनकी अपनी खुद की आत्मकथा लिखी गई है, तो उससे भी हमको काफ़ी कुछ उस व्यक्ति के बारे में पता चलता है। इसके अलावा एक सोर्स और जिसके थ्रू हम लोग किसी व्यक्ति गांधी जी के बारे में पता कर सकते हैं वो है न्यूज़पेपर। और न्यूज़पेपर इसलिए क्योंकि गांधी जी एक पब्लिक फिगर थे और पब्लिक फिगर होने के नाते उनके बारे में खबरों में काफ़ी कुछ छपा करता था। For instance, Gandhi ji's letter and his autobiography help us significantly in understanding Gandhi ji and his ideology. With these help we can make almost an accurate estimate of concerned individual's ideology and career. तो अब हम लोगों ने मेजर मेजर बातचीत कर ली कि किसी भी व्यक्ति के बारे में, हम लोग इनफैक्ट एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से शुरू किए हैं कि किसी व्यक्ति के बारे में जानने के लिए अगर वो फेमस नहीं भी है तो आपके पास कम से कम दो सोर्सेज होते हैं जहाँ से आप उसके बारे में कुछ ना कुछ पता कर सकते हो। एक तो उस व्यक्ति के द्वारा लिखे गए जो प्राइवेट लेटर्स होते हैं, और दूसरा उस व्यक्ति के द्वारा अगर उसकी अपनी खुद की कोई आत्मकथा या इस तरीके का कोई डॉक्यूमेंट अगर लिखकर छोड़ा गया है तो वो हमको उस व्यक्ति के बारे में काफ़ी सिग्निफिकेंट इन्फॉर्मेशन देने में मदद करता है। गांधी जी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो उनके जो अपने खत लिखे हैं, उन्होंने कई लोगों के नाम लिखे हैं जो खत इंडिविजुअली पर्सनली, एक तो वो, और दूसरा उनकी जो ऑटोबायोग्राफी है उससे उनके बारे में एक व्यक्ति के तौर पर प्लस उनका जो व्यक्तित्व है प्लस उनकी जो एक आइडियोलॉजी थी, उनका जो एक पूरा का पूरा सोचने की का तरीका था, एक जो विचारधारा थी, उसके बारे में काफ़ी अंडरस्टैंडिंग आपको मिलती है। हम काफ़ी हद तक एक एक्यूरेट एस्टिमेट जो है किसी भी व्यक्ति की आइडियोलॉजी और उसके करियर के बारे में इन दो सोर्सेज की मदद से लगा लेते हैं। अब ये हमने एक जनरल बातचीत करी है। अब यहाँ से फिर हम लोग गांधी जी के ऊपर आते हैं कि गांधी जी के बारे में जो अलग अलग सोर्सेज हैं जिसकी मदद से उनके पॉलिटिकल करियर के बारे में पता चलता है वो क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो पहले हम लोगों ने फिर ऑटोबायोग्राफी के बारे में बातचीत करी है, फिर प्राइवेट लेटर्स के बारे में बात करी है, फिर गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स, और इसके अलावा चाहें तो हम लोग न्यूज़पेपर्स के बारे में भी बातचीत कर सकते हैं। इन्होंने बेसिकली हमसे तीन सोर्सेज की बात करी थी, मगर हमने चार सोर्सेज डिस्कस किए। तो एक एक करके हम लोग इन सोर्सेज को डिस्कस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने सब हेडिंग बना के एक एक सोर्स के बारे में बातचीत करी है, या फिर हम लोग ये कर सकते हैं कि इन सोर्सेज किस इन पहले इन सारे सोर्सेज का नाम मेंशन कर सकते हैं और उसके बाद में एक एक सोर्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। तो जैसे भी आप शुरू करना चाहें इस सवाल का जवाब मगर ऐसे बनाया जाएगा कि आपके पास में अलग अलग सोर्सेज हैं जिसकी मदद से गांधी जी के करियर के बारे में और उनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के बारे में काफ़ी कुछ समझ में आता है। Major major sources are as follows. इस तरीके से आप चाहो तो चार सोर्सेज के नाम लिखकर फिर एक एक समझा सकते हो, या फिर एक एक सोर्स अंडरलाइन कर कर एक उसके बारे में बातचीत कर सकते हो। यहाँ पे हमने दूसरे तरीके से काम किया है।
कि हम लोगों ने ऑटोबायोग्राफी, हमने एक एक सोर्स के बारे में लिखा, फिर उसको डिस्कस किया। तो सबसे पहला जो मेजर सोर्स है जिसकी मदद से हमको गांधी जी के बारे में की या फिर गांधी जी के करियर के बारे में पता चलता है वो है आ, उनकी ऑटोबायोग्राफी। इससे क्योंकि ऑटोबायोग्राफी जो होती है वो किसी व्यक्ति के द्वारा अपना खुद का जो जीवन की, की एक पूरी की पूरी एक जर्नी है उसके बारे में लिखा गया अकाउंट है, तो उससे हमको रिच ह्यूमन डिटेल जो है देखने के लिए मिलती है। प्लस व्यक्ति ने अपने रेट्रोस्पेक्टिव में जाकर वो सारी की सारी बातें लिखी हैं जब वो सारी घटनाएँ हो चुकी हैं, तो वो अपने नज़रिए से अपने पक्ष से उन बातों को जब एक्सप्लेन करता है तो उससे भी काफ़ी कुछ जो है हमको समझ में आता है। इससे ये पता चलता है कि आपका जो आपका जो ऑथर है वो क्या क्या चीज़ें रिकलेक्ट कर पा रहा है, क्या क्या चीज़ें रिकाउंट कर पा रहा है, या फिर वो कितना चाहता है कि सामने वाला उसकी ज़िंदगी के बारे में जाने और किस पॉइंट के बाद में ना जाने। ये सारी की सारी बातें हो गई, तो यहाँ से हमको काफ़ी कुछ समझ में आता है। दूसरा प्राइवेट लेटर्स, प्राइवेट लेटर्स के नाम से हमने एक, एक हेडिंग बनाई है, एक सब हेडिंग बनाई, एंड इसमें फिर हमने लिखना शुरू किया कि ये एक व्यक्ति के जो अपने प्राइवेट थॉट्स होते हैं उसके बारे में आपको काफ़ी कुछ बताता है। जैसे कि एक लीडर जो है वो यार पब्लिक में खड़ा होकर कोई भी बातचीत करे, मगर एक्चुअल में वो व्यक्ति कैसा है, प्राइवेट उसके थॉट्स कैसे हैं, वो तब पता चलता है जब आप उसकी प्राइवेट कन्वर्सेशंस के बारे में को देखते हो या फिर जब आप उसकी प्राइवेट कन्वर्सेशंस में डाइव करते हो, तो वहाँ से आपको अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि वो प्राइवेटली प्राइवेटली किस तरीके के विचार रखता है, वो एक्चुअल में वो जो प्राइवेट लाइफ में अगर आप देखोगे तो वो किस तरीके का इंसान है। तो गांधी जी के बारे में भी या फिर किसी इंडिविजुअल के बारे में ये, क्योंकि अब तो खैर कम हो गया है लेटर्स वगैरह लिखना, मगर जो बीता हुआ ज़माना है उसमें जो आपकी मेजर मेजर पर्सनालिटीज़ रही हैं या कोई भी एक अनजान शख्स भी रहा है तो उसके अगर लिखे हुए खत आपके पास मौजूद हैं वो काफ़ी कुछ बताते हैं। इसमें व्यक्ति जो है अपने जो भी थॉट प्रोसेस है, चाहे अपना गुस्सा हो, चाहे अपना डिसइल्यूजनमेंट हो, चाहे अपनी एंजाइटी हो, हर चीज़ को जो है खुलकर डिस्कस करते हैं, क्योंकि उनको ये भय नहीं रहता लिखते वक्त में कि कोई पब्लिक उनके बारे में क्या सोचेगी या पब्लिक सेंटीमेंट जो है उसके बारे उनके बारे में क्या रहेंगे, क्योंकि ये बात या फिर ये विचार वो किसी एक इंडिविजुअल व्यक्ति को कह रहे होते हैं। तो इसमें अपने जो भी फ्रस्ट्रेशन, होप, इच्छाएं, इच्छाएं, आकांक्षाएं, जो भी चीज़ उनके दिमाग में है उन सारी बातों को जो है एक्सप्रेस करते हैं। और ये कई बार ऐसी चीज़ें भी इसमें लिखते हैं, कई बार ऐसी चीज़ें भी एक्सप्रेस करते हैं जो शायद पब्लिक लाइफ में एक्सप्रेस ना करें, पब्लिक स्टेटमेंट्स में जिसका जिक्र ना करें। अब गांधी जी जो हैं इस तरीके एक आपका जर्नल चलाया करते थे जिसका नाम हरिजन था। इसमें कई बार वो इस तरीके के खतों को पब्लिश किया करते थे जो उनके पास में लिखे जा रहे थे नेशनल मूवमेंट के दरमियान। इसी तरीके से नेहरू जी ने भी अपने द्वारा लिखे गए खतों को या उनको जो खत लिखे गए थे उनको कई बार उनका जो एडिट कर करके उनको जो एक किताब के रूप में संकलित करके छापा था, जिसको बंच ऑफ ओल्ड लेटर्स के नाम से जाना जाता है। तीसरा जो इंपॉर्टेंट सोर्स जिससे हमको पता चलता है वो है government records. Letters and reports written by policemen and other officials were secret at that time, but now they can be accessed in archives. One such source is the fortnightly report prepared by the Home Department from early 20th century. These reports were based on the information given to the police by the localities, but often expressed what the officials saw or wanted to believe.
तो लेटर और रिपोर्ट, वो सारे लेटर और रिपोर्ट जो आपके पुलिस वालों ने या दूसरे आपके जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अगर लिखी थी तो उस टाइम पीरियड में तो वो सबका सब सीक्रेट हुआ करता था, मगर आज की तारीख में वो सारी चीज़ें पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, उनको आर्काइव में जाकर एक्सेस किया जा सकता है। अब ये सारी चीज़ें ये सोचकर नहीं लिखी गई थी कि बाद में कभी कोई इनको पढ़ेगा और वो सारी चीज़ें होंगी। ये सारी चीज़ें ये सोचकर लिखी गई थी कि भाई इनकी मदद से जो है, इनकी मदद से वो समझ सके, इनकी मदद से अपने जो सुपीरियर्स वगैरह हैं उन तक जो भी इंफॉर्मेशन पहुंचानी है एग्जैक्टली उसको जस का तस कन्वे करना है, इसलिए इनको लिखकर तैयार किया गया था। तो इस तरीके के सोर्सेज में कई बार आपका फोर्टनाइट रिपोर्ट जो चौदह पंद्रह दिनों में जो रिपोर्ट लिखी जाती थी वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाती है, जो होम डिपार्टमेंट के द्वारा ट्वेंटी सेंचुरी के जो शुरुआती पहले पाँच दस साल पहले जो पाँच या दस पाँच छः दशक गए हैं उसमें आपको देखने के लिए मिलती हैं। अब इन रिपोर्ट्स में कायदे से देखा जाए तो किसी लोकेलिटी में किसी पुलिस वाले ने या पुलिसमैन ने या वहाँ की जो पुलिस डिपार्टमेंट ने जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह दी है उसका जिक्र आपको देखने को मिलता है, मगर कई बार यहाँ पर आपको ये इन सारी डॉक्यूमेंट्स की मदद से ये भी समझ में आता है कि वहाँ पे लोकल लेवल पर वो आदमी जिसने रिपोर्ट लिखी है वो वहाँ पे क्या देख रहा है या फिर वो क्या देखना चाहता है और उसको देखकर वो क्या निष्कर्ष निकालना चाहता है या किस तरीके के निष्कर्षों पर बिलीव करना चाहता है। फोर्टनाइटली रिपोर्ट्स की बात की जाए तो जैसा सॉल्ट मार्च की बात कर लेते हैं। सॉल्ट मार्च अब अलग अलग इलाकों से निकल कर जा रहा है तो अलग अलग क्षेत्रों की पुलिस जो है अपने हिसाब से उसके बारे में रिकॉर्ड रिकॉर्ड भेज रही है। इसमें अब एक बात नोटिस की गई है कि होम डिपार्टमेंट के लोग जो हैं वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि महात्मा गांधी के जो एक्शंस हैं, यानी कि जो दांडी मार्च निकाला जा रहा है या सॉल्ट मार्च निकाला जा रहा है, इससे किसी तरीके का पब्लिक में कोई एंथुसियाज्म निकल कर आ रहा है, जनता जो है साथ दे रही है, इस तरीके की चीज़ें। हालांकि दिख कुछ और रहा है लेटर में, आपके जो न्यूज़पेपर्स हैं उसमें कोई और बात छप रही है, टाइम मैगजीन जो है वो अपनी तरफ से कुछ और लिख रही है, मगर ये लोग मानने को तैयार नहीं है कि उसके चलते जो जनता है उसके मन में किसी तरीके की कोई उमंग है, कोई उत्साह है, इस तरीके की चीज़ें। तो ये सारे के सारे हिसाब किताब हो गए। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट सोर्स, क्योंकि अब ये इंपॉर्टेंट सोर्स इसलिए हो जाता है क्योंकि गांधी जी एक पब्लिक फिगर थे और उनके बारे में लगातार छपा करता था न्यूज़पेपर रिकॉर्ड। जनरली आप अगर किसी इंडिविजुअल की बात करेंगे जो फेमस नहीं, ऑब्वियस सी बात है उसके केस में ये सोर्स काम का नहीं है, मगर अगर आप एक पब्लिक फिगर रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है, तो फिर आपके बारे में न्यूज़पेपर्स में छपा करता रहा होगा, इसलिए न्यूज़पेपर रिकॉर्ड एक इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाता है। तो दोनों सोर्सेज की बात कर लें, चाहे इंडियन न्यूज़पेपर्स की बात कर लें, चाहे फॉरेन न्यूज़पेपर्स की बात कर लें, इन्होंने गांधी जी को कवर करने में एक इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है और इनकी मदद से पूरा के पूरे नेशनल मूवमेंट की बात कर ली जाए या उनके पॉलिटिकल करियर की बात कर ली जाए, आपको एक अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग, एक अच्छी, एक अच्छा खासा अंदाजा आपको लग जाता है। Every detail given in the state reports can not be accepted as factual statement of the events that has been happening. तो खैर यहाँ तक तो खैर गांधी जी के बारे में जो भी आपको ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो अलग अलग आपके सोर्सेज वगैरह हैं उससे पता चलता है। अब इश्यूज ये हैं कि आप जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी या फिर जो आपको दिक्कतें आती हैं उसकी बात कर लेते हैं। अगर हम लोग स्टेट रिपोर्ट्स की बात कर लें तो उसमें जो भी आपकी डिटेल वगैरह दी गई है, उसमें जो भी बातें लिखी गई हैं उसको आप पत्थर की लकीर नहीं मान सकते, उसको एकदम फैक्चुअल ट्रुथ नहीं माना जा सकता। जैसा कि हमने देखा कि पुलिस वाले उसमें कई चीज़ें आंखों देखी जो है एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे, ये उसको बोलते हैं हिंदी में आंखों देखी मक्खी निकल रहे थे, या इस तरीके की चीज़, इस तरीके की चीज़ की सामने दिख रहा है कि कुछ और चीज़ हो रही है मगर वो उसको मानना नहीं चाहते थे।
एक तो वो हो गया कि आपके जो स्टेट, आपका जो ये स्टेट रिपोर्ट्स वगैरह जो हैं इनमें लिखी हुई बातों को कई बार हम लोग फैक्चुअल स्टेटमेंट नहीं मान सकते, कई बार वो ओवर एक्सैगरेशन होता है या फिर वो प्ले डाउन किया हुआ होता है किसी पर्टिकुलर चीज़ को, उसमें आपको एग्जैक्ट हकीकत या एग्जैक्ट सच्चाई देखने को जनरली नहीं मिलती। Often these details acquaint us with the anxieties and worries of the official who had been finding themselves incapacitated in controlling the movement and who were much too worried about uh, its getting movement. कई बार आपको इन रिपोर्ट्स में उन लोगों की या उन अफसरों के डर या फिर उनकी वरीज या एंजाइटीज मिलती हैं जिनके सामने ये समस्या खड़ी हो रही है, वो उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते क्योंकि उनको डर लग रहा है कि उसे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, या फिर कहीं ना कहीं वो जानते हैं या समझ पा रहे हैं कि उनसे कंट्रोल चीज़ें हो नहीं रही हैं, या फिर जिस तरीके से मोमेंटम बनता चला जा रहा है वो उसको रोक पाने में असमर्थ हैं। They were unable to take the decision whether they should arrest Gandhi ji और नॉट. अब दांडी यात्रा की बात कर लेते हैं कि जैसे जैसे आगे बढ़ रही थी वो ये निर्णय नहीं ले पा रहे थे कि महात्मा गांधी को अरेस्ट किया जाए ना किया जाए, करें तो किस आधार पर करें, नहीं करें तो क्यों नहीं करें, सारी की सारी चीज़ें। साथ ही साथ ये एक बात और उनको समझ में आ रही थी कि अगर ये भी कि अगर कि वो इस निष्कर्ष पे नहीं पहुंच पा रहे थे, वो इस बात पे फाइनली पक्का नहीं हो पा रहे थे कि गांधी जी को अगर उठा लिया गया, गांधी जी को अगर, को अगर अरेस्ट कर लिया गया तो फिर उसके नतीजे क्या होंगे। तो इन सारे अकाउंट्स वगैरह से अपने को ये समझ में आता है, एक बात जो निकल कर आती है वो ये है कि प्राइवेट लेटर और ऑटोबायोग्राफीज जो है वो ऑफिशियल अकाउंट से कई सारे मेथड्स में अलग होते हैं, और जिस तरह से आप एक आदमी का इंटरप्रिटेशन इनकी मदद से करते हो, जो ऑफिशियल अकाउंट्स हैं या फिर न्यूज़पेपर्स हैं उसकी मदद से की गई किए गए इंटरप्रिटेशन और प्राइवेट लेटर और ऑटोबायोग्राफीज में किए गए इंटरप्रिटेशन में ज़मीन आसमान का अंतर आपको देखने के लिए मिलता है। और ये कुछ मेजर मेजर इश्यूज वगैरह हैं जो आपके सामने निकल कर आते हैं। तो ये जो है इस सवाल का जवाब अपना बनकर तैयार हो जाएगा। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, इसमें पूछा गया है कि examine the causes and contribution of non cooperation movement to India's freedom struggle. अब हमको वो सारे कॉजेज और कॉन्ट्रीब्यूशंस बताने हैं जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ने इंडिया की स्ट्रगल में किए थे, या फिर इंडिया की जो फ्रीडम स्ट्रगल रही है उसमें किए थे, पहला। दूसरा, ये गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को खिलाफत मूवमेंट के साथ में क्यों जोड़ा था, क्यों कपल किया था, हमको ये बात भी बतानी है। तो दो सवाल जो है इसमें पूछे गए। पहला, examine the causes and contribution of non cooperation movement to India's freedom struggle, पहली चीज। दूसरा, why did Gandhi ji couple non cooperation movement with Khilafat movement. तो दोनों सवालों का जवाब देते हैं। पहले इंपॉर्टेंट समझ इंपॉर्टेंस समझाएंगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का कि इसमें कोई शक की बात ही नहीं है, ये अनडाउटेडली है या फिर अनडाउटेडली ये बात फैक्ट फैक्ट है या सच है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो एक तरीके का प्रोटेस्ट का फॉर्म था and it was a form of popular expression of public resentment and protest against the Rowlatt Act. मतलब ये कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पूरा का पूरा किस पर्टिकुलर चीज़ के अराउंड डेवलप हुआ था, लोगों के मन में रोलेट एक्ट को लेकर जो एक गुस्सा भरा हुआ था, उस पर्टिकुलर गुस्से को एक्सप्रेशन देने के लिए, उस पर्टिकुलर गुस्से को एक एक्सप्रेशन देने के लिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है प्रोटेस्ट के तौर पर शुरू हुआ और बाद में फिर एक बहुत बड़ा लंबा चौड़ा मूवमेंट जो है बनकर तैयार हो गया। Its main objective was not to extend any cooperation to the administration, thus rendering it completely crippled. इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि हम लोग किसी भी तरीके का कोई कोऑपरेशन, किसी भी तरीके का कोई जो सहयोग है वो आपके शासन के साथ में या प्रशासन के साथ में नहीं करेंगे। अब जब हम शासन या प्रशासन के साथ में कोई सहयोग ही नहीं करेंगे तो फिर ये पूरी तरीके से क्रिपल हो जाएगा, ये पूरी तरीके से पंगु हो जाएगा, पूरी तरीके से ये विकलांग हो जाएगा और उसके बाद फिर ये काम नहीं कर पाएगा। इसको एक तरीके से समझते हैं। जैसे सपोज कर लीजिए आपको ट्रेन चलानी है, तो ट्रेन चलाने के लिए सिर्फ इतना सा नहीं होता कि एक ड्राइवर आके जो है वो ट्रेन में बैठ गया और उसने ट्रेन चलाना शुरू कर दी। बहुत लंबी चौड़ी प्रक्रिया होती है, पूरा आपका जो ट्रैक है जिस रास्ते से वो ट्रेन चलेगी, इंश्योर करना होता है कि वो ट्रैक जो है वो ठीक तरीके से फंक्शनिंग कर रहा हो, कहीं पे कोई उसमें जो रेल की पटरियां हैं उसमें कहीं कुछ टूट फूट ना हो। इसके लिए आपको किसी व्यक्ति को जो है, एक टीम को जो है लगातार दौरे करवाना पड़ते हैं ताकि आपके ट्रैक वगैरह चेक हो सकें, पहली चीज़। दूसरा ये कि आपको किस टाइम पर जो है ट्रेन को निकालना है ताकि वो किसी दूसरी ट्रेन के साथ में क्लैश ना कर जाए, इस बात को देखना इंपॉर्टेंट होता है। तीसरी चीज़, इस ट्रेन को अब आ, अगर ये ट्रेन डिले हो गई है तो उसको कहाँ पर रोकना है, आउटर पे रोकना है, स्टेशन पे रोकना है या कहाँ, या फिर अगर जल्दी निकालना है तो कहाँ निकालना है, सारी चीज़ें इनको किसी को देखना पड़ता है। इसके बाद में टीसी एक बैठाया जाता है जो टिकट्स वगैरह चेक करता है। एक व्यक्ति जो है वो पूरा टेक्नीशियन होता है, वो पूरी ट्रेन के अलग अलग हिस्सों में जाकर देखता है कहीं कोई इश्यूज ना हो। ड्राइवर के साथ में एक आपका को ड्राइवर भी होता है, अगर उसको बीच में यूरिन वगैरह के लिए कहीं जाना पड़े, थक जाए तो दूसरा कोई जो है वो ऑपरेट कर सके। इस तरीके से पूरी की पूरी एक टीम होती है, एक पूरा चेन ऑफ कमांड होता है जिसको जो है मिलकर इस पर्टिकुलर ट्रेन को ऑपरेट करना है। अब अगर इसमें से कुछ लोग बैठ जाएं, उन्होंने बोल, वो बोलें कि हमें कुछ करना ही नहीं है, हमें एक लेट से टीसी बोले कि मुझे अपना काम नहीं करना, टेक्नीशियन बोले मुझे अपना काम नहीं करना, ड्राइवर बोले मुझे अपना काम नहीं करना, कोई और बोले मुझे अपना काम नहीं करना, इस तरीके से अगर पूरी की पूरी टीम बैठ जाए और बोले कि मुझे ट्रेन नहीं चलानी तो सरकार क्या कर लेगी? सरकार यही बोल सकती है कि ट्रेन चलवाएंगे, मगर चलाते तो यही लोग हैं ना। जिन लोगों की मदद से आप काम करवा रहे हो, अगर उन्होंने काम करने से ही मना कर दिया और वो बोल रहे हैं कि जो करना कर लीजिए, हम आपके खिलाफ नहीं, हम आपको गाली नहीं देंगे, आप पे हथियार, आप पे मतलब पत्थर नहीं चलाएंगे, आपके विरोध हिंसा नहीं करेंगे, बस ये है कि अब हम काम नहीं करने वाले। तो जब इस तरीके से आप कुछ कर लोगे तो आपकी जो रेलवे वो तो ठप हो गई। अब रेलवे नहीं चलेगी तो फिर वो लाइफलाइन है, तो फिर आप एक से दूसरी जगह आवश्यक चीज़ें नहीं पहुंचा पाओगे। इसी तरीके से अगर किसी दूसरे सरकारी डिपार्टमेंट की बात की जाए जो काम वगैरह करता है, पोस्टल डिपार्टमेंट हो गया, न्यूज़पेपर छापने वाले डिपार्टमेंट्स हो गए, सरकारी न्यूज़पेपर्स की बात कर रहा हूँ, और दूसरा आपके जो सरकारी अफसर, सरकारी आपके जो डिपार्टमेंट हो गए, अगर लोग इस तरीके से काम करना शुरू कर दें कि हमें आपसे जो भी शिकायत है वो अपनी जगह ठीक है, हम आपसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहते, बस हम सहयोग नहीं करेंगे, तो इससे होगा ये कि पूरा का पूरा शासन प्रशासन जो है वो बुरी तरीके से ठप हो जाएगा और आप बिल्कुल जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो चला ही नहीं पाओगे, क्योंकि उसको चलाने के लिए आपको लोगों के सहयोग की ज़रूरत है, लोगों ने सहयोग करना बंद कर दिया है। यही लॉजिक जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है, उनका कहना यह था कि हम प्रशासन के साथ में किसी भी तरीके का कोई सहयोग नहीं करेंगे, क्योंकि शासन चलता हमारे सहयोग से। एक बार जब हम लोगों ने सहयोग करना बंद कर दिया तो ये पूरा का पूरा शासन जो है क्रिपल हो जाएगा, मतलब ये बेसिकली उस ट्रेन की तरह हो जाएगा जो खड़ी हुई है, चल नहीं सकती।
और क्योंकि इसको चलाने वाले लोगों ने हाथ खड़े कर दिए हैं। तो वही वाली कहानी यहाँ पर थी कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है बेसिकली एक इस तरीके का प्रोटेस्ट था जिसमें नेशनल लीडर्स चाहते थे कि लोग जो हैं जल आपके रोलेट एक्ट वगैरह के खिलाफ जो है अपना विरोध प्रदर्शन करें। इसी बीच में जलियांवाला बाग का एक बहुत बड़ा मैसेकर हो गया था, उसके खिलाफ भी जो उनके मन में गुस्सा भरा हुआ था वो उसको निकालना चाहते थे, उसको जो है वो एक एक्सप्रेशन देना चाहते थे। तो इस तरीके का मूवमेंट लॉन्च कर कर कहीं ना कहीं उन्होंने अंग्रेज़ों को पनिश किया, बिना उनके खिलाफ हिंसा किए उनको पनिश किया। और क्योंकि जलियांवाला बाग में जिस तरीके की आप कह सकते हैं हिंसा की गई थी अंग्रेज़ों के द्वारा, उसके लिए अंग्रेज़ों को पनिश करना ज़रूरी था, इसलिए मूवमेंट लॉन्च किया गया था, क्योंकि वो अंग्रेज़ों को पनिश करना चाहते थे जिन्होंने कई सौ लोग जो हैं वहाँ पे जो पीसफुल मीटिंग कर रहे थे उनके ऊपर फायरिंग कर कर उनको मार दिया। तो बेसिकली नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है एक प्रोटेस्ट था on another account because it is aimed at boycotting government jobs, title, honorary office, law courts and educational institutions etcetera. तो आपका हमको देखने को मिलता है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कई सारी चीजें कर रहा है। लोगों के मन में जलियांवाला बाग मैसेकर के लिए जो गुस्सा भरा है उसको बाहर निकालने का भी एक मौका आपको दे रहा है। आप एक तरीके से ब्रिटिश जो रिस्पॉन्सिबल थे या फिर जो पूरा का पूरा अंग्रेज शासन या पूरी की पूरी अंग्रेज हुकूमत जो जिम्मेदार थी कई सौ आपके निर्दोष हिंदुस्तानियों को मारने के लिए जलियांवाला बाग में, एक तो उनको उनको एक तरीके से आप पनिशमेंट दे रहे थे, बिल्कुल भी उनके साथ में किसी तरीके का सहयोग ना कर कर। दूसरी तरफ आप एक तरीके का प्रोटेस्ट भी कर रहे थे क्योंकि इसमें सरकारी नौकरियों पे आदमी जा नहीं रहा है, जो भी टाइटल्स वगैरह उसको मिले हुए हैं वो वापस लौटा रहा है, ऑनररी ऑफिसर्स वगैरह जो उनको अटेंड नहीं कर रहे, लॉ कोर्ट्स आपके चल नहीं रहे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बंद हो गए हैं, तो लिटरली आपका पूरा का पूरा देश जो है उसकी व्यवस्था ठप हो गई है। ये सारी चीज़ें जो है कर कर अंग्रेज आ, अपना प्रोटेस्ट वगैरह जो है ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में दिखा रहे थे। साथ ही साथ वो फॉरेन गुड्स वगैरह को, गवर्नमेंट्स को, इलेक्शन गवर्नमेंट के जो इलेक्शंस हैं इन सबको भी जो है वो बॉयकॉट कर रहे थे, टैक्स वगैरह जो है वो पे नहीं कर रहे थे और पीसफुल तरीके से गवर्नमेंट लॉज वगैरह के खिलाफ आप सिविल डिसोबीडियंस वगैरह दिखा रहे थे। नतीजा ये हुआ कि लॉ कोर्ट्स वगैरह जो थे वो बॉयकॉट हो गए, वकीलों ने आके प्रैक्टिस करना बंद कर दी। अब जब वकील प्रैक्टिस ही करने नहीं आ रहे हैं, ना कोई जिरह कर रहा है ना कोई डिफेंड कर रहा है, तो फिर अब जज अकेला बैठ के वहां पे लूडो खेलेगा और क्या कर सकता है, सांप सीढ़ी खेलेगा कोर्ट में बैठ के, वो क्या इसके अलावा वो क्या कर सकता है। कई सारे आपके प्रोमिनेंट एडवोकेट जो थे, देशबंधु हो गए, चितरंजन दास चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू हो गए, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, कई बार इनको राजा जी भी बोला जाता है, बाबू राजेंद्र प्रसाद हो गए, असफ अली हो गए, सबने अपनी जो ल्यूक्रेटिव लीगल प्रैक्टिसेस वगैरह थी वो छोड़ दी। हजारों की तादाद में जो है स्टूडेंट्स ने अपने गवर्नमेंट जॉब्स या फिर आप गवर्नमेंट या फिर सेमी गवर्नमेंट आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो थे वो छोड़ दिए। कई सारे आपके जो हैं इस वक्त में देश, आप कह सकते हैं देसी किस्म के जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स थे वो निकल कर आए, जैसे काशी विद्यापीठ हो गया, बिहार विद्यापीठ हो गया, एएमयू हो गया, इस तरीके के इंस्टीट्यूशंस वगैरह जो हैं देश के कई सारे हिस्सों में सेटअप किए गए ताकि नेशनल एजुकेशन वगैरह जो है इम्पार्ट किया जा सके अलोंग नेशनल लाइन्स। इसी तरीके से बहुत बड़े लेवल पर देश भर में जो है अलग अलग तरीकों से लोगों ने अपना अलग अलग विरोध प्रदर्शन दिखाया। एक बहुत स्ट्रांग मूवमेंट आपको आंध्र में देखने के लिए मिलता है, नॉर्थ नॉर्दर्न आंध्र वगैरह में जो आपकी हिल ट्राइब्स वगैरह थी, उन्होंने कोलो आपका जो अंग्रेज़ों के फॉरेस्ट लॉज वगैरह थे उनको मानने से मना कर दिया। अंग्रेज़ों ने जो आपके रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे कि भाई आप जंगल के कुछ पर्टिकुलर इलाके हैं जो रिजर्व फॉरेस्ट में आते हैं उसमें आप एंट्री नहीं कर सकते, उन्होंने बोला हमें नहीं मानना, अब आप तुम्हारी बात है, तुम्हारे लॉस तुम्हें मुबारक हो, हमारा देश है, हमारा जंगल है, हम तो जाएंगे। तो इस तरीके से इन लोगों ने उन लॉस को मानना मना, से मना कर दिया। अवध के इलाके में जो आपके किसान थे उन्होंने टैक्सेस पे, पे करने से मना कर दिए। कुमाऊं रीजन जो पड़ता है आपका जो उत्तराखंड के इलाके में आता है, वहाँ पे आपके जो मजदूर थे और जो बाकी लोग थे उन्होंने अंग्रेज अफसरों का सामान उठाने से मना कर दिया। तो ये सारी चीज़ें जो हो रही थी इससे समझ में आता है कि वेव बहुत स्ट्रांग थी। असम के इलाकों में चले जाएं तो चाय के बागान तब भी वहां पे चला करते थे, टी प्लांटेशन में आपके जो मजदूर हैं वो सबके सब स्ट्राइक पर चले गए। इसी तरीके से बंगाल में मिदनापुर करके एक जगह पड़ती है, वहां पे लोगों ने जो है यूनियन बोर्ड को आपके टैक्सेस पे करने से मना कर दिया। ये सारी की सारी चीजें जो है कर कर लोगों ने अपने अंदर भरा हुआ गुस्सा, अपने अंदर भरा हुआ रिसेंटमेंट जो है शो किया। अब गांधी जी ने ये जो मूवमेंट था इसको खिलाफत मूवमेंट के साथ में जो है इसलिए जोड़ दिया ताकि खिलाफत मूवमेंट बेसिकली जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसका मूवमेंट था और उसका इंडिया में हो रही घटनाओं से ऐसा कोई लेना देना नहीं था। टर्की जिसने world war two, world war one में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और हार गया था, वो टर्की या फिर वो तुर्की, उसका जो आपका जो सब हेड होता है जिसका नाम खलीफा था, उसको मुस्लिम्स का या दुनिया भर में मुसलमानों का स्पिरिचुअल लीडर भी माना जाता था along with along while being a political leader. तो इंडिया में जो मुस्लिम्स थे वो इस बात का विरोध कर रहे थे कि अब क्योंकि तुर्की हार गया है तो उसके खिलाफ अब अंग्रेज जो भी चीज़ें या जो भी शर्तें करेंगे तो ऐसी शर्तें ना लगाएं जो उसके लिए बहुत ज़्यादा आ, एक तो आ, आ, आप इस तरह से कह सकते हैं अपमानजनक हो, प्लस उसके पास में कम से कम जो आपके मुसलमानों के लिए जो पवित्र इलाके हैं या जो आपकी जो धर्म स्थल है या जो मजहबी स्थल है उन पर्टिकुलर का कंट्रोल खलीफा के हाथ में होना चाहिए। इस तरीके की डिमांड्स वगैरह को लेकर खिलाफत मूवमेंट पूरा चल रहा था। इसका ऐसा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से लेना देना नहीं था, मगर गांधी जी ने इस मूवमेंट को खिलाफत मूवमेंट के साथ में इसलिए जोड़ा ताकि आपकी जो दो मेजर रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं, जो लार्जेस्ट मेजॉरिटी है और जो सेकंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी है, वो दोनों एक दू, एक दूसरे के साथ में आ सकें, ज़्यादा करीब आ सकें और कंबाइंड तौर पर जो है वो अंग्रेज़ों का विरोध कर सकें। आ, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि खलीफा का जो रिमूवल हुआ था इंडियन मुस्लिम्स उस बात से काफ़ी ज़्यादा चढ़े हुए थे, और ये बात तो खैर दुनिया भर के मुसलमानों पर लागू होती है क्योंकि खलीफा लगभग सबका जो है आपका स्पिरिचुअल हेड माना जाता था, इसलिए उन्होंने भी काफ़ी बड़े लेवल पर इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। और इसके चलते जो है कहीं ना कहीं गांधी जी को लगा कि नेशनल मूवमेंट का जो आपका बेस है वो ज़्यादा बड़े तौर पे वाइड हो जाएगा और मुस्लिम कम्युनिटी भी जो है डोमिनेंट रूप से नेशनल मूवमेंट के साथ में जुड़ेगी और कहीं ना कहीं इसके चलते अंग्रेज़ों के ऊपर ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, ज़्यादा उनके ऊपर कह सकते हैं कि स्ट्रेस आएगा और अल्टीमेटली उनको फिर वो एक्शंस वगैरह लेना पड़ेंगे जिनको लेने के लिए वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के तहत अंग्रेज़ों को बाध्य करना चाहते थे। तो ये सारे के सारे रीजंस वगैरह के चलते, ये सारे के सारे रीजंस के के चलते गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट को जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ में जोड़ा था। तो मेन कॉजेज एंड कॉन्ट्रीब्यूशन हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समझा दिए और क्यों इसको गांधी जी ने आपका खिलाफत के साथ में जोड़ा था वो हम लोगों ने एक्सप्लेन कर दिया।
इसी के साथ में क्वेश्चन नंबर 29 भी खत्म हो गया और अब हम लोग सेक्शन सी के सबसे का जो थर्ड क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 30, उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसमें क्या। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, इसमें पूछा गया assess the significance of salt march in India's freedom struggle, how did the British government react to it. अब हमको यहाँ पर आपका जो अंग्रेज़ों के खिलाफ जो सॉल्ट मार्च पूरा का पूरा किया गया था फ्रीडम स्ट्रगल में गांधी जी के द्वारा, जिसको कई बार हम लोग हिंदी में दांडी यात्रा भी बोलते हैं, इसका क्या सिग्निफिकेंस था उसको हम लोगों को एसेस करना है, उसके बारे में बातचीत करनी है, उस पर कमेंट करना है, उसका एनालिसिस करना है, जैसे आप बोलना चाहें। उसके बाद में फिर हमको ये बताना है कि गांधी जी ने British government, how did the British government react to it, यानी कि गांधी जी का जो पूरा कदम उठाया गया था इसके खिलाफ फिर अंग्रेज़ों ने जो है किस तरीके से रिएक्ट किया, अब हमको ये बात जो है डिस्कस करनी है। तो दो बातें आ जाती हैं, पहले तो हमको सॉल्ट मार्च या पूरा का पूरा जो दांडी यात्रा हुई थी फ्रीडम स्ट्रगल पर उसका क्या प्रभाव पड़ा या उसका क्या सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंस, एक तो उसको डिस्कस करना है। दूसरी चीज़, अंग्रेज़ों ने या फिर अंग्रेज़ हुकूमत ने इस पूरी की पूरी जो आपकी दांडी यात्रा थी जैसे जैसे ही आगे बढ़ी और इसका रेलेवेंस बढ़ता चला गया, जिस तरीके से इसका कवरेज बढ़ता चला गया और जिस तरीके से इंटरनेशनल मीडिया में इसके बारे में चर्चा होना शुरू हुई, छपना शुरू हुआ, उन सब चीज़ों को देखते हुए अंग्रेज़ सरकार ने, अंग्रेज़ हुकूमत ने इसके अगेंस्ट में किस तरीके से रिएक्ट किया, उस पर हम लोगों को बातचीत करनी है। तो सवाल का जवाब हम लोग इस तरह से देंगे या फिर शुरुआत इस तरह से करेंगे, the choice of salt as a symbol of protest against the colonial rule was remarkable indicative of the of Gandhi ji tactical wisdom which were as follows. यानी कि सिर्फ नमक, आप जो नमक का कानून है इसके खिलाफ आप विरोध करेंगे या फिर यूँ बोलें कि नमक को जो है आप विरोध का एक सिंबल बनाएँगे या नमक को जो है आपने चूज किया विरोध वगैरह के प्रदर्शन की शुरुआत के लिए, ये एक बात बताता है कि गांधी जी की राजनीतिक समझ कितनी ज़्यादा थी या, या गांधी जी को राजनीतिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अच्छी खासी टैक्टिकल विजडम थी। ये पॉइंट इसलिए प्रूव होता है क्योंकि सॉल्ट लॉ एक ऐसा कानून है जो समाज के हर तबके को हिट करता था, चाहे आप सोने की थाली में खाना खाते हो, चाहे आपके हाथ में किसी तरीके से बस एक वक्त का खाना आता हो, डजेंट मैटर आप समाज के किस तबके से बिलोंग करते हैं, आपके खाने में नमक तो पड़ेगा ही पड़ेगा, उसके बिना तो खाना हिंदुस्तान में बनता नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, हम अंग्रेज़ नहीं हैं कि हम आ, दो गाजर उबाल के उसमें हल्का सा नमक जो आ, नाम मात्र का भी ना हो डाल के खा लें, उस तरीके का खाना हम हिंदुस्तान में कम से कम हम लोग नहीं खा सकते। तो नमक एक ऐसी चीज़ है जो हमारे खाने में पड़ता ही पड़ता, उसके बिना हमारा खाना नहीं बन सकता। एंड चाहे फिर वही बात कि आप अंबानी हो या अडानी हो या कोई और हो या फिर आप एकदम निचले तबके का एक सामान्य आदमी हो, अगर नमक कानून बनाया गया है तो वो आपको अफेक्ट करेगा। तो सॉल्ट लॉ एक ऐसा कानून था जो किसी को भी पसंद नहीं था। It was one of the most widely disliked laws in the British India. ये अंग्रेज अंग्रेज़ों के टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा नापसंद किया जाने वाला कानून था। इसके तहत में अंग्रेज़ों के पास में या फिर यूँ बोलें कि सरकार के पास में, ब्रिटिश हुकूमत के पास में एक मोनोपोली थी का आपका on the manufacture and the sale of the salt, यानी कि नमक बनाने को लेकर और उसको सेल करने को लेकर जो पूरी प्रक्रिया थी उसके ऊपर इन लोगों की एक अच्छी खासी मोनोपोली बनी हुई थी।
अब कॉमन फोक जो होते हैं, जो थे, यानी कि जो जनसामान्य लोग थे, वो नमक कानून को बहुत ज़्यादा नापसंद किया करते थे। इसकी वजह ये थी कि खाने का एक इंसेपरेबल पार्ट हिंदुस्तान में नमक है और अभी से नहीं है सदियों से, और जब तक हिंदुस्तान रहेगा ये भी रहने वाला है। आ, तो हिंदुस्तान में खाना नमक के बिना बन नहीं सकता। But at the same time जो सामा जो सामान्य लोग आपके तटवर्ती इलाकों में रहते हैं, जो आपके एकदम कोस्टल रीजन्स में रहते हैं जहाँ में नमक बनाया जा सकता है, उन इलाकों तक में जो है जो जो, जो, जो आपका जाके अगर कुछ नहीं करें, नेचुरली बना हुआ सॉल्ट भी अगर उठा के ले आएँ, उनका काम अगर चल सकता, अंग्रेज अंग्रेज़ों के द्वारा बनाया गया ये कानून उनको वो भी करने से रोकता था। तो वो पूरी तरीके से आपका डोमेस्टिक यूज यूज़ के लिए, पर्सनल कंजम्पशन के लिए भी जो है नमक वगैरह का इस्तेमाल, नमक वगैरह नहीं बना सकते थे, इसके लिए उनको प्रोहिबिट किया गया था। तो और अब इसके नतीजे में होता ये था कि जो आपका नमक था, अब ये अपने हाथों से बना नहीं सकते हैं, तो जो नमक था इसको इनको अंग्रेज़ों का बनाया हुआ नमक खरीदना पड़ता था और ये हाई रेट पे बिकता था, ये अच्छे खासे दाम पर जो है बिका करता था। तो कुल मिलाकर जो स्टेट की मोनोपोली थी कि सरकार के अलावा ना तो कोई नमक बना सकता है और ना इसको बेच सकता है, ये बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर थी और लोग इसको पसंद नहीं करते थे। गाहे बगाहे इसके बारे में बातचीत होती थी और काफ़ी इसका विरोध प्रदर्शन वगैरह भी इसको लेकर काफ़ी कई बार हो चुका था। इसके पहले भी लोगों ने इसके खिलाफ काफ़ी ज़्यादा जो है कहीं ना कहीं मुखर होकर पहले भी आवाज़ उठाई थी, हालांकि मूवमेंट वगैरह वो बनकर तैयार नहीं हो पाया था। तो गांधी जी ने फिर अब ये सोचा कि अगर इतना ये इंपॉर्टेंट है, एक एक ऐसा एक सिंबल है, एक ऐसा एलिमेंट है जो cutting across all the sections of the society plus all the religions of the of India, ये सबको एक दूसरे के साथ जोड़ेगा और सब जो है इसके साथ में महसूस कर सकते हैं अपना जुड़ाव। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए अपना टारगेट उन्होंने उसको बनाया और एक बड़े लेवल पर जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ आप कह सकते हैं कि डिसकंटेंट या फिर जो गुस्सा था लोगों में उसको मोबिलाइज कर सकने के विजन के साथ में उन्होंने नमक कानून वगैरह जो है इसके खिलाफ में अपना मोर्चा खोल दिया। तो यहाँ से उन्होंने सॉल्ट लॉ को एक टारगेट बनाया, क्योंकि उनका समझ में आ गया था यहाँ से कि सॉल्ट लॉ को टारगेट बनाने से हर आदमी जो है इसके साथ में एक जुड़ाव महसूस कर सकता है और इसके चलते नेशनल मूवमेंट में मैक्सिमम पार्टिसिपेशन जो है आपको मासेस के द्वारा देखने के लिए मिलेगा। और यही चीज़ हुई भी अल्टीमेटली बाद में। गांधी गांधी जी ने इस पूरे के पूरे मूवमेंट को में जिस तरीके से फिर नमक कानून को आगे लेकर चले और सॉल्ट मार्च जिस तरीके से आगे बढ़ा, इंटरनेशनल मीडिया ने इसको कवर किया, लोग धीरे धीरे इसके साथ में हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स की संख्या में जुड़ते चले गए। जिस जिस जगह पर गांधी जी गए उनको लगातार सपोर्ट मिलता चला गया और देश भर में एक अच्छा खासा माहौल बनकर तैयार हो गया। अल्टीमेटली जब आपका ये पूरा का पूरा सॉल्ट मार्च खत्म हुआ था और उसके बाद में फिर जिस तरीके से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चालू हुआ और उसमें लोगों ने फिर जिस तरीके से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, तो इन सब चीज़ों के चलते ये पूरा का पूरा मूवमेंट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें जोड़ने के लिए एक पॉइंट आप और ऐड कर सकते हो कि ये पूरा का पूरा जो मूवमेंट था, ये वाला मूवमेंट इंटरनेशनल प्रेस ने इंटरनेशनल प्रेस ने या मीडिया ने इस मूवमेंट को बहुत वाइडली कवर किया था और इसके चलते पहली बार जो इंडियन नेशनल मूवमेंट था वो इंटरनेशनल स्फीयर में या इंटरनेशनल अरीना में जो है लोगों के सामने निकल कर आया था। और गांधी जी एक मास लीडर के तौर पर दुनिया भर में पहचाने गए थे। इसके पहले तो हिंदुस्तान में जाने जा रहे थे, मगर इसके बाद में फिर एक तो गांधी जी का जो है इंटरनेशनल लेवल पर फेम हुआ था और दूसरा दुनिया को हमारे मूवमेंट के बारे में पता चला था। तो दो तीन पॉइंट आप इसमें और और ऐड कर सकते हो कि इसके चलते दो तीन बातें हुई थी। इंटरनेशनल प्रेस ने इसको काफ़ी वाइडली डिस्कस किया था, इसके बारे में काफ़ी जो है विस्तृत रूप से लिखा था। तो पहली बार मसला जो है इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट का इंटरनेशनल प्रेस में उछला। वर्ल्ड जो है, दुनिया जो है, तो दूसरी चीज़ ये हुई कि दुनिया को हमारा जो पूरा का पूरा स्ट्रगल चल रहा था फ्रीडम के बारे में उसका पता चला। और तीसरी चीज़, गांधी जी को एक इंटरनेशनल लेवल पर रिकॉग्निशन जो है हमारे देश के लीडर के तौर पे मिला। आज जो गांधी जी को इतना ज़्यादा जाना जाता है शांति के एक मसीहा के रूप में या फिर आपके पीस के एम्बेसडर के रूप में, ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में जाना जाता है, उसकी एक बहुत बड़ी वजह इस पूरे मूवमेंट में जो सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था और ये सारी चीज़ें हुई थी, इसके बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वगैरह, उसमें गांधी जी को जिस तरीके से कवर किया गया था, उसमें गांधी जी को जिस तरीके से प्रेस किया गया था, जिस तरीके से प्रेस ने जो उनके बारे में लिखा था, वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो इस तरीके से सवाल का एक अच्छा जवाब जो है बनकर तैयार हो जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जो है हमारा सेक्शन सी खत्म हो जाता है। तो जो हमारी स्ट्रेटजी थी कि सबसे पहले हम लोगों ने सेक्शन ए करना है, उसके बाद में फिर हम लोगों ने सेक्शन ई करना है, और इसमें आपके 21 नंबर इसके, 5 नंबर इसके, कुल मिलाकर ये 26 नंबर जो है सिक्योर कर लेने हैं वो। और उसके बाद में फिर सेक्शन सी की तरफ में आके अपनी तरफ से अपना पूरा बेस्ट एफर्ट जो है 40, 45, 50 मिनट्स में देना है। और चौबीस मार्क का जो ये सेक्शन बनता है, तीन क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें से मैक्सिमम जो है हमको यहाँ पे निकालना है। तो 24 मार्क्स का ये सेक्शन है और इसमें से मैक्सिमम 21-22 नंबर तक जो है हम लोग यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं। ये करने के बाद में उसके अब हमारे पास में तीन दो ऑप्शंस बनते हैं। अब या तो हम लोग सेक्शन बी कंटिन्यू कर सकते हैं और जो हम लोग अभी आंसर राइटिंग कर रहे थे उसी चीज़ को आगे बढ़ा सकते हैं, या फिर हम लोग सेक्शन नंबर डी की तरफ जा सकते हैं और आपका सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। अगर आप सेक्शन बी करके सेक्शन डी पर जाना चाहते हैं तो भी ठीक है, अगर आप सेक्शन डी कर कर सेक्शन बी पर आना चाहते हैं तो भी ठीक है। मैं पर्सनली पहले सेक्शन डी करना पसंद करता हूं, तो इसके बाद में अब मैं सेक्शन डी जो है उसको उठाऊंगा। सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह आप हम लोग डिस्कस करेंगे एंड सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह करने के बाद में फिर हम लोग सेक्शन बी की तरफ में बढ़ेंगे। तो इसके बाद में सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस की तरफ अब हम लोग बढ़ते हैं एंड सेक्शन डी को हम लोग शुरू करते हैं। चलें देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें। तो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं इसे। Read the following source carefully and answer the questions that follows. यानी कि पहले हमको ये सोर्स या फिर ये पैराग्राफ ढंग से और इत्मीनान से पढ़ना है और उसके बाद फिर इसके ऊपर जो भी सवाल वगैरह हमसे पूछे जाएंगे उसका जवाब हम लोग देंगे। तो सोर्स की जो हेडिंग है वो है वाई द सॉल्ट सत्याग्रह। अब आपको ये बताना है कि सॉल्ट सत्याग्रह क्यों, वाई द सॉल्ट सत्याग्रह मतलब ये हेडिंग बनाई है कि सॉल्ट सत्याग्रह क्यों किया गया था, और उसके बाद में फिर उसमें बताया गया है कि सॉल्ट सत्याग्रह को लेकर गांधी जी के क्या विचार थे, क्या थॉट प्रोसेस था, वो पहले अब हम लोग देखते हैं। Why was salt the symbol of protest? This is what Mahatma Gandhi wrote. मतलब एक सवाल पूछा गया है कि आखिर जो नमक है उसको पूरे के पूरे विरोध का एक सिंबल या फिर एक प्रतीक चिन्ह क्यों क्यों बनाया गया था, ये सवाल उठाया गया। फिर उसका जवाब देते हैं कि इस पर्टिकुलर सवाल के रिस्पेक्ट में या परिप्रेक्ष्य में महात्मा गांधी ने क्या लिखा था वो देखते हैं। The volume of information being gained daily shows how wickedly the salt tax has been designed. In order to prevent the use of the salt that has uh, that has not paid the tax, which is at, at a times even 14 times its value, the government destroys the salt it cannot sell profitably. मतलब ये कि दुनिया अलग अलग जगहों से आपको जो खबरें मिलती हैं उससे अपने को ये पता चलता है कि कितना ज़्यादा शातिरता के साथ में और कितना ज़्यादा आप कह सकते हैं अमानवीयता के साथ में, या कितना ज़्यादा आप इसको कह सकते हैं कि बुरे इंटेंशंस के साथ में जो है नमक कानून या फिर सॉल्ट टैक्स जो है उसको डिज़ाइन किया गया था। लोग नमक का इस्तेमाल ना कर सकें या फिर उस नमक का इस्तेमाल जिसके ऊपर उन्होंने टैक्स पे नहीं किया है उसका इस्तेमाल ना कर सकें, इस चीज़ को इंश्योर कराने के लिए सरकार आ, और ये जो कानून, ये जो टैक्स है ये आपकी मूल कीमत से चौदह गुना गुना ज़्यादा, ये बात भी जो है मेंशन करी है। मतलब ये कि वो नमक जिसके ऊपर लोगों ने टैक्स नहीं पे किया है, सॉल्ट टैक्स नहीं पे किया है, और ये टैक्स भी नॉर्मल ऐसा वैसा नहीं है, लगभग उसकी मेन कीमत या मूल कीमत से चौदह गुना ज़्यादा है, इसका इस्तेमाल लोग ना कर पाएँ बिना टैक्स दिए, या फिर अगर टैक्स नहीं दिया है तो इसका इस्तेमाल ना कर पाएँ, उसके लिए सरकार ये तक इंश्योर करवाती है कि वो सारा का सारा नमक जिसको सरकार बेच नहीं पाई है प्रॉफिट पर उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, बट किसी के हाथों में पहुंचने नहीं दिया जाए। Thus it, uh, uh, thus it taxes the nation's vital necessity. It prevents the public from manufacturing it and destroys what nature manufactures without effort. इस पर गांधी जी बोलते हैं कि ये कर कर ये लोग तीन चीज़ें कर रहे हैं। एक तो ये कि इस देश में एक ऐसी चीज़ जिसके बिना हमारा काम नहीं चल सकता, जो हमारी वाइटल नेसेसिटी है, या हमारा खाना जो नमक के बिना नहीं बन सकता, एक तो उसके ऊपर टैक्स लगाते हैं।
दूसरा ये कि अगर कोई उसको खुद बना सकता है अपनी ज़रूरत के हिसाब से तो उसको बनाने से रोकते हैं। और तीसरी चीज़ ये कि जो नेचर में अपने आप मौजूद है, नेचर ने जो बनाकर दिया है और नेचर जो आपको जो है कंटिन्यूसली जो है लगातार सप्लाई कर रही है, ये उसको रोकते हैं या उसको मैं उसको जो है इस्तेमाल करने से रोकते हैं। नेचर जो बिना किसी ह्यूमन एफर्ट के जो है जो चीज़ हमको प्रोवाइड कर रही है, ये बेसिकली उससे जो है प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, मुनाफा कमाना चाहते हैं। आगे, No adjective is strong enough for characterizing this wicked dog in the manager policy. From various sources I hear tales of such wanton destruction of nation's property in all parts of India. तो आप किसी भी तरीके से कोई भी एडजेक्टिव, कोई भी संज्ञा, कोई भी सर्वनाम देकर अंग्रेज़ों की जो ये पॉलिसी है इसको आप सही नहीं ठहरा सकते। अलग अलग जगहों से जो मुझे खबरें मिलती हैं, नमक जो बर्बाद किया जा रहा है, जिसको ये लोग नष्ट कर देते हैं, उससे समझ में आ रहा है कि नेशन की प्रॉपर्टी कितने बड़े लेवल पर देश भर के अलग अलग हिस्सों में डिस्ट्रॉय की जा रही है। Mounds if not tons of salts are said to be destroyed on the Konkan coast. The same tales come from Dandi. यानी कि बहुत बड़े लेवल पर जो आपके नमक के छोटे छोटे टीले बने हुए हैं उनको मोन्ड्स बोला जाता है। अगर टनों के हिसाब से नहीं तो कम से कम ये जो नमक के जो बड़े बड़े टीले बने हुए हैं, मोन्ड्स बने हुए हैं, इनको जो है रेगुलर बेसिस पर डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। साथ ही साथ, और ये खबर आपकी कोंकण का जो पूरा का पूरा कोस्ट है उस इलाके से आपको सुनने को मिलती है। यही खबर आपको दांडी के इलाकों से भी सुनने को मिल रही है। Wherever there is likelihood of natural salt being taken away by the people living in the neighborhood of such areas for their personal use, salt officers are, post, are posted for the sole purpose of carrying on destruction. तो अगर कोई ऐसे इलाके हैं जहां पर ये नमक जो है नेचुरली बनता है और लोग जो हैं जाकर कम से कम अपने इस्तेमाल के लिए वहां से जाकर उसको जो है लेकर आ सकते हैं, यानी कि वो लोग जो ऐसे इलाकों के आसपास में रहते हैं और जहाँ पे नमक बनता है नेचुरली उसके आसपास लोकली रहने वाले लोग अगर अपने इस्तेमाल के लिए नमक उठाकर ला सकते हैं तो वहाँ पे सरकार ने सॉल्ट ऑफिसर्स को लगा रखा है। उनका ऑब्जेक्टिव ही यही है कि आप जितना भी नमक वगैरह हो उसको डिस्ट्रॉय कर दीजिएगा, मगर किसी को फ्री में लेकर मत जाने दीजिएगा, भले ही वो आपका तट पे जो नेचुरल आपका बना हुआ नमक है जिसमें पचास तरीके की इंप्योरिटीज भी शामिल हैं, उसको भी अगर लेकर जा रहा हो तो भी उसको लेकर मत जाने देना, उसको डिस्ट्रॉय कर देना। Thus valuable national property is destroyed at national expense and salt taken out of the mouth of the people. तो दो चीजें उस पर गांधी जी ने बोली हैं कि दो चीजें यहाँ पर हो रही हैं। एक तो हमारा जो वैल्यूएबल नेचुरल प्रॉपर्टी है हमें इस्तेमाल नहीं किया करने दिया जा रहा, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए भी हमारे पैसे का इस्तेमाल हो रहा है, और लोगों के मुंह से जो है आप नमक छीन रहे हो या फिर उनके मुंह में का जो है स्वाद आप जो है खराब कर रहे हो। The salt monopoly is thus a four fold curse, it deprives the people of valuable easy village industry. तो इससे इसके बेसिस पे हम लोग ये कह सकते हैं कि जो ये नमक कानून है या फिर जो नमक बनाने के ऊपर जो अंग्रेज़ों का पूरा का पूरा एक मोनोपोली है, ये चार आ, चार फोल्ड का फोल्ड का कर्स है या फिर ये एक ऐसा श्राप है जिसके चार आयाम बनते हैं। पहला ये कि लोगों के पास में अगर एक वैल्यूएबल इजी विलेज इंडस्ट्री है, यानी कि गांव में अगर वे एक छोटा मोटा इस तरीके का कोई कुटीर उद्योग चला सकते हैं नमक वगैरह बनाने का, तो वो नहीं करने दिया जाता। That is involves wanton destruction of property that nature produces in abundance, यानी कि जो आपका प्रकृति बड़ी मात्रा में प्रोड्यूस कर रही है लोग उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। पहला, the destruction itself means more national expenditure. अब ये जो है, आ, एक तो ये, और दूसरा ये हो गया कि ये जो है आपका आपका नेचर की प्रॉपर्टी वगैरह डिस्ट्रॉय करना है। तीसरा ये कि इस डिस्ट्रक्शन को करने के लिए भी जो है आपको और ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है, लोगों को लगाना पड़ता है, तो उसका डिस्ट्रॉय करने में भी आप नेशनल एक्सपेंडिचर जो है उसको ख़राब करते हैं। चौथा, and fourthly, to crown this folly an unheard of tax of more than thousand percent is extracted from starving people. और इसके अलावा अब इस पूरी मोनोपोली में लगभग लगभग मूल आपकी जो भी कीमत है उससे हजार गुना ज़्यादा जो है टैक्स वगैरह इसके ऊपर वसूला जाता है। This tax has remained so long because of the apathy of the general public. Now that it is sufficiently roused, the tax has to go. अब काफी लंबे वक्त तक क्योंकि जनता ने इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, इसलिए टैक्स जो है बहुत लंबे वक्त तक जो है अस्तित्व में रहा, मगर अब क्योंकि लोग जो है जाग चुके हैं इसलिए इस टैक्स को अब जाना पड़ेगा और अब इसको जो है आप लागू नहीं करवा सकते। This tax has to go. How soon it will be abolished upon depends upon the strength of the people. अब ये कितना जल्दी खत्म होगा ये डिपेंड इस बात के ऊपर करता है कि लोग जो है कितना स्ट्रेंथ के साथ में, कितना रिजोल्यूशन के साथ में इसके खिलाफ में विरोध करते हैं। तो ये जो है आपका पूरा का पूरा पैराग्राफ बनकर तैयार होता है। ये पूरा पैराग्राफ अब हम लोगों ने पढ़ लिया, अब इसके ऊपर जो सवाल वगैरह बनते हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो क्वेश्चंस वगैरह हैं देख लेते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन इस पैराग्राफ के ऊपर पूछा गया है वो है, Why was salt monopoly introduced by the British considered as a curse by the Indians? यानी कि अंग्रेज़ों ने जो ये नमक कानून की पूरी मोनोपोली इंट्रोड्यूस की थी कि उनके बिना कोई और नमक ना तो बना सकता है ना बेच सकता है, इसको हिंदुस्तानियों के द्वारा एक श्राप क्यों माना जाता था या फिर इसको एक कर्ज क्यों कंसिडर किया जाता था, ये हमको डिस्कस करना है। तो इसका जवाब हम लोग इस तरह से देंगे कि भाई सॉल्ट मोनोपोली जो है वो फोर फोल्ड कर्ज है, जो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस ये जो बात करी थी, जो गांधी जी ने अपने शब्दों में इसको जो है फोर फोल्ड कर्ज लिखा है, गांधी जी ने इसको जो है आपका फोर फोल्ड कर्ज लिखा है और उसके बाद में उसके वो चार पॉइंट समझाए हैं। एग्जैक्टली इसी चीज़ को हमको उतार देना है, बस वो यहाँ पे करेंगे कि सॉल्ट मोनोपोली जो है एक फोर फोल्ड कर्ज है, एक हेडिंग बना दी। अब किस तरह से है, पहला तो ये कि गवर्नमेंट उस सारे कानून उस नमक को बेच देती है जिसको वो प्रॉफिटेबली बेच नहीं सकती। तो पहली चीज़ गवर्नमेंट जो है वो सारा नमक बेच देती है जिसको प्रॉफिटेबली बेचा नहीं जा सकता, ये पहला कर्ज हो गया। दूसरा, law prevents manufacturing of salt and destroys what nature manufactures without effort. इस कानून के तहत बेसिकली आप उस रिसोर्स को या उस चीज़ को जो है डिस्ट्रॉय कर रहे हो जिसको नेचर मैन्युफैक्चर करता है बिना किसी एफर्ट के। अब ऐसा तो है नहीं कि आपने उस चीज़ को अपने हाथ से बहुत मेहनत करके बनाया था और बिकी नहीं तो आपने जो है बर्बाद कर दिया और आप बेसिकली उस तरह से बिहेव बिहेव कर रहे हो कि अगर मेरा नहीं तो फिर किसी का नहीं होगा। ये तो आपका प्रकृति में खुद बनता है बड़ी मात्रा में और उसको जो है बेसिकली मोनोपोली लग, मोनोपोली लगाकर आप जो है उस पर हाई टैक्स वगैरह कमाने की कोशिश कर रहे हो।
आप मैन्युफैक्चरिंग जो है रोक कर जो डिस्ट्रॉय कर रहे हो वो आपका बनाया हुआ नहीं है, वो नेचर का बनाया हुआ है जिसमें आपका कोई एफर्ट नहीं लगा। तीसरा ये कि सॉल्ट ऑफिसर्स लोकल आदमी जो है वहाँ का रहने वाला, उसको भी अपनी ज़रूरत का अगर नमक नहीं बनाने दे रहे तो ये अपने आप में जो है बहुत बढ़िया बड़ा एक अन्याय है। और उनके हाथों में ना पहुँच जाए नमक उस जिसके ऊपर उन्होंने टैक्स ना पे किया हो, और इसके लिए उसको वो खुद डिस्ट्रॉय करने में अपनी टाइम, एनर्जी और रिसोर्सेज खर्च कर रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ा, एक बहुत मतलब कह सकते हैं नेचुरल आपका आ, सरकारी पैसे की बर्बादी है जो इस जनता की जेब से ही जा रहा है, आपकी जनता के एक्सचेकर से ही जा रहा है। लास्ट चीज़ ये कि कहीं ना कहीं इसके चलते लोगों के हाथ से एक बहुत वैल्यूएबल विलेज इंडस्ट्री जो है वो निकल जा रही है, वो उसको डिप्राइव कर रहा है एक छोटा मोटा कुटीर उद्योग जिससे जो जनता थोड़ा बहुत पैसा कमा सकती है, उससे भी जो है आप उनको रोक रहे हो। इन सारी बातों के चल, चलते सॉल्ट मोनोपोली जो अंग्रेजों ने इंट्रोड्यूस करी थी वो हिंदुस्तानियों के लिए कर्ज बन गई थी या फिर एक फोर फोल्ड कर्ज के रूप में निकल कर आई थी। इस तरह से इसका जवाब जो है अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। अगला question, how did Gandhi ji illustrate his tactical wisdom with regard to salt monopoly. अब यहां पर हमको ये बताना है कि गांधी जी ने किस तरीके से जो है अपनी टैक्टिकल विजडम का परिचय दिया था सॉल्ट मोनोपोली के रिस्पेक्ट में। मतलब ये कि नमक को एक सिंबल बनाकर विरोध का जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया था, इससे गांधी जी की जो एक राजनीतिक समझ है, जो एक पर्टिकुलर परिस्थिति को समझकर उसके अकॉर्डिंग जो राजनीति करने की जो उनकी समझ है वो हमको कैसे समझ में आती है, वो उसके बारे में हम क्या मतलब जो है हमें क्या अंडरस्टैंडिंग लगती है, हमें कितना अच्छे समझ में आता है कि वो कितना अच्छे से समझता है इस चीज़ को, वो बताना है। तो गांधी जी का कहना यह था कि सॉल्ट लॉ जो है इतने लंबे वक्त से इसलिए मौजूद था क्योंकि लोग जो थे इसको लेकर अनअवेयर थे, उनको समझ ही नहीं आ रहा था कि उनके ऊपर अत्याचार किस तरह से हो रहा है। मगर अब जैसे जैसे लोगों को ये कानून समझ में आया और लोग जब अब सफिशिएंटली अरोज हो गए हैं तो फिर वो कानून को जो है आप तोड़ेंगे और इस कानून को जो है अब जाना होगा, इसको इसको नहीं रोका जा सकता। अब क्योंकि नमक एक ऐसी चीज़ है जो इनएविटेबल है और चाहे आप सोने की थाली में खाना खाते हो या जैसे तैसे मुश्किल से एक वक्त का खाना खाते हो और समाज के किसी भी तबके में आते हो, डजेंट मैटर, मगर आपके खाने में नमक पड़ता ही पड़ता है। तो कहीं ना कहीं अगर इसको लेकर एक मूवमेंट क्रिएट किया गया तो समाज का कोई तबका ऐसा नहीं है जो इसके साथ में अपने आप को जुड़ा हुआ ना पाए और उसके चलते इसमें लार्ज स्केल लेवल पर जो है मासेस का पार्टिसिपेशन आपको देखने को मिलेगा। और जो हुआ भी अल्टीमेटली लोगों ने बहुत बड़े लेवल पर इसमें जो है शामिल हुए और बहुत बड़े लेवल पर जो है इसमें पार्टिसिपेशन किया। नतीजा या इसके नताइज ये हुए कि ये पूरा का पूरा एक मास मूवमेंट बन गया जो नेशनल लेवल पर तो सही, इंटरनेशनल लेवल पर भी कवर हुआ और पहली बार लोगों का ध्यान जो है हिंदुस्तान के नेशनल मूवमेंट और हमारे लीडर्स की तरफ गया। और कहीं ना कहीं इसने एक बहुत बड़ा जो है कह सकते हैं कि आ, एक पेंडोरा का पेंडोरा बॉक्स ओपन कर दिया अंग्रेजों के लिए, जिससे फिर वो अल्टीमेटली निकल नहीं पाए। इसलिए यहाँ से गांधी जी की टैक्टिकल विजडम के बारे में हमको काफ़ी एक अंडरस्टैंडिंग देखने के लिए मिलती है। चलें अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर थर्ड इसमें पूछा गया, explain the significance of Gandhi ji challenge of salt protest. अब हमको गांधी जी का जो ये चैलेंज था सॉल्ट प्रोटेस्ट का अंग्रेजों को, इसके सिग्निफिकेंस को एक्सप्लेन करना है कि ये जो पूरा का पूरा सॉल्ट प्रोटेस्ट किया गया था, अब नमक कानून के विरोध में जो एक पूरा का पूरा प्रोटेस्ट खड़ा किया गया, ये क्यों रेलेवेंट है, क्यों इसका सिग्निफिकेंस है, थोड़ा सा इस पर बातचीत करेंगे। तो इसका जवाब यह है कि Gandhi ji targeted the salt law to easily mobilise a wider discontent against the British rule.
Though the salt law he was trying to connect, uh, through salt law he was trying to connect everyone with national movement. मतलब ये कि गांधी जी ने नमक कानून को टारगेट इसलिए किया क्योंकि वो इसकी मदद से आसानी से अंग्रेजों के प्रति जो एक आपका गुस्सा भरा हुआ था लोगों के मन में, अंग्रेजों के जो रूल के प्रति एक जो गुस्सा भरा हुआ था उसको मोबिलाइज करना चाहते थे। साथ ही साथ उनकी इच्छा ये थी कि नमक कानून के तहत में वो हर व्यक्ति को जो है नेशनल मूवमेंट के साथ में जोड़ सके। वजह, as the salt was a necessity for everyone and salt law caused deep resentment, so people responded very enthusiastically to call of the to, uh, call of march. यानी कि इसकी वजह यह थी कि नमक जो है सबके साथ में जुड़ा हुआ था और सबको जो है पता था कि उनके खिलाफ किस तरीके से अत्याचार हो रहा है। जब बताया गया कि ये चार पांच तरीकों से फोर फोल्ड कर्ज के रूप में जो है आपके ऊपर लागू किया गया है, लादा किया, लादा गया, तो उनके अंदर और रिसेंटमेंट वगैरह बढ़ गया। तो जब गांधी जी ने अल्टीमेटली कॉल दिया मार्च के लिए, जब उन्होंने बोला कि आपको जो है मार्च वगैरह करना है, तो बड़े लेवल पर लोगों ने जो है एंथुसियास्टिकली इसके, आ, इसके जवाब में जो है रिस्पॉन्ड किया और काफ़ी बड़े लेवल पर जो है लोग बाग इससे, इससे जुड़ते चले गए। People participation was overwhelming and at many places parallel marches were undertaken and salt, uh, and salt was made. तो कई जगहों पर जो है लोगों ने बहुत बड़े लेवल पर अनप्रेसिडेंटेड तौर पर जो है पार्टिसिपेशन वगैरह किया था। कई जगहों पर आपका जो है पैरेलल मार्चेस वगैरह भी निकाले गए थे और आ, कहीं ना कहीं आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि जनता ने इसके साथ में बहुत बड़े लेवल पर जो है जुड़ाव अपना महसूस किया था और इन सारी, इन सारी चीज़ों के चलते सॉल्ट मार्च एक बहुत बड़ा मास मूवमेंट बनकर निकल कर आया था। चलें, इस तरीके से सवाल हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, इसमें जो पैराग्राफ या इसमें जो सोर्स हमको पढ़ना है इसकी हेडिंग है tomorrow we shall break the salt law. यानी कि गांधी जी ने जो नमक कानून वगैरह तोड़ा था उसके पहले शायद उन्होंने अपने जो सपोर्टर्स थे उनसे कुछ कहा होगा, उसमें से फिर ये पैराग्राफ वगैरह बनाया गया। On fifth April 1930 Mahatma Gandhi spoke at Dandi, यानी कि डांडी पहुंच गए थे। उसके बाद में 5 अप्रैल 1930 को उन्होंने अपने जो भी फॉलोअर्स थे उनसे ये बात कही। When I left Sabarmati with my companions for this seaside hamlet of Dandi, I was not certain in my mind that we would be allowed to reach this place. मतलब ये कि जब मैंने साबरमती का आश्रम अपने साथियों के साथ में छोड़ा था और दांडी का ये जो छोटा सा गांव है इसकी तरफ अपनी यात्रा शुरू करी थी, तब मैं इस बात को लेकर निश्चित नहीं था कि हमें यहाँ तक पहुँचने भी दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। Even while I was at Sabarmati there was a rumour that I might be arrested. यहाँ की जब तक मैं साबरमती के अपने आश्रम में था तब भी ये अफवाह थी कि भाई मुझे अरेस्ट किया जा सकता है। I had thought that the government might perhaps let my party come as far as, uh, as Dandi, but not me certainly. मैंने सोचा था कि शायद सरकार जो है वो, अ, अगर मुझे नहीं तो कम से कम मेरी पार्टी को तो जो है दांडी तक आने देगी, या फिर इसको इस तरह से पढ़ सकते हैं कि मैंने सोचा था कि सरकार शायद मेरी पार्टी को तो दांडी या फिर मेरी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनको तो दांडी तक आने की, आने की इजाज़त देगी या फिर उनको आने देगी, मगर शायद मुझे आने नहीं देगी। ठीक है जी।
आगे, if someone says that this betrays imperfect faith on my part, I shall not deny the charge. अब अगर कोई ये बोलेगा कि कहीं ना कहीं ये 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 बताता है कि मुझे अपने पे विश्वास नहीं था, तो शायद मैं इस बात को से इनकार इनकार नहीं करूँगा। That I have reached here is in no small measure due to the power of peace and non violence. मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो ये अपने आप में कोई छोटी घटना नहीं है और ये शांति और अहिंसा की ताकत के चलते ही हुआ है। That power is universal universally felt, और इस जो ये जो ताकत है शांति की और अहिंसा की, इसको दुनिया में यूनिवर्सली जो है महसूस किया जाता है। The government may, if it wishes, congratulate itself on acting as it has done, as it could have arrested every one of us. अब अगर सरकार चाहे, अगर उसकी इच्छा है तो वो अपने आप को जो है बधाई दे सकती है जो उसने किया है उसके लिए, क्योंकि अगर वो चाहते तो वो हम में से हर एक व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते थे, बट उन्होंने किया नहीं। In saying that it did not have courage to arrest this army of peace, we praise it. अब ये बोलने में कि शायद उनमें ये शक्ति ही नहीं थी, शायद उनमें ये जो है दम नहीं था या हौसला नहीं था कि वो शांति की इस सेना को अरेस्ट कर सकें, उनमें इतना करेज नहीं था, इस बात के लिए मैं उनकी प्रशंसा करता हूँ। I felt ashamed to arrest such an army. अगर मैं उनकी जगह होता तो मुझे भी इस तरीके की किसी आर्मी को अरेस्ट करने में शर्म आती। He is a civilized man who feels ashamed to do anything with his neighbors, uh, which his neighbors would disapprove. वो व्यक्ति जो है वो सिविलाइज्ड व्यक्ति कहलाता है, सभ्य मनुष्य कहलाता है, जो उस चीज़ को करने में शर्मिंदगी महसूस करे जो उसके पड़ोसी जो है अप्रूव नहीं करते या जिसके बारे में उसके पड़ोसियों का मानना है कि वो नहीं किया जाना चाहिए। The government deserves to be congratulated on not arresting us even if it desisted only from fear of world opinion. सरकार ने भले ही हमको इसलिए अरेस्ट ना किया हो क्योंकि उनको लग रहा था कि अगर हमको अरेस्ट करेंगे तो उनके खिलाफ दुनिया भर में एक गलत ओपिनियन जाएगी या गलत तरीके का संदेश जाएगा, इसी बात के चलते अगर उन्होंने हमें अरेस्ट नहीं किया तो भी ठीक है, मगर फिर भी सरकार को जो है कॉन्ग्रेचुलेट करना बनता है। Tomorrow we shall break the salt law. अब कल जो है हम लोग नमक कानून तोड़ेंगे। Whether the government will tolerate that is a different question. It may not tolerate it, but it deserves congratulations on the patience and forbearance it has displayed in regard to this party. अब कल हम लोग नमक कानून तोड़ेंगे, अब उसके बाद में सरकार ये जो नमक कानून तोड़ने की जो हमारी प्रक्रिया रहेगी इसको टॉलरेट करती है या नहीं करती वो एक अलग प्रश्न है, यानी कि उसके बाद में वो उनको अरेस्ट करते हैं या नहीं करते वो एक अलग सवाल है। अगर वो इसको टॉलरेट करते हैं तो उसके लिए उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस देना चाहिए पेशेंस और उनके उनके पेशेंस के लिए और उनके फोरबियरेंस यानी कि उनके टॉलरेंस के लिए जो इस पार्टी के रिगार्ड में वो लोग डिस्प्ले कर रहे हैं। What if I and all the eminent leaders in Gujarat and in the rest of the country are arrested. मगर अगर इसकी जगह मुझे और इसके अलावा जितने भी आपके गुजरात में और बाकी देश में आपके इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं अगर उन सबको अरेस्ट कर लिया जाता है तो क्या? This movement is based on the faith that when a whole nation is roused and on the march, no leader is necessary. तो ऐसी कंडीशन में मेरा जवाब यह है कि ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट है वो इस बात के ऊपर या इस विश्वास के ऊपर बेस्ड है कि जबकि एक पर्टिकुलर प्रश्न को लेकर, एक पर्टिकुलर समस्या को लेकर एक परिस्थिति या एक मुद्दे को लेकर पूरा का पूरा देश जब एक साथ खड़ा हो गया है या उठ खड़ा हुआ है, उसमें एक अरोजल आ गया, वो रोज अप हो गया है, रोज हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में किसी भी लीडर का होना या ना होना मायने नहीं रखता। उसके बाद में जनता खुद जो है फैसला कर लेगी कि उन्हें आगे क्या करना है। अब ये जो है ये पूरा का पूरा पैराग्राफ एक बार फिर से देख लेते हैं। गांधी जी ने ये बोला कि जब मैंने दांडी के लिए यात्रा शुरू करी थी, तो एक तो ये बात कल जैसे वो नमक कानून तोड़ेंगे और आज शायद दांडी पहुंचे हैं शाम तक या जो भी है, तो उन्होंने अपने समर्थकों से ये सारी की सारी बातें करी। उन्होंने क्या बोला है कि जब मैंने दांडी छोड़ा था तब मेरे दिमाग में ये पक्का नहीं था कि ये लोग हमको जो है अलाउ करेंगे कि नहीं करेंगे, लग रहा था कि अरेस्ट हो जाएंगे, मगर फिर भी इन्होंने जो है हमें हमें आने दिया, तो एक अच्छी बात है। भले ही इन लोगों ने इसलिए अरेस्ट नहीं किया हो क्योंकि इनको लग रहा था कि दुनिया में इनकी ओपिनियन इनके खिलाफ जाएगी, बट फिर भी इन्होंने जो टॉलरेंस शो किया इसके लिए मैं इनकी प्रशंसा करता हूँ। अब कल हम लोग नमक कानून तोड़ेंगे, उसके बाद ये लोग ये टॉलरेंस शो करते हैं या नहीं करते हैं मुझे नहीं पता, जो भी है देखा जाएगा। अगर नहीं करते हैं तो उन, उसके लिए भी इनको साधुवाद और बधाइयाँ देता हूँ मैं अभी से, और अगर कर लेते हैं तो फिर अगला सवाल ये उठता है कि मुझे और अगर उस मेरी सारे जो साथ में लोग आए इनको, और इसके बाद गुजरात में और पूरे देश में अगर एमिनेंट या फिर प्रोमिनेंट जो लीडर्स हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है तो उसके बाद में क्या? तो जवाब यह है, गांधी जी ने आगे दिया है कि अगर जब एक पर्टिकुलर मुद्दे को लेकर पूरा का पूरा देश खड़ा हो गया, उसमें चेतना आ गई है, तो फिर किसी लीडर का होना या ना होना मायने नहीं रखता। ये जो है पूरा का पूरा आपका पैराग्राफ बनता है। अब इसके क्वेश्चंस और इसके आंसर्स हम लोग देख लेते हैं। पहला, Why did Gandhi ji start the Dandi March? Gandhi ji ने आपका जो दांडी का मार्च है उसको शुरू क्यों किया था, अब हमको ये बताना है। इसका जवाब यह है कि गांधी जी ने दांडी का जो मार्च है वो सॉल्ट लॉ तोड़ने के लिए शुरू किया था। पहली चीज, सॉल्ट लॉ जो है उसने अंग्रेजों को एक, एक मोनोपोली दे रखी थी सॉल्ट के मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर। The state monopoly was very unpopular and by breaking a salt law, Gandhi ji hoped to mobilize a wider discontent against British rule. तो मोनोपोली का मतलब क्या होता है कि सिर्फ सरकार जो है वो काम कर सकती है, इसके अलावा कोई और वो काम नहीं कर सकता। तो ये जो सरकार की मोनोपोली थी नमक के बनाने और बेचने के ऊपर, ये इसके चलते वो लोग जैसे अब सामान्य नमक बनाए तो उस पर हज़ार हज़ार गुना जो है ज़्यादा दाम लगा रहे हैं और उस पर बेच रहे हैं। तो इसके चलते ये पूरा का पूरा जो कानून था, ये पूरी की पूरी जो मोनोपोली थी ये काफ़ी ज़्यादा अनपॉपुलर थी। और गांधी जी का ये विश्वास था कि जो नमक कानून है इसको तोड़कर वो एक तरीके से जो अनपॉपुलर ओपिनियन है सरकार के बारे में, जो वाइडर डिसकंटेंट है ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में, इसको मोबिलाइज कर कर कहीं ना कहीं शायद वो ज़्यादा बड़े लेवल पर जो है लोगों को नेशनल मूवमेंट से जोड़ सकेंगे, लोगों को जो है या जनता को जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ सड़कों पर ला सकेंगे। तो ये जो है पहले सवाल का जवाब बनता है। दूसरा, Why was the salt march notable? अब हमको ये बताना है कि जो सॉल्ट मार्च है वो नोटेबल क्यों था, आखिर सॉल्ट मार्च या फिर ये जो दांडी यात्रा की गई थी ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ये आपका क्यों रेलेवेंस रखती है। तो इसका जवाब यह है, it was noticeable because of the first, because for the first time European and American press started following Indian national movement and for the very first time large number of women participated in the movement. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये पूरा का पूरा सॉल्ट मार्च बाकी सारी चीजों के अलावा इसलिए ज्यादा रेलेवेंट है, इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पहली बार यूरोपियंस और अमेरिकन प्रेस ने जो है गांधी, ये गांधी जी को और इंडियन नेशनल मूवमेंट को जो है बहुत सीरियसली लिया था। इस इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में, महात्मा गांधी के बारे में, पूरा इंडिया में जो अंग्रेज कर रहे थे, इन सब चीज़ों के बारे में बहुत बड़े लेवल पर जो है उन्होंने लिखना शुरू किया, बहुत बड़े लेवल पर इस पूरी की पूरी चीज़ को कवरेज दी, जिसके चलते हिंदुस्तान और हिंदुस्तान का जो पूरा नेशनल मूवमेंट है वो दुनिया के सामने बड़े पैमाने पर जो है निकल कर आया था। हिंदुस्तान के नेशनल मूवमेंट के बारे में दुनिया ने ज़्यादा डिटेल में जाना था। दूसरी बात जिसके चलते ये पूरा का पूरा मूवमेंट रेलेवेंट या इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये दांडी यात्रा जब चल रही थी तब भी देश भर में विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए थे और इसके बाद फिर साथ ही साथ कई जगहों पे पैरेलल सॉल्ट मार्चेस भी निकाले गए। इस पूरी प्रक्रिया में और उसके बाद फिर जो पूरा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट खड़ा हुआ उसमें महिलाओं ने बहुत बड़ी संख्या में जो है पार्टिसिपेट किया था और इसके चलते ये पूरा का पूरा मूवमेंट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस या फिर रेलेवेंस गेन कर लेता है। तीसरा, the power of peace and non violence are universally felt. Why did Gandhi ji said so? जो आपकी अहिंसा है और आपका जो शांति है इसकी ताकत को दुनिया भर में महसूस किया जाता है, गांधी जी ने ऐसा क्यों कहा था? इसका जवाब यह है कि गांधी जी का मानना था कि वो दांडी तक इसलिए आ पाए अपने साथी फेलो इंडियंस के साथ में नमक कानून तोड़ने के लिए क्योंकि वो शांति और अहिंसा के रास्ते पर चल रहे थे। अगर वो पीस एंड नॉन वायलेंस के रास्ते पर ना चल रहे होते तो अंग्रेज उनको अरेस्ट कर सकते थे और बाकी सारी चीजें कर सकते थे। अब कोई आदमी अगर कोई हिंसा नहीं कर रहा, वो एक से दूसरी जगह मार्च कर रहा है, लोगों से मिल रहा है, प्यार से बातें कर रहा है, हंसते मुस्कुराते हुए जा रहा है, तो फिर आप उसको किस बात पे अरेस्ट करोगे? वॉक करने के लिए या लोगों से अच्छे से बात करने के लिए? अहिंसा वो कर रहे हैं और वो आपका पीस वगैरह जो है शो कर रहे हैं, शांति के साथ में है, किसी को कोई परेशानी नहीं दे रहे, तो ऐसे व्यक्ति के साथ फिर आप कर क्या सकते हो? कुछ नहीं कर सकते। तो ये एक वजह वजह थी कि गांधी जी जो हैं उनका मानना था कि क्योंकि वो दांडी तक आ पाए हैं और अरेस्ट नहीं हुए हैं और बाकी सारी चीज़ें, इसकी सिर्फ एक ही बहुत बड़ा रीज़न है, वो है पीस एंड नॉन वायलेंस। नहीं तो अगर अंग्रेज सरकार चाहे तो उनको अरेस्ट कर सकती थी, उनके हर एक फेलो फॉलोअर्स को अरेस्ट कर सकती थी और कोई कुछ कर नहीं पाता, ये उनको भी पता था। तो कहीं ना कहीं ये एक इम्पोर्ट ये इस इन सारी चीज़ों के चलते गांधी जी ने ये बोला था कि आपका पीस और नॉन वायलेंस की पावर जो है उसको यूनिवर्सली फील किया जाता है। मगर इतना आ, आ, मगर गा, क्योंकि गांधी जी को और इनको जो है अरेस्ट नहीं किया गया था तो इसलिए उन्होंने इस पर्टिकुलर बात को कहा था। हालांकि उन्होंने ये भी माना था कि अंग्रेज़ों ने सिर्फ पीस और नॉन वायलेंस के चलते ही अरेस्ट नहीं किया है, ये उनको ये भी डर लग रहा था कि अगर इनको अरेस्ट कर लिया गया तो उसके चलते दुनिया में इनकी जो ओपिनियन है ख़राब हो जाएगी। खैर वजह जो भी रही हो, मगर इन सारी चीज़ों में आ, उनके फेवर में जो एक चीज़ जा रही थी वो थी उनका शांति का के पथ पर चलना, नॉन वायलेंस के पथ पर चलना, और इसके चलते कहीं ना कहीं वो एक रेलेवेंस अटेन कर पाए इस पर्टिकुलर चीज़ में, उनको जो है इसका एडवांटेज मिला था। चलें अगला जो है पैराग्राफ, उसकी जो हेडिंग है वो है Ambedkar on separate electorates. Separate electorates के बारे में अंबेडकर के क्या विचार हैं वो, और उसके बाद फिर उसके ऊपर सवाल जवाब। In response to Mahatma Gandhi's opposition to the demand for separate electorate for the depressed classes, Ambedkar wrote. Mahatma Gandhi जब ये सेपरेट इलेक्टोरेट्स वगैरह की घोषणा की गई थी आपका राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद में डिप्रेस क्लासेस के लिए, तो उसके और उसके विरोध में जब महात्मा गांधी थे तो उसके रिस्पॉन्स में अंबेडकर ने एक बात कही थी, Here is a class which is undoubtedly undoubtedly not in a position to sustain itself in the struggle for existence. Here is a class which is undoubtedly not in a position to sustain itself in the struggle for existence. मतलब ये यहाँ पर एक ऐसी क्लास है आपके पास में, एक ऐसी, एक ऐसा समूह है जिसके ऊपर इस बात को लेकर शक नहीं किया जा सकता कि वह इस परिस्थिति में नहीं है कि वो अपने एग्जिस्टेंस की स्ट्रगल को सस्टेन कर पाएँ, वो अपने अस्तित्व की लड़ाई को बचा पाएँ। The religion to which they are tied, instead of providing them an honorable place, bra-, uh, brands them as lepers not fit for ordinary intercourse. वो रिलीजन जिसके साथ में वो बंधे हुए हैं वो उनको एक ऑनरेबल प्लेस देने की जगह उनको, अ, ये बोलता है कि भाई आप ऑर्डिनरी इंटरकोर्स यानी कि सामान्य जिंदगी के लिए फिट नहीं हो। Economically, it is a class entirely dependent on the high caste Hindus for earning its daily bread and no independent way of living open to it. Overall इस पूरी क्लास की बात की जाए तो ये पूरी तरीके से जो हाई कास्ट हिंदूज हैं उनके ऊपर अपनी ब्रेड एंड बटर अर्न करने के लिए डिपेंड करती है और उनके पास में कोई इंडिपेंडेंट तरीका नहीं है इसके अलावा अपनी ज़िंदगी को सस्टेन करने का। Not are always closed by reasons of the social prejudices of Hindus, but there is a definite attempt all through our Hindu society to bolt, uh, every possible door so as not to allow the depressed class an opportunity to rise in the scale of life. अब हालांकि ये भी नहीं है कि सारे के सारे तरीके ही जो हैं वो सोशल प्रेजुडाइसेस के कारण बंद हैं, मगर कहीं ना कहीं समाज जिस तरीके से बन गया उसके चलते डिप्रेस क्लासेस के पास में अपनी ज़िंदगी को ठीक करने और ज़िंदगी में उठने के ज़्यादा मौके या प-, प-, परिस्थितियाँ नहीं हैं। In these circumstances, it would be granted by all fair-minded people that the only path for a community so handicapped to succeed in the struggle for life against organized tyranny, tyranny, some share of political power in order that it may protect itself is a paramount necessity. तो ऐसी परिस्थितियों में इस बात को लगभग हर वो व्यक्ति जो फेयर माइंडेड है, जो इंसाफ की बात करता है, जो बैलेंस के साथ में चलता है, वो इस बात को मानेगा कि इस तरीके की परिस्थितियों में एक ऐसी कम्युनिटी जो इतना ज़्यादा हैंडीकैप्ड है, उसको अगर आप ये चाहते हैं कि वो ज़िंदगी में सक्से-, सक्सीड करे और जो सामाजिक तौर पर एक जो ऑर्गेनाइज्ड टायरनी उसके खिलाफ हो रही है, जो ऑर्गेनाइज तौर पर अत्याचार हो रहा है, इसके खिलाफ वो खड़ी हो सके, इसके लिए ज़रूरी है कि उसको पॉलिटिकल पावर में कुछ शेयर दिया जाए ताकि वो अपने आप को जो है कम से कम प्रोटेक्ट कर सके, उसकी जो पैरामाउंट रिक्वायरमेंट आ जाती है वो उसके प्रोटेक्शन की आ जाती है, कम से कम उतना तो जो है वो कर सके। अब ये जो है आपका पैराग्राफ या फिर आपका सोर्स हो गया। अब इसके ऊपर जो सवाल जवाब है वो हम लोग देख लेते हैं। पहला question, examine the arguments given in favour of separate electorate for depressed classes by Doctor Ambedkar and give your reactions. अब इसमें सेपरेट इलेक्टोरेट्स वगैरह के फेवर में डॉक्टर अंबेडकर ने जो आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं इनको एग्जामिन करना है और उसके बाद में हमको अपने शब्दों में अपना रिएक्शन देना है। तो एक शॉर्ट नोट शॉर्ट ऑफ लिखना है, तो दे-, लिखते हैं। Doctor Ambedkar stated that the religion have Indians of one faith had also to cultivate a, uh, as, uh, cultivate a branded them as lepers. Economically, these classes of people depend on higher caste Hindus and every possible steps are taken to not allow people of these classes to rise in life.
डॉक्टर अंबेडकर का कहना यह है कि ये जो पर्टिकुलर डिप्रेस क्लासेस के लोग हैं, वो रिलीजन जिसके साथ में ये बंधे हुए हैं, कहीं ना कहीं वो इकोनॉमिकली उनको पूरी तरीके से हाई क्लास हिंदूज वगैरह के साथ में जो है बांध देता है और हर तरीके की स्टेप्स वगैरह इस तरीके से ली जाती हैं कि ये अपनी ज़िंदगी में राइज ना कर पाएँ। डॉक्टर अंबेडकर का आर्ग्यूमेंट काफ़ी हद तक जो है इस बारे में सही है। आप जिस तरीके से एक हमारा बिहेवियरल डिस्टॉर्शन हुआ है, लगभग हज़ार पंद्रह सौ या दो हज़ार सालों में जिस तरीके का डिस्टॉर्शन वगैरह हुआ है, काफ़ी सारी आपकी सुपरस्टिशियस बिलीफ्स आ गए, ब्राह्मणिकल डोमिनेंस आ गया, उसके चलते सोसाइटी में काफ़ी सारे इविल्स आ गए और उन्होंने सोसाइटी को करप्ट कर दिया। इन सब चीज़ों का नुकसान जो है डिप्रेस क्लासेस वगैरह के, के ऊपर पड़ा और इस और उनको जो है कालांतर में अनटचेबल्स के तौर पर जो है ट्रीट किया जाने लगा, वो अपने अलग जगहों पर रहने लगे, उनको बहुत सी चीज़ों के ऊपर उनकी प्रोहिबिशंस वगैरह लगा दिए गए और उनको हायर कास्ट इंडियंस वगैरह के साथ में मिक्सअप नहीं करने दिया गया। इन सब चीज़ों को देखकर कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं डॉक्टर अंबेडकर के जो आर्ग्यूमेंट है, आ, ये जो पर्टिकुलर आर्ग्यूमेंट वगैरह है इसमें दम है। आप इनके साथ मतलब यह है कि आप एग्री करें ना करें, मगर आप इनको पूरी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते। दूसरा, describe the position of economically depressed class. अब हमको यहाँ पर इकोनॉमिकली जो डिप्रेस्ड क्लास है उसकी पोजीशन को डिस्क्राइब करना है, तो इसका जवाब इस तरह से देंगे कि these classes depend on high caste Hindus for earning and independent way of living is not available to them. These people were suppressed if they try to enter uh, some different professions, so it can be said that the depressed classes were not provided opportunity to rise in life. तो डिप्रेस क्लासेस वगैरह जो थी वो हायर कास्ट वगैरह के ऊपर डिपेंड करती थी अपनी अर्निंग्स वगैरह कमाने के लिए, कोई दूसरा उनके पास में सोर्स ऑफ इनकम नहीं हुआ करता था। आ, आ, और इनको इस तरीके से सप्रेस किया गया था कि अगर वो किसी दूसरे प्रोफेशन में जाना चाहें तो उसके लिए भी उनके पास में मौके नहीं थे, ज़िंदगी में राइज अप करने के उनके पास में चांसेस उतने ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलते। तीसरा है suggest some other ways to provide an honourable position to to depressed classes. अब हमको यहाँ पर कुछ तरीके बताने हैं जिसकी मदद से डिप्रेस क्लासेस वगैरह को ऑनरेबल पोजीशन वगैरह जो है प्रोवाइड कराई जा सके। तो लोगों को ऑनरेबल पोजीशंस प्रोवाइड कराने के लिए, डिप्रेस क्लासेस के लोगों को ऑनरेबल पोजीशन प्रोवाइड कराने के लिए जो तरीके इस्तेमाल किए जा सकते हैं वो ये हैं। पहला, there should be equality in behaviour, equality in society and equality in profession and economic opportunities. यानी कि आपके व्यवहार में बराबरी का जो है भाव होना चाहिए, समाज में जो है बराबरी का भाव होना चाहिए, और प्रोफेशन और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज की जब बात की जाती है तो उसमें बराबरी का भाव होना चाहिए। एक, इसके अलावा these classes should be given some share in the political power. इनको पॉलिटिकल पावर में जो है कुछ शेयर वगैरह जो है हमको देना चाहिए। तो इसी के साथ में जो है ये वाला क्वेश्चन का जवाब भी जो है अपना पूरा होता है एंड इसी के साथ में अपना जो सेक्शन नंबर डी है वो भी खत्म होता है। अब जो पैटर्न पे हम लोग चल रहे हैं कि सबसे पहले हम लोगों ने जो है सेक्शन नंबर ए करना था वो हमने कर दिया, उसके बाद में हम लोगों ने सेक्शन नंबर ई करना था वो कर दिया, उसके बाद में हम लोगों ने सेक्शन नंबर सी करना था वो कर दिया, फिर हम लोगों ने सेक्शन नंबर डी करना था, डी या बी में से कोई एक करना था तो उसमें मैंने सेक्शन नंबर डी पहले किया।
अब जो लास्ट सेक्शन है इस सैंपल पेपर का, उसकी तरफ हम लोग बढ़ेंगे और सेक्शन नंबर बी जिसमें हम लोगों को short answer type question solve करने हैं उनको हम लोग देखेंगे। अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में भी जो आंसर राइटिंग करनी है मोर और लेस वही पैटर्न हम लोगों ने फॉलो करना है जो लॉन्ग आंसर टाइम आंसर राइटिंग के पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था। हम लोग हेडिंग्स, पॉइंट्स, सब पॉइंट्स वगैरह में लिखने की कोशिश करेंगे, जहाँ तक हो सकेगा पैराग्राफ्स वगैरह को अवॉइड करने की कोशिश करेंगे एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या फैक्ट्स वगैरह को हाईलाइट करते चलेंगे ताकि हमारा सवाल का जवाब जो है वो काफ़ी आपका जो एग्जामिनर है उसके उन सारे उस जवाब के सारे फैक्ट्स या सारे एस्पेक्ट्स वगैरह पे कम से कम एक सरसरी निगाह मार सके और समझ जाए, उस पर एक इंप्रेशन पड़े कि हमने सवाल का जवाब अच्छे से दिया है, हम पढ़ लिख कर आए हैं और अच्छे से अच्छे मार्क्स वगैरह हमको दे। तो चलें सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं, last section of the paper, इसे डील करते हैं। चलें तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं sir. When Gandhiji returned to India in 1915, he observed a few changes in India. Mention any uh, two changes. तो जब गांधी जी 1915 में इंडिया लौट कर आए तब उन्होंने काफ़ी सारे चेंजेस इंडिया में पाए थे। अब इन चेंजेस को हमको मेंशन करना है। थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। अठारह सौ तिरानवे, एटीन नाइन्टी थ्री के आसपास, नाइन्टी थ्री नाइन्टी फोर में ये गए थे साउथ अफ्रीका, फिर वहाँ पे वहीं के होकर रह गए, लगभग 20 साल तक वो रहे। अब ऐसा नहीं कि इसमें एक बार एक आध बार वापस नहीं आए थे, बीच में आए भी थे, मगर परमानेंटली 1915 में हिंदुस्तान लौटे थे। और हिंदुस्तान लौटने के बाद में फिर जब वो वापस आए तो उन्होंने आके जब देखा है अठारह सौ तिरानवे में जो हिंदुस्तान वो पीछे छोड़कर गए थे वो एक अलग तरीके का हिंदुस्तान था, और जब वो लौट कर वापस आए वो एक अलग तरीके का हिंदुस्तान है 1915 में। ऑब्वियस सी बात है 1893 से 1903, 1903 से 1913 और 1915, लगभग 22 सालों में एक देश में, एक समाज में बदलाव आते हैं। आप इसको ऐसे सोचें कि जो बच्चे नाइनटीन नाइंटीज़ में पैदा हुए थे, अब क्योंकि मैं नाइनटीन नाइंटीज़ में हुआ हूं तो उस वक्त में क्योंकि इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन की पॉलिसीज़ के थोड़े थोड़े असर दिखना शुरू हो गए थे। आपको घरों में जो है कुछ जनरली घरों में दूरदर्शन के एंटीने देखने को मिलते थे, मगर कुछ जगहों पर जो है केबल टीवी भी आना शुरू हो गई थी। तो उस वक्त डिस्क बोला जाता था, दो सौ तीन सौ रुपये उस वक्त लगते थे, पूरा वो तार वार लगाकर घर में जाता था। तो डिस्क में अलग अलग चैनल आया करते थे, स्टार प्लस और सोनी और ये और वो, तो वो एक अपने आप में एक बड़ा अलग अनुभव हुआ करता था। अब 2000 के बाद की जो जनरेशन है जो उसके बाद में पैदा हुई और जवान हुई, वो इस बात को नहीं समझ सकती कि उस वक्त में ये आपका जो ये डिस्क वगैरह है ये या जो केबल टीवी को हम लोग डिस्क बोला करते थे, इसका क्या सेंस बनता है, क्योंकि मैक्सिमम घरों में एंटीना चला करते थे, दूरदर्शन वगैरह देखा जाता था। इसी तरीके से पावर कट बहुत ज़्यादा होता था गर्मियों में। एक वो एक नियम से था कि आपका आठ दस बजे तक सुबह सुबह लाइट कट जाएगी, पाँच छः बजे तक लाइट नहीं आएगी, रात में फिर दो तीन घंटे के लिए लाइट मिलेगी खाना वाना खाने के लिए, और फिर बारह एक बजे तक लाइट कटती थी। लोड शेडिंग बहुत होती थी क्योंकि इतनी बिजली नहीं बनती थी देश में। तो बच्चे फिर रात को जो है इधर से उधर, आपका जब लाइट नहीं है तो खेल रहे हैं, आपके जो पड़ोसी वगैरह सब साथ में बैठ जाते थे, आपका मजमा लगा के अंकल अलग बैठे हुए, आंटी अलग बैठ के बातें बातें कर रही हैं। एक सेट, या फिर बिजली बचाने बचाने के लिए लोग ये किया करते थे कि घरों के बाहर जो है मच्छरदानी लगा के आपकी बिस्तर डाल के सो गए वगैरह वगैरह, इस तरीके की चीज़ें।
एयर कंडीशनर जैसी भी कोई चीज़ हो सकती है, हम आ, मतलब जनरली मिडिल क्लास इंडियंस ने उस वक्त में सुना भी नहीं था। मोबाइल जैसी कोई चीज़ दुनिया में आ जाएगी बाद में जिसके तहत आप मतलब वायरलेस कम्युनिकेशन कर पाओगे, किसी के दिमाग में नहीं था। और ये सोचना कि एक दिन छोटा सा आपका मोबाइल आएगा, उस पर जो है पूरे वीडियोस चलेंगे, यूट्यूब जैसी कोई चीज़ आ जाएगी, किसी ने सोचा भी नहीं था। तो वो एक अलग तरीके का समाज था। और ये मैं बात करूँ पचास साल, तीस चालीस या पचास साल पुरानी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नाइनटीन नाइन्टीज़ का जो आखिरी दशक गया है, ninety two, ninety three, ninety five, उसकी बात कर रहा हूँ। मगर अब 2023 में खड़े होकर हम लोग देखते हैं कि ये सारी की सारी चीज़ें रियलिटी हैं। तो समाज में जो एकदम आउट ऑफ कह सकते हैं कि बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आया है। आजकल के बच्चों को बहुत हद तक कम से कम शहरी इलाकों में नहीं पता कि लोड शेडिंग किसे कहते हैं। मोबाइल फ़ोन उनके लिए बहुत कॉमन है, उसके ऊपर वो पचास तरीके के जो आपके वीडियोस हैं वो देख सकते हैं। सोशल मीडिया जैसी एक चीज़ आ गई है, उसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। शहर जो है काफ़ी ज़्यादा बदल गए हैं, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ठीक हो गया, एक समाज में बदलाव आ गया, एक बहुत बड़े लेवल पर आपको ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलता है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन ऐसा नहीं है कि सिर्फ अभी के 20-30 सालों में आया है, ये आपको हर वक्त में देखने के लिए मिलता है। आज 2023 से में अगर कोई व्यक्ति पैदा होता है या फिर 2022-23 में जब हम ये बात कर रहे हैं, 2043 या 2053 की बात की जाए, तब तक का जो समाज होगा जब वो पीछे पलट कर देखेगा तो उसको हम लोग कई मामलों में बदले हुए या बैकवर्ड समझ में आएंगे। और वो तब की परिस्थितियों से अगर 2022-23 की हिंदुस्तान को देखेगा या दुनिया की किसी भी हिस्से की बात कर लें, वो अपने हिस्से के 2022-23 को 2043-53 के साथ में मैच करेगा तो उसको समझ में आएगा कि यार कितना बदलाव आ गया। वही बात यहां पे लागू होती है कि अठारह सौ तिरानवे में जब ये जाते हैं यहां से, हिंदुस्तान तब भी गुलाम था, 1915 में जब लौट कर आते हैं हिंदुस्तान तब भी गुलाम था, मगर समाज में बदलाव आता ही है, बदलाव अवश्य भी है, वो होता ही होता है। तो अठारह सौ तिरानवे का भारत जो महात्मा गांधी पीछे छोड़कर गए थे और इंसान के तौर पर भी एक अलग तरीके के व्यक्ति थे, वो एक बैरिस्टर थे, महात्मा नहीं थे, वो सिर्फ मोहनदास करमचंद गांधी हुआ करते थे जो बैरिस्टर थे और बैरिस्ट्री लंदन से पढ़कर आए थे और किसी केस वगैरह के सिलसिले में साउथ अफ्रीका जा रहे थे। तो अठारह सौ तिरानवे में मोहनदास करमचंद गांधी नाम का एक व्यक्ति जो है हिंदुस्तान से साउथ अफ्रीका जाता है और अल्टीमेटली फिर वो वहां से फिर उसके बाद में परमानेंटली जो है लौट वहां पर जाके कई सारी चीजें होती हैं, उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज डेवलप होती हैं, सत्य अहिंसा और बाकी सारी चीजों के प्रयोग करते हैं, सत्याग्रह वगैरह सारी चीजें कर कर आकर मोहनदास करमचंद गांधी नाम का एक बैरिस्टर अठारह सौ तिरानवे में जो साउथ अफ्रीका गया था, जब वो वापस लौटते हैं तब वो एक एक लीडर के तौर पर जो है कन्वर्ट हो चुके हैं, ट्रांसफॉर्मेशन उनमें एक व्यक्ति के तौर पर आ चुका है। उसके बाद फिर महात्मा बनने की अपनी एक अलग यात्रा है, मगर ये सारी चीजें हैं कि वो एक लीडर के तौर पर ट्रांसफॉर्म होकर आए हैं। अब जब वो जो व्यक्ति गया था और जो व्यक्ति लौट कर आया उसमें जमीन आसमान का अंतर है। एग्जैक्टली उसी तरीके से जो देश वो छोड़ के गए थे अठारह सौ तिरानवे में और उन्नीस सौ पंद्रह में जिस देश में लौट कर आए उसमें भी जमीन आसमान का अंतर है, उसमें भी काफी ज्यादा बदलाव आ चुके हैं। तो सवाल इस कंटेक्स्ट में सेट किया गया है कि जब गांधी जी उन्नीस सौ पंद्रह में हिंदुस्तान लौटे, उन्होंने कई सारे बदलाव हिंदुस्तान में मेंशन किए। अब आप वो बदलावों के बारे में बात करिए। इतना डिटेल में समझाने का सेंस इसलिए बनता है कि वो बच्चों ने अगर किसी ने लेक्चर नहीं देखे हो, डायरेक्टली अगर वो देख रहे हो इस क्वेश्चन को या सैंपल पेपर को, तो समझ में आ जाए कि किस कंटेक्स्ट में सवाल पूछा गया। चलें देखते हैं।
Following were the two changes observed by Gandhi ji when he came back to India. अब गांधी जी जब इंडिया वापस लौट कर आए तो उन्होंने दो बड़े बड़े जो बदलाव देखे थे वो ये थे। सबसे पहला तो इंडिया जो था पॉलिटिकल सेंस में ज्यादा एक्टिव था। अठारह सौ तिरानवे में जनता उतनी ज्यादा आप जागृत नहीं थी, आक्रोशित नहीं थी, मगर उसके बाद 1905 का स्वदेशी मूवमेंट हो गया था एंटी पार्टीशन बंगाल के खिलाफ, और उसके बाद क्रांतिकारी एक्टिविटीज भी खूब हुई तो अंग्रेजों की नाक में दम कर दिया था अल्टीमेटली। 1911 में तंग आकर उन्होंने कलकत्ता से कैपिटल दिल्ली शिफ्ट कर दिया था और काफ़ी सारी चीज़ें इस बीच में हो गई थी, और भी राजनीतिक तौर पर काफ़ी एक्टिविटीज हुई थी। तो कुल मिलाकर हिंदुस्तान पॉलिटिकली अब ज़्यादा एक्टिव था। मैं ये नहीं कहूंगा कि राष्ट्रवाद की एकदम अलग जल रही थी और सब लोग सड़कों पे आ गए थे, मगर हिंदुस्तान कम से कम बड़े बड़े शहरों की बात की जाए, कलकत्ता हो गया, दिल्ली हो गया, मद्रास हो गया, बॉम्बे हो गया, पूना हो गया, नागपुर हो गया, इस तरीके के जो, या गुजरात में सूरत वगैरह हो गया, अहमदाबाद हो गया, इस तरीके के जो बड़े बड़े आपके शहर थे, कम से कम वहां आपको अब जनता जो है जागरूक होती हुई समझ में आती समझ में आती थी, दिखती थी। पॉलिटिकल सेंस में इंडिया अब ज्यादा एक्टिव था। इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो स्थापना अठारह में हो गई थी, यानी कि गांधी जी जब गए थे देश छोड़ के, लगभग उसके आठ नौ साल पहले इंडियन नेशनल कांग्रेस बन के स्थापित हो गई थी, मगर तब वो ये छोटा मोटा एक मजमा या क्लब हुआ करता था। मगर जब लौट कर आए तब उन्होंने ये देखा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है इसने आपका मेजर मेजर सिटीज और टाउन्स वगैरह में अपनी ब्रांचेज वगैरह जो है उनको एस्टैब्लिश कर लिया था। इसी तरीके से इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो बेस है वो बढ़ना शुरू हो गया था, और खास तौर पे मिडिल क्लास के जो लोग हैं, जो आपका मध्य वर्ग का उदय हुआ था हिंदुस्तान में, ये जो नई क्लास उदय हुई थी जिसको मिडिल क्लास बोलते हैं, इसमें खास तौर पर जो है आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो है सपोर्ट या फिर पकड़ वगैरह देखने को मिलती थी। तो इन तीन एस्पेक्ट्स वगैरह की बात की जाए, इनमें से कोई भी दो उठा सकते हैं आप, इन या फिर और भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, मगर इन सब चीज़ों के चलते हम लोग कह सकते हैं कि ये वो मेजर बदलाव थे जो गांधी जी ने वापस लौटने के बाद में देखे थे। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, इसमें पूछा गया है why was salt march notable, mention any two reasons. अब हमको ये बताना है कि सॉल्ट मार्च जो है वो नोटेबल क्यों था, इसके कम से कम दो जवाब देने हैं। तो इसका आंसर ये बनता है कि सॉल्ट मार्च जो है इन इन परिस्थितियों के कारण, इन इन वजूहात के चलते, इन इन रीजंस के कारण जो है इंपॉर्टेंट या रेलेवेंस रखता है। पहला कि the choice of salt as a symbol of protest against the colonial rule was a remarkable indicative of Gandhi ji tactical wisdom. पहली चीज तो ये कि नमक को जो है प्रतीक बनाना या फिर नमक को जो है सिंबल बनाना आपका प्रोटेस्ट का कॉलोनियल रूल के खिलाफ, ये अपने आप में गांधी जी की जो एक टैक्टिकल विजडम थी, जो राजनीतिक समझ थी, सूझबूझ थी, उसका एक बहुत बड़ा इंडिकेटिव था, क्योंकि उनको पता था नमक एक ऐसी चीज़ है जिसके साथ में हर व्यक्ति जो है वो अपने आप को रिलेट कर पाएगा, और वो एक बार अगर अपने आप को रिलेट कर पाएगा तो भले ही वो इस आंदोलन से जुड़े या ना, ना जुड़े, मगर इसकी प्रोग्रेस वगैरह जो है आ, वो इसके बारे में हिसाब किताब रखेगा। अब जब उसे पता चलेगा कि जनता के ऊपर नमक कानून वगैरह के विरोध में भी अत्याचार हो रहा है, तो कुछ ना कुछ तो पॉलिटिकल अवेकनिंग होगी। ये उस व्यक्ति के लिए जो पॉलिटिकली एक्टिव नहीं है, और बाकी जो लोग पॉलिटिकली एक्टिव हैं, जो जनता जनता के किसी भी या समाज के किसी भी तबके से आते हैं, कहीं ना कहीं वो रिलेट कर पाएंगे, और उसके बाद में अपने अपने लेवल पर जो जिस जिसकी जितनी क्षमता होगी उस हिसाब से वो उतना जो है आकर जुड़ेगा।
तो एक तो नमक को जो है सिंबल बनाकर उन्होंने हिंदुस्तान के किसी भी तबके को अछूता नहीं छोड़ा इस पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट के साथ में जुड़ने के लिए, क्योंकि सबके साथ में ये था कि सबकी थाली में नमक था और नमक की ज़रूरत सबको पड़ती थी। तो चाहे आप बहुत बड़े रईस हो, चाहे आप एकदम हैंड टू माउथ आपकी परिस्थिति हो, दोनों में से किसी भी सर्कमस्टांसेस में आप आते हो, बीच में कहीं पर आप मिडिल क्लास वगैरह में आते हो, आप आप जो है इस पूरे के पूरे आंदोलन के साथ में अपने आप को जोड़कर देख सकते थे। पहला। दूसरा ये कि नमक को अपना टारगेट बनाकर वो मैक्सिमम पार्टिसिपेशन चाहते थे मासेस वगैरह के साथ में, मासेस वगैरह का नेशनल मूवमेंट में, और ये हुआ भी, इसमें कोई शक की बात नहीं है। बड़े लेवल पर जो है आपको देखने के लिए मिला था, काफ़ी बड़े लेवल पर जो है पूरी की पूरी चीज़ आपको होती हुई समझ में आती है। तो ये एक बात हो गई, जनता ने क्योंकि बड़े लेवल पर इसका सपोर्ट किया था। सॉल्ट मार्च जो हुआ था उसमें भी लोग काफ़ी बड़े लेवल पर आए। सॉल्ट मार्च के बाद में पूरा का पूरा आपका जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट खड़ा हो गया था, वो जन सरकार के लिए इतना बड़ा सिरदर्द बन गया कि गांधी जी को और बाकी लोगों को अरेस्ट भी किया गया था। काफ़ी बड़े लेवल पर जो है फिर आंदोलन चला था। इसी के चलते फिर अंग्रेज सरकार को कई सारी जगहों पर झुकना पड़ा, काफ़ी सारे जो है चीज़ें उनको मानना भी पड़ी थी। इसलिए सॉल्ट मार्च जो है रेलेवेंस रखता है, सॉल्ट मार्च जो है इंपॉर्टेंस रखता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी ट्वेंटी थ्री का जो जवाब है वो इस तरीके से खत्म होता है। अगला आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इसमें पूछा गया है state the significance of Gandhi ji speech at Banaras Hindu University. अब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को पूरा बार बार बोलने से बचने के लिए मैं शॉर्ट फॉर्म इस्तेमाल करूंगा इसका बी एच यू, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लिए जो एक्रोनिम है बी एच यू, उसका इस्तेमाल मैंने किया। तो अब अपने को ये बताना है कि गांधी जी ने बी एच यू में जो स्पीच दी थी इसके क्या सिग्निफिकेंस बनता है। तो इसका जवाब यह है कि बी एच यू में गांधी जी ने जो स्पीच दी थी वो एक इंडिकेटिव, वो इंडिकेटिव था इस फैक्ट का कि इंडिया का जो नेशनलिज्म था वो कहीं ना कहीं इलीट्स का क्रिएशन है, जिसमें लॉयर, डॉक्टर, लैंडलॉर्ड और बड़े-बड़े जो लोग हैं वो शामिल हैं। मध्य वर्ग या फिर आपका जो एकदम निम्न वर्ग है उसको इसमें कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया गया। गांधी जी ने इस बात को स्पष्ट तौर पे कह दिया था। ये एक ऐसा सच था जिसको शायद जानते सब थे मगर कोई अपने मुंह से बोलना नहीं चाहता था बी एच यू में। मगर गांधी जी ने खड़े होकर साफ साफ कह दिया कि आप लोग यहाँ पे बी एच यू में अच्छी बड़ी बड़ी फैंसी फैंसी बातें कर जरूर रहे हैं, बट इन सारी फैंसी बातों में मतलब नहीं बनता, क्योंकि आप एक माइनॉरिटी हैं, आप एक स्पेक हैं, आप एक छोटा सा तबका हैं पूरे के पूरे हिंदुस्तानी समाज का, जो असल में हिंदुस्तानी समाज है जिसमें किसान शामिल है, जिसमें मजदूर शामिल है, वो मुझे यहाँ पे मुख्य धारा में या प्रथम पंक्ति में देखा बैठा हुआ दिखाई नहीं देता। प्रथम प्रथम पंक्ति की बात छोड़िए, वो आखिर तक देखने को नहीं मिलता। इसका मतलब यह है कि वो अंडर रिप्रेजेंटेड रिप्रेजेंट होने की बात ही नहीं है, वो रिप्रेजेंटेड रिप्रेजेंटेड ही नहीं है। और इसका नतीजा ये हुआ है कि ये कहीं ना कहीं सिर्फ आपका ये जो पूरा का पूरा राष्ट्रवाद की बात है, राष्ट्रवाद का जो, जो सारी की सारी आप थॉट प्रोसेस लेकर चल रहे हो, ये सिर्फ इलीट्स के द्वारा क्रिएट किया गया एक मजमा है जिसमें लॉयर, डॉक्टर और लैंडलॉर्ड शामिल है। असल हिंदुस्तान इसमें से गायब है। इसके अलावा ये भी एक बात थी कि ये उनका पहला पब्लिक अनाउंसमेंट था, ये पहला पब्लिक अपीयरेंस था, और गांधी जी ने इसमें कहीं ना कहीं अपनी ये बातें कर कर इस बात को जाहिर कर दिया, उन्होंने अपना एक डिजायर जो है उसको आगे बढ़ा दिया कि भाई वो नेशनलिज्म जो है उसको प्रॉपरली इंडियन लोगों से एज अ वोल जो है रिप्रेजेंट करवाना चाहते हैं, या फिर वो ये चाहते हैं कि पूरा का पूरा भारतीय समाज उसके हर एक तबके को ओवरऑल जो है इस पूरे के पूरे इंडियन नेशनलिज्म वगैरह में रिप्रेजेंटेशन वगैरह मिले। उस और इसके लिए ज़रूरी ये हो जाता है, ये इंडियन नेशनलिज्म वगैरह में जो है उनको अच्छे से रिप्रेजेंटेशन वगैरह मिले, इसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि हर एक तबके को जो है एड्रेस किया जाए। अगला आता है question number 25 Gandhi ji encouraged the communication of nationalist message in the mother tongue rather than in the language of the ruler. Examine how he knitted the non-cooperation movement with his philosophy. अब गांधी जी जो थे उन्होंने कम्युनिकेशन वगैरह जो था नेशनलिस्ट मैसेज का, यानी कि जो राष्ट्रवाद का मैसेज है, गांधी जी ने एम्फेसाइज करके बोला कि राष्ट्रवाद का जो मैसेज आप जनता के बीच में कांग्रेस के लोग लेकर जाएँगे, ये उनकी मातृभाषा में लेकर जाएँगे, ना कि आप अंग्रेजी भाषा में लेकर जाएँगे। मतलब ये कि अगर कांग्रेस के किसी भी क्षेत्र का कोई भी लोकल रूलर राष्ट्रवाद से रिलेटेड कोई बात हो गई, नेशनलिज्म से रिलेटेड रिलेटेड कोई बात हो गई, नेशनल मूवमेंट से रिलेटेड कोई बात हो गई, इन सारी बातों को लेकर अगर जनता के बीच में जा रहा है तो जनता के बीच में जाकर उनसे उन्हीं की भाषा में बात करेगा जिस भाषा में वो लोग बात करते हैं, बोलते हैं, लिखते हैं, पढ़ते हैं, ना कि अंग्रेजी भाषा में उनको वो कम्युनिकेशन वगैरह करेगा। अब सवाल ये पूछा गया है, examine how he knitted the non cooperation movement with with this philosophy. सवाल ये पूछा गया है कि ये जो फिलोसफी थी कि आप लोगों से उन्हीं की भाषा में बात करोगे जो उनको समझ में आती है, ना कि अंग्रेजी भाषा में बात करोगे। ये जो पर्टिकुलर थॉट प्रोसेस था, इसकी मदद से गांधी जी ने, इस फिलोसफी की मदद से गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को किस तरीके से, से बनाया था, किस तरीके से उसको बुना था, अब हमको ये बताना है। तो सवाल का जवाब इस तरीके से हम लोग देना शुरू करेंगे कि गांधी जी का मानना यह था कि किसी भी स्ट्रगल को सक्सेसफुल करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ ये होती है कि भाई मासेस जो हैं यानी जनता जो है उसका सपोर्ट करें। मतलब ये कि गांधी जी ये कहते थे कि अगर किसी पर्टिकुलर मोमेंट को अगर जनता ने सपोर्ट नहीं किया तो फिर वो मोमेंट नहीं चलेगा। अब ये आज के एग्जाम्पल से थोड़ा बात को समझते हैं। कितनी भी अच्छी फिल्म बना लो, अगर जनता देखने नहीं जाएगी तो वो हिट नहीं हो सकती। अब क्रिटिक्स चाहे लाख बकवास कर लें कि मास्टरपीस है और ये है और वो है और धरती फाड़ आपने जो है परफॉर्मेंस दिया है, या मार्स फाड़ता हुआ परफॉर्मेंस दिया है, सैटर्न फाड़ता हुआ परफॉर्मेंस दिया है, चाँद के टुकड़े कर दिए हैं, इस लेवल तक की जो है आग लगा दी है अपने स्क्रीन पर। क्रिटिक्स कितनी भी बकवास कर लें कोई मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि जनता को पसंद आ रही है या नहीं आ रही। अब अगर एक कुत्ता भी फिल्म देखने नहीं जा रहा तो फिल्म फ्लॉप कहलाएगी, चाहे कितना भी बड़ा मास्टरपीस हो, डजेंट मैटर। मगर उसी की जगह क्रिटिक्स उस परफॉर्मेंस को लाख गालियां बकें, बोलें कि ये मतलब देखते देखते जो आंखों से खून आ जाता है, डायलॉग इतने बुरे तरह से बोलें कि कान जो हैं वो उनमें आपका कान जो है वो बजने लगते हैं, वो इतनी बेकार फिल्म है और ये और वो है। मगर अगर जनता को पसंद आ रही है और लोग लगातार हाउसफुल पे हाउसफुल करवा रहे हैं तो सुपर हिट है, पैसे कमा रही है और वही चीज़ मैटर करती है। तो वही कहानी यहाँ पर है कि आपका मोमेंट कितनी ही बड़ी बड़ी बातें करता हो, कितने ही आदर्शों पर स्थापित हो, कितनी भी बकवास कर ले, मगर अगर जनता का सपोर्ट हासिल नहीं है तो फिर कोई मतलब नहीं है। अगर जनता जो है जनता जनार्दन जो है अगर वो उसको सपोर्ट नहीं करेगी तो वो मोमेंट चल नहीं पाएगा, ठीक है जी। मगर उसी की जगह उस मोमेंट में कितनी भी छोटी से छोटी बात उठाई गई हो, कितनी भी नॉन रेलेवेंट बात पे बात बात हो रही हो, मगर अगर जनता सपोर्ट कर रही है तो फिर वो मोमेंट जो है ना सिर्फ अपने पैरों पैरों पे खड़ा होगा मगर वो दौड़ेगा और जमकर दौड़ेगा। तो गांधी जी का यही मानना था कि किसी भी स्ट्रगल को सक्सेसफुल करने के लिए ज़रूरी यह है कि मासेस का सपोर्ट जो है उसके लिए होना चाहिए। अगर मासेस सपोर्ट नहीं करते हैं तो फिर कोई भी चीज़ जो है सक्सेसफुल नहीं हो सकती। अब for participating in any mass any movement masses must know the aim of the movement. हालांकि जनता जो है वो आके तब तक नहीं जुड़ेगी आपके मूवमेंट के साथ में जब तक उनको आपके मूवमेंट का ऑब्जेक्टिव ना पता हो, जब तक आपके मूवमेंट का एम ना पता हो। अब इंडिया में उसकी जो लोकल लैंग्वेजेस हैं, जो लोगों की मदर टंग है, अगर उसमें हम लोग अपनी बात को समझाएंगे तो लोगों लोग जो है हमारी बात को अच्छे से समझेंगे। एक ऐसा भारत जो कहीं ना कहीं अभी दो क्लास और कम्युनिटी, जो पहले से ही बहुत सी क्लास और कम्युनिटीज में डिवाइडेड है रिलीजन के बेसिस पे, कास्ट क्रीड के बेसिस पे, उसमें अंग्रेजों की की मेहरबानी से दो क्लासेस और क्रिएट हो गई हैं। एक वो जो अंग्रेजी बोल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इंग्लिश मीडियम में पढ़े हुए हैं, और एक वो जो नहीं पढ़ सकते, नहीं बोल सकते, इंग्लिश मीडियम में नहीं पढ़े हुए हैं। अब ये जो एक क्लास डिवाइड भाषा के बेसिस पे बन रहा है, गांधी जी इसके खिलाफ थे और उनका कहना यह था लोगों तक अपनी बात पहुंचानी है, उस भाषा में बात करो जो वो बोलते हैं, जो उनको समझ में आती है, ना कि अंग्रेजी झाड़ो उनके ऊपर जाके। और ये बात जो है कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा मैजिक की तरह काम कर गई। उन्होंने बोला लोकल लैंग्वेजेस में लोगों तक जब बात पहुंचाई गई तो ना सिर्फ आसानी से कम्युनिकेट हो गया, लोगों को समझ में आ गया खड़े होकर अच्छे से कि वो क्या बोल रहे हैं और क्या कह रहे हैं और क्या चाहते हैं। तो गांधी जी का जो ये एडवाइस थी नेशनलिस्ट को कि भाई मदर टंग का इस्तेमाल किया जाए, इसने बहुत बड़े लेवल पर जो है लोगों को कहीं ना कहीं जनता जनता को जो है, जनता जनार्दन को जो है आपका जोड़ने में मदद करी है। In addition he believed that masses will felt more connected to the movement when there will be communication in mother tongue. अब इस साथ ही साथ वो इस बात को भी मानते थे कि मासेस मूवमेंट के साथ में और ज्यादा बेटर तरीके से कम्युनिकेट कनेक्टेड महसूस करेंगे अगर मदर टंग में जो है बातचीत हो रही होगी, मदर टंग में बात उठाई जाएगी। ये फिर मैं इसको फिल्मों के एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अंग्रेजी फिल्में या हॉलीवुड की फिल्में हिंदुस्तान में खूब देखी जाती हैं, ऐसा नहीं कि नहीं देखी जाती। हिंदी फिल्में अपने क्षेत्र में चलती हैं, हालांकि आजकल नहीं चल रही हैं। तमिल, तेलुगु और मलयालम की फिल्में अपने क्षेत्रों में चलती हैं। मगर आप एक बात नोटिस करिएगा, हॉलीवुड की फिल्में भी अगर आती हैं तो बड़े लेवल पर डब होकर अपनी अपनी मदर टंग्स में जो है लोग देखने जाते हैं। मतलब फिल्म वही है ओरिजिनल अंग्रेजी की जगह ज्यादा अच्छे से आप उसमें किसमें कनेक्ट कर पा रहे हो, अपनी भाषा में। मुझे शायद हिंदी ज्यादा अच्छी लगेगी, किसी, किसी तमिल वाले आदमी को तमिल डब ज्यादा अच्छा लगेगा, ये वो। इसी तरह से केजीएफ की बात कर लेते हैं, पुष्पा की बात कर लेते हैं, अभी रिसेंट में जो आपकी दूसरी मूवीज वगैरह आई थी, ट्रिपल आर हो गई, इस तरीके की मूवीज की बात कर लेते हैं, पूरे देश में देखी गई। मगर इंटरेस्टिंग बात यह है कि डब कर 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 देखी गई है। आदमी को उन्हें स्टोरी को एंजॉय किया, एडमायर किया, पिक्चर वही देखी, मगर अपनी भाषा में ज्यादा बेटर तरीके से जो है उसके साथ में वो जुड़ पाया। एक तेलुगु भाषी को वो तेलुगु भाषा में ज्यादा मैं ज्यादा अच्छे से समझ में आई होगी, या वो प्रेफर करेगा कि मैं तेलुगु में देखूं रेदर देन हिंदी या मलयालम या कन्नड़ में डब की हुई मूवी देखूं। एक जो आपका कन्नडिगा रहा होगा उसने कन्नड़ा भाषा जो है उसमें ज्यादा बेटर तरीके से उसको एंजॉय किया होगा, भले वो डब वर्जन है। हिंदी में जो डब वर्जन मैंने देखा होगा उसमें मुझे ज्यादा अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से जो अवतार आई थी वे ऑफ वाटर, मैं कई लोगों ने अंग्रेजी में भी देखी होगी, मगर ज्यादा बड़ी मात्रा में लोग डब वर्जन देखने गए होंगे अपनी अपनी मदर टंग में। वजह यह है कि कहानी के साथ में, फिल्म के साथ में आप ज़्यादा अच्छे से जुड़ाव महसूस कर सकते हो अगर वो आपकी मदर टंग में, आपकी भाषा में। वही लॉजिक यहाँ लगा दो कि आप एक फिल्म तक को जो है प्रेफर कर रहे हो अपनी मदर टंग में देखने में, तो यहाँ तो फिर देश की बात हो रही है, यहाँ पर आप पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट को आगे लेकर जाने की बात कर रहे हो, तो इसमें जो है ज्यादा बेटर तरीके से आप लोगों को जोड़ पाओगे अगर उनकी भाषा में बात हो रही है। आप सोच के देखिए, आप देश की बातें कर रहे हैं और कर उस भाषा में रहे हैं जो देश से है ही नहीं, या फिर उस भाषा आप उन लोगों की बात कर रहे हैं, लोगों की भलाई की बात कर रहे हैं, मगर उस भाषा में कर रहे हैं जो उन, उनके बाप दादाओं ने नहीं सुनी है, वो ना वो बोलते हैं, ना वो समझते हैं, ना उनको कुछ उसमें कोई पल्ले पड़ती हैं चीज़ें, ना उनको सेंस समझ में आता है। तो इसलिए गांधी जी का कहना यह था कि मदर टंग जो है समाज में जोड़ने का काम करेगी, एक एडेसिव रोल जो है समाज में काम में, में जोड़ने में करेगी और मासेस वगैरह जो है किसी भी क्षेत्र के उनको सिंगल प्लेटफॉर्म पे लेकर आएगी। क्योंकि आप किसी भी रिलीजन के हो सकते हैं मगर एक क्षेत्र में रह रहे हैं तो एक भाषा तो बोलते होंगे ना। अब एक आपका जैन हो गया, सिख हो गया, बौद्ध हो गया, ईसाई हो गया या हिंदू हो गया, अगर महाराष्ट्र में है तो मराठी तो बोलेगा ही बोलेगा। तो भाषा के बेसिस पर अगर सबके सब जो है साथ में जुड़ सकते हैं तो बेटर है कि आप उनको फिर जो है साथ में लेकर आए, मासेस वगैरह को जो एक सिंगल प्लेटफॉर्म दें। Englishman during these years believe that the language is superior, their language is superior to other languages. अंग्रेज ये मानते थे कि वो हर चीज़ में हम लोगों से श्रेष्ठ हैं, तो उनकी जो भाषा है वो भी हमसे श्रेष्ठ है। हालांकि ये बात सच नहीं है। अंग्रेजी भाषा में अगर आप व्या, व्याकरण के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो बहुत आपकी समस्याएं, दिक्कतें निकल कर आती हैं, बहुत सारी उसमें त्रुटियां, बट फिर वही सुपीरियॉरिटी का भाव था, तो ये लोग मानते थे कि इनकी लैंग्वेज जो है बाकियों की भाषाओं से बहुत ज़्यादा सुपीरियर है और ये और वो है, इसलिए आ, कहीं ना कहीं उन्होंने एक इंफीरियॉरिटी का भाव हमारे अंदर बैठाया भी था। और यहाँ पर मगर गांधी जी ने ये बोलकर कि भाई अपनी भाषा में बात करो, ये जो नोशन था उसको कहीं ना कहीं तोड़ा था और लोगों का कॉन्फिडेंस भी जो है उठाया था। इंडियन सिटीजन्स वगैरह जो हैं उनको अपनी भाषा का इंपॉर्टेंस समझ में आया था। इस इनफैक्ट आज भी अगर आप देखोगे तो इंडिया में कहीं ना कहीं अंग्रेजी बोलना एक बहुत बड़ा स्टेटस सिंबल समझा जाता था, आज भी समझा जाता है। हालांकि अब लोग इस बात से बाहर निकल कर आ रहे हैं। पहले लोग इस बात को लेकर अशेम्ड महसूस करते थे कि वो अंग्रेजी बोल नहीं पाते या समझ नहीं पाते या फिर वो बहुत टूटी हुई अंग्रेजी बोलते हैं और वो शर्मिंदा महसूस करते थे। आजकल ये शर्मिंदगी एक तरफ रखकर लोगों ने बोल दिया है कि ये सिर्फ एक संप्रेषण का माध्यम है। अंग्रेजी बोलने से आपके सर पर चार सींग नहीं आ जाते, आप जो हैं मतलब कोई सुपीरियर किस्म की, आ, की नस्ल के नहीं हो जाते हैं, आप वही रहेंगे जो आप थे, अंग्रेजी चाहे आपको आती हो या ना आती हो, एक भाषा है, एक स्किल है। तो लोग आजकल इस चीज़ से और ज़्यादा बड़े लेवल पर निकल कर आ रहे हैं, मगर उस वक्त में भी गांधी जी ने ये जो जिंक्स था इसको तोड़ने के लिए इसका इस्तेमाल किया था और कहीं ना कहीं अपनी भाषाओं का इंपॉर्टेंस को बढ़ाते हुए, हिंदुस्तानी भाषाओं के इंपॉर्टेंस को बढ़ाते हुए लोगों के मन में कॉन्फिडेंस को बूस्ट किया था। तो इन सारी चीज़ों को को ध्यान में रखते हुए, इन सारी बातों को समझते हुए, जिनको आज भी जिनके पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग चीज़ों को देख सकते हैं, गांधी जी का जो ये स्ट्रेस था मदर टंग के ऊपर वो बहुत ज़्यादा कारगर साबित हुआ, इसने बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट रोल अदा किया। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 26।
तो क्वेश्चन नंबर 26 में इन्वर्टेड कॉमा में एक स्टेटमेंट दिया गया, इसमें पूछा गया है या फिर इसमें बताया गया स्टेटमेंट में, the salt march of 1930 was the first event that brought Mahatma Gandhi to the world attention. Explain significance of this movement for Swaraj. मतलब ये कि 1930 का जो सॉल्ट मार्च था ये पहली घटना थी जिसने महात्मा गांधी को दुनिया के अटेंशन में लाया, या फिर साथ ही साथ वो महात्मा गांधी दुनिया के अटेंशन में आया और साथ ही साथ जो पूरा का पूरा इंडियन नेशनल मूवमेंट है उसके ऊपर भी दुनिया की जो है नज़र गई। अब ये तो आपका स्टेटमेंट हो गया। Explain significance of this movement for Swaraj. अब ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट था 1930 का जो सॉल्ट मार्च था जिसके चलते महात्मा गांधी वर्ल्ड अटेंशन में आए, इस पूरे मूवमेंट का जो सिग्निफिकेंस था, ये पूरा जो मूवमेंट गांधी जी ने चलाया था, इसका स्वराज के लिए क्या सिग्निफिकेंस है हमको ये बताना है। एक तो ये क्वेश्चन हो गया। इसी को घुमा के ऐसे पूछा जा सकता है, explain the main events of the Dandi March. आपको दांडी मार्च के जो मेन इवेंट्स हैं उसको एक्सप्लेन करना है। What is the significance in the history of the Indian national movement. अब उसके बाद में हमको ये बताना है कि इसका इंडियन नेशनल मूवमेंट की हिस्ट्री में क्या सिग्निफिकेंस है। तो इस सवाल का जवाब हम लोग ऐसे देना शुरू करेंगे कि 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में इंडिपेंडेंस डे मनाया गया था। थोड़ा सा बैकग्राउंड समझा देता हूँ। 1929 का आपका जो लाहौर सेशन हुआ था 1930 दिसंबर का, सॉरी 1929 दिसंबर का जो लाहौर सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसमें ये डिसाइड किया गया था कि अब हम लोग कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए जाएंगे, अब बहुत हो गया, हमने डोमिनियन स्टेटस वगैरह अब नहीं मानना मानना मांगना, अब हमको पूरी आज़ादी चाहिए। तो उसमें फिर ये डिसाइड हुआ कि 1930 में जो ये 26 जनवरी आने वाली है, इस 26 जनवरी को जो है 1930 को हम लोग इंडिपेंडेंस डे के तौर पर या स्वराज दिवस के तौर पर पूरे देश में मनाएंगे। बाद में फिर जब आज़ादी आपको 15 अगस्त को मिली तो फिर 26 जनवरी 1950 के दिन से फिर अपन लोगों ने रिपब्लिक डे मनाना शुरू कर दिया। मगर इस दिन का इंपॉर्टेंस या रेलेवेंस ये है कि उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर सेशन में डिसाइड हुआ था कि अभी जो अभी 1930 आने वाला है, दिसंबर में ये सारी बातें कर रहे थे, इन लोगों का कहना ये था अभी जनवरी में 1930 में जो 26 जनवरी आएगी उस दिन से अपन लोग अब हर साल इंडिपेंडेंस डे मनाया करेंगे, पहली चीज़। दूसरी बात ये कि अब हम लोग कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए जाएंगे। तो जब पहला इंडिपेंडेंस डे जो आपका ये जो मनाया गया लाहौर के सेशन के बाद में 1930 26 जनवरी को पहला इंडिपेंडेंस डे मनाया गया, उसमें गांधी जी ने अनाउंस किया था कि गांधी जी जो है एक अपने कुछ चुने हुए लोगों के साथ में एक यात्रा पर निकलेंगे और इस यात्रा के में के चलते ये ये जो पूरी की पूरी यात्रा रहेगी ये एक ऐसे कानून के विरोध में रहेगी जिसको बहुत ज़्यादा डिसलाइक किया जाता है। अंग्रेज़ों का एक बहुत डिसलाइक कानून है जिसको समाज का कोई भी तबका पसंद नहीं करता, जिसका नाम है नमक कानून या फिर सॉल्ट लॉ। इसके अगेंस्ट में वो यात्रा निकालेंगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें उन्होंने 1930 का जो इंडिपेंडेंस डे है, और इसको इन्वर्टेड कॉमा में इसलिए बंद करके लिखा है क्योंकि आज़ादी बाद में 15 अगस्त को मनाई जाने मिली तो 15 अगस्त को मनाई जाती थी, मगर 1929 से लेकर जब तक वो इंडिपेंडेंस नहीं आई तब तक कांग्रेस वालों ने 26 जनवरी को सेलिब्रेट किया और इसी के चलते फिर बाद में इसको रिपब्लिक डे के तौर पर जो है मनाया जाता है। सारी चीज़ें इसका एक, इस दिन का एक हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। तो गांधी जी ने अनाउंस किया कि भाई मैं जो है यात्रा निकालूंगा और वगैरह वगैरह इस तरीके की चीज़ें कि आपका जो ये कानून है इसके खिलाफ में मैं यात्रा वगैरह निकालूंगा। बाद ये जो लॉ है, ये इस कानून को क्या बोला जाता था, सॉल्ट लॉ। और ये क्या करता था कि आपकी जो अंग्रेज हुकूमत है उसको पूरा का पूरा एक वर्चुअल मोनोपोली देता था आपके manufacture and sale of salt के ऊपर। The conditions in the country had become very favorable by the launch, uh, uh, by favorable to launch a widespread movement against the British. The movement was started with famous Dandi March on 12th March 1930. इस वक्त तक परिस्थितियां भी जो है देश में बढ़िया तैयार हो गई थी। 1922 में जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट खत्म हुआ था, उसके बाद जो एक डिसइल्यूजनमेंट वगैरह था, अंग्रेजों का जो क्रैकडाउन था, उन सारी चीज़ों के से देश उभर चुका था। नई पीढ़ी भी जो है उसके लीडर जवान हो गए थे, सब निकल कर आगे आ रहे थे। सुभाष चंद्र बोस एंड जवाहरलाल नेहरू उस वक्त में क्योंकि यंग थे तो यंग लीडर्स के तौर पर वो निकल कर आए सारी चीज़ें। तो कुल मिला के माहौल बन गया था, एक नए मोमेंट की शुरुआत का वक्त आ गया था। गांधी जी ने अल्टीमेटली दांडी मार्च या दांडी यात्रा 12 मार्च 1930 को शुरू करी। अपने 78 फॉलोअर्स के साथ में साबरमती आश्रम से जो अहमदाबाद में, वहां से वो दांडी की यात्रा पे निकले, जो सूरत जिले में एक छोटा सा जो गांव है जो आपका तट पे पड़ता है, तटवर्ती गांव है, वहां से फिर आपका जो कोस्ट है वो लग जाता है। लगभग 375 किलोमीटर की जो यात्रा है साबरमती आश्रम की, इन्होंने 22 दिनों के करीब में पूरी करी थी। आप यहाँ पर पहुंचकर उन्होंने जो आपका तट का इलाका है वहां पे जो नेचुरली जो नमक वगैरह बना हुआ था उसको थोड़ा सा उठा के उन्होंने नमक कानून तोड़ दिया, क्योंकि सरकार क्या बोलती है कि नमक कोई नहीं बना सकता सरकार के अलावा, तो उन्होंने नमक बनाकर नमक कानून तोड़ दिया। और जैसे ही इन्होंने नमक कानून तोड़ा या फिर ये जो दांडी मार्च, मार्च खत्म हुआ और गांधी जी ने बोला कि अब नमक कानून तोड़ दिया और ये और वो, इसी के साथ में शुरू हो गया सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, जिसने अंग्रेजों की चूल्हें हिला दी थी बाद में। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है इसी के साथ में शुरू हो गया और फिर तो पूरी देश में इस तरह एक तरीके से आप कह सकते हो वाइल्ड फायर की तरह जैसे आग नहीं लगती है उस तरीके से length and the breadth of the country में पूरा का पूरा जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है ये फैलता चला गया, बढ़ता चला गया सारी चीजें। और लोगों ने फिर पैरेलल सॉल्ट मार्चेस निकाले, नमक के जो आपके बड़े बड़े स्टोर हाउसेस थे वहां पर धरने देना शुरू कर दिए, पिकेटिंग शुरू हो गई, महिलाएं सड़कों पर निकल कर आ गई। ये बहुत बड़ी बात थी। हिंदुस्तान क्योंकि देखिए कंजर्वेटिव बन गया था, हमारा पास्ट अब कुछ भी रहा हो कि हम कितने ओपन माइंडेड थे ये वो। 1930 की हमारी हकीकत ये थी कि हम लोग लड़कियों को फेवर नहीं करते थे, हमारी इच्छाएं रहती नहीं कि घर में लड़का पैदा हो, लड़की पैदा पैदा होती थी तो दुर्भाग्य मानते थे, फिर वो टेंशन की शादी करनी है, ये करना है, वो करना है, पढ़ाते लिखाते थे नहीं generally, exceptions are always there, Parsi community ने अपनी लड़कियों को खूब पढ़ाया आगे, मगर जनरली बात की जाए तो पढ़ाते लिखाते थे नहीं, चलती छोटी उम्र में शादी कर दी और बाल विवाह कर दिया, बाद में गौना कर दिया, इस तरीके की चीजें चल रही थी। हिंदुस्तान की महिलाएं बुरी तरीके से दबी हुई थी, आपके चूल्हा चौके में लगी हुई थी, पर्दा प्रथा वगैरह बहुत बड़े लेवल पर चलती थी, समाज में जो है बहुत बड़े लेवल पर सेग्रीगेशन और इस तरीके की चीजें थी। तो हिंदुस्तान की औरतें बुरी तरीके से दबा के रखी गई थी। इस पूरे मोमेंट में जो ताज़ा हवा का झोंका निकल कर आया कि जिन और जिन लोगों ने सबसे या समाज के जिस तबके ने सबसे ज्यादा लाठियां खाई वो औरतें थीं, पिकेटिंग वगैरह करने में सबसे आगे जो महिलाएं थीं वो औरतें थीं, और बड़े लेवल पर इसके अलावा और भी चीजें हुई। यहाँ पे एक चीज और थी कि आपका रिवॉल्यूशनरी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज भी शुरू हुई थी, उसमें भी आपकी महिला क्रांतिकारी बढ़ बढ़कर सामने आई। सूर्य सेन ने, हालांकि इससे कोई लेना देना नहीं उसका, सूर्य सेन ने जो है आपका पूरा का पूरा एक रेड करी थी आर्मरी के ऊपर, ब्रिटिश आर्मरी के ऊपर, उसमें महिलाएं जो हैं आगे हथियार लेकर लड़ने के लिए गई थी। तो हिंदुस्तान में एक ऐसे वक्त में जब महिलाओं की स्थिति बहुत दयनीय कही जा सकती है, उस वक्त में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और साथ ही आपका जो रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी शुरू हो गई थी सारी जगहों पर, आपको एक बड़ा कह सकते हैं कि एक ये फ्रेश ब्रेथ ऑफ लाइफ की तरह था कि महिलाएं बढ़ चढ़कर आगे आ रही हैं और बड़े मोमेंट पर जो है इसको लीड किया जा रहा है। गांधी जी का अब ये दांडी मार्च जो है बहुत सिग्निफिकेंस ऑक्यूपाई करता है इंडियन फ्रीडम मूवमेंट के पूरे इतिहास में। इसकी वजह यह है कि कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में ये जब ये मूवमेंट चला, ये यात्रा हुई, गांधी जी कहीं ना कहीं अट्रैक्शन का एक कारण बने। लोगों को गांधी जी के बारे में पता चला कि एक बूढ़ा व्यक्ति अंग्रेजों के खिलाफ ऐसी यात्रा निकाल रहा है और ये बोल रहा है मार सकते हो तो मार दो मुझे, मैं तो नॉन वायलेंस के रास्ते पर हूँ, मैं अहिंसा कर रहा हूँ, तुम ज़्यादा ज़्यादा मुझे मार सकते हो मार दो, मैं उससे डरता नहीं हूँ, मगर हाँ तुम गलत हो और मैं इस बात को तुम्हारे मुंह पर खड़ा होकर बोल रहा हूँ इस विश्वास के साथ कि तुम्हारे अंदर एक ना एक दिन बदलाव आएगा। तो इस तरीके का विचार अपने आप में बहुत क्रांतिकारी था। एक तरीके से ये क्रिश्चियनिटी के जो आपके बेसिक थॉट्स या इकोज हैं उनके साथ में या फिर इथोज हैं उनके साथ में बहुत अच्छे से इको करता था। तो जनता, प्रेस ने ये तक लिखना शुरू कर दिया कि महात्मा गांधी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो क्रिश्चियन तरीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं क्रिश्चियंस के खिलाफ, क्योंकि अंग्रेज बेसिकली क्रिश्चियन थे, तो जो आदमी ईसाई धर्म में मानता है या जो जिसकी मान्यताएं क्रिश्चियनिटी में है, उन्हीं के खिलाफ, उन्हीं के अत्याचारों के खिलाफ उन्हीं वैल्यूज का इस्तेमाल किया जा रहा है जो क्रिश्चियनिटी में पढ़ाया जाता है, जो क्रिश्चियनिटी में बातें कही जाती हैं, उस तरीके के मेथड्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब यूरोप में जब ये बातें छपी, अमेरिका में जब ये बातें छपी, तो कहीं ना कहीं इसके चलते लोगों का फिर ध्यान गया कि ये कौन आदमी है यार, ये क्या कर रहा है सारी चीजें और ये क्यों कर रहा है। वहां से ना सिर्फ गांधी जी आपका सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बने या लाइमलाइट में आए, उसके चलते हुआ ये कि पूरा का पूरा इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है लाइमलाइट में आ गया। अब लोगों ने बोला कि नमक कानून जैसी, नमक जैसी छोटी चीज के लिए इतने लड़ाई झगड़े क्यों हो रहे हैं। अब जब पढ़ा कि नमक कानून के नाम पे अंग्रेज क्या हरकतें कर रहे हैं, तो वो दो चीजें हुई। एक तो लोगों के मन में हिंदुस्तानियों के लिए जो है कहीं ना कहीं सिंपैथी आने लगी कि यार क्या हो रहा है इन गरीब लोगों के साथ में सारी चीजें। अंग्रेजों को लोगों ने भर भर के गालियां देना शुरू कर दी सभ्य देशों में कि यार ये कैसे लोग हैं, मतलब नमक के ऊपर सोलह सोलह गुना टैक्स लगा रहे हैं, हजार हजार गुना दाम पे नमक बेच रहे हैं और बनाने दे नहीं रहे हैं सारी चीजें। इस सब का फायदा यह हुआ कि दुनिया की एक favourable opinion Indian national movement के फेवर में बनी और उसका फायदा बाद में हमको मिला जब अमेरिका ने और सोवियत यूनियन ने हमको सपोर्ट किया था हमारी इंडिपेंडेंस को, जिसके चलते भी अंग्रेजों के ऊपर या ब्रिटेन के ऊपर दबाव पड़ा था। तो इन सारी चीजों के चलते कहीं ना कहीं जो है बहुत बड़े लेवल पर इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है देश दुनिया के जो है नक्शे पर आया और महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन आपको देखने को मिला, यहाँ से महिलाओं ने भी एक बात क्लियर कर दी कि अब आगे जो भी होगा उसमें महिलाओं की भागीदारी होगी और नेशनल लीडर्स ने भी इस बात को माना, सर झुकाया उनकी इच्छा के आगे और कहीं ना कहीं यहां से ये मार्ग भी प्रशस्त किया कि भाई जब आजादी मिलेगी तो महिलाओं की भलाई के लिए या बेहतरी के लिए क्या किया जाएगा, उस पर भी बातचीत हुई। उसका नतीजा यह है कि महिलाओं के लिए फिर बहुत सारे काम वगैरह किए गए और आज अगर आप देखोगे 1930 1932 के भारत की अपेक्षा अगर आज बात करोगे तो महिलाएं लगभग हर फील्ड में आपको जो आगे देखने को मिलती हैं। जो आपकी प्रेसिडेंट के तक जो आप आज की तारीख में, में जो है एक लेडी हैं, एक आपकी महिला है, तो इस लेवल तक भी जो आप बढ़े हो आगे, कहीं ना कहीं इतना सब जो किया है, इतना आगे जो हम लोग आए हैं, उस सब के पीछे इन सारे मोमेंट्स और इन सब में महिलाओं के पार्टिसिपेशन या भागीदारी का भी एक बड़ा योगदान माना जा सकता है। चलें आगे बढ़, इसके आगे बढ़ते हैं। इसमें अब एक दो नाम वगैरह भी डिस्कस करना इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कमला देवी चट्टोपाध्याय जो थी, एक सोशलिस्ट वर्कर हुआ करती थी, उन्होंने गांधी जी को ये बात कही थी कि सिर्फ पुरुषों को जो है आप इस मोमेंट में जो है शामिल ना करें, महिलाओं को भी इसका हिस्सा बनाएं। उन्होंने उनकी बात मानी और उसके बाद में कमला देवी चट्टोपाध्याय ने बड़े लेवल पर जो है सॉल्ट लॉ और लिकर वगैरह के खिलाफ, लॉज के खिलाफ बड़े लेवल पर जो है महिलाओं को लेकर मोबिलाइजेशन कराया। काफ़ी बड़े लेवल पर जो है कलेक्टिव तौर पर जो है उन्होंने अपना अरेस्ट वगैरह भी दिया, गिरफ्तारियां भी हुई। इन सारी चीज़ों के चलते हुआ ये कॉलोनियल रूलर जो हैं सॉल्ट मूवमेंट के नतीजे में इस बात को समझने में बहुत क्लियर हो गए। उनको एक बात बड़े अच्छे से समझ में आ गई कि उनकी जो अथॉरिटी है, उनका जो ये राज है, ये परपिचुअल नहीं है, ये हमेशा नहीं रहेगा, ये परमानेंट नहीं है और इसे एक दिन ख़त्म होना ही है। और अगर वो चाहते हैं कि ये चले तो उसके लिए अब ज़रूरी हो गया है कि हिंदुस्तानियों को पावर में कुछ शेयर या कुछ पार्टिसिपेशन उनको देना पड़ेगा। और इन सारी बातों के चलते, इन सारे एस्पेक्ट्स के चलते, इन सारी इन सारे फैक्टर्स के चलते civil disobedience movement, salt march, ये सारी की सारी चीज़ें रेलेवेंस रखती हैं। और गांधी जी की टैक्टिकल विजडम एक पॉलिटिकल आपको समझ में आती है, यहाँ से पॉलिटिकल विजडम समझ में आती है, जिसका फ़ायदा यहाँ पर आपको होता हुआ दिखता है। चलें आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। तो क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा गया है, in the history of nationalism Gandhi ji was often identified with the making of a nation, describe his role in the freedom struggle of India. मतलब ये कि जो हमारा नेशनलिज्म की पूरी की पूरी हिस्ट्री रही है या फिर हमारे जो पूरे के पूरे राष्ट्रवाद का जो एक इतिहास रहा है, उसमें गांधी जी को कई बार हमारा जो मॉडर्न नेशन है उसकी मेकिंग के साथ में जोड़कर देखा जाता है। मतलब ये कि हिंदुस्तान एक कल्चरल सेंस में तो हमेशा से मौजूद था कि हम लोग कल्चरल तौर पर जानते थे कि ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है इसको इंडिया या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट या फिर हिंदुस्तान बोला जाता है। मगर जो इंडिया का मॉडर्न नेशन के तौर पर जो एक कंसेप्ट है, जो नेशन स्टेट का जो कंसेप्ट है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंडियन मॉडर्न इंडियन स्टेट की जो मेकिंग है उसके साथ में या उसमें जो नेशनलिज्म की भावना है जो हम सबको एक साथ जोड़ती है, जिसके चलते हम एक राष्ट्र के तौर पर निकल कर या उभर कर आते हैं, उसकी मेकिंग में महात्मा गांधी को आइडेंटिफाई किया जाता है या महात्मा गांधी के साथ में उस पूरी प्रक्रिया को जोड़कर देखा जाता है। अब ये तो स्टेटमेंट है, उसके आगे ये लोग बोलते हैं describe his role in the freedom struggle of India. अब आपको जो है उनका फ्रीडम स्ट्रगल में जो रोल रहा है उसको डिस्क्राइब करना है, ठीक है जी। उसका रोल फ्रीडम स्ट्रगल में आपको उनका जो रोल है उसको आपको फ्रीडम स्ट्रगल में जो है डिस्क्राइब करना है। तो इंडियन नेशन का जो या फिर मॉडर्न इंडियन नेशन स्टेट की जो मेकिंग है या फिर जो इंडियन नेशनलिज्म का इतिहास है जो हिंदुस्तानियों को वापस में एक साथ जोड़ता है क्षेत्र और बाकी सारी चीज़ों के ऊपर पहले हिंदुस्तानी बनाता है, इस भावना के विकास के साथ में गांधी जी को जोड़कर देखा जाता है और फ्रीडम स्ट्रगल में उनका जो रोल है उसको हमको डिस्क्राइब करना है। ये क्वेश्चन या तो ऐसे पूछा जा सकता है या फिर ऐसे पूछा जा सकता है Explain how Gandhi ji transformed Indian nationalism by 1922, या फिर इसको इस तरह से पूछ सकते हैं कि 1922 आते आते और 1922 के बाद में उन 1922 आते आते या फिर 1922 के बाद में उन्होंने किस तरीके से आपका जो पूरा का पूरा नेशनलिज्म था, इंडियन नेशनलिज्म या भारतीय राष्ट्रवाद था, उसको किस तरीके से ट्रांसफॉर्म किया, इसके बारे में अपने को बात करनी है। तो ये जो सवाल है दो तरीकों में से किसी भी एक तरीके से पूछा जा सकता है। अब इसका जो जवाब है हम लोग कुछ इस तरीके से लिखना शुरू करेंगे कि भाई जो 1919 से 1947 के बीच का पीरियड है वो एक इंपॉर्टेंट जगह ऑक्यूपाई करता है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के इतिहास की। जब हम बात करते हैं भारतीय इतिहास में, जो खासतौर पे अंग्रेज़ों के साथ में जो फ्रीडम स्ट्रगल का इतिहास लिखा गया है उसकी अगर आप बात करोगे तो 1919 से 1947 तक का जो पीरियड है उसका अपना एक खास महत्व है, उसका अपना एक खास रोल है। It was the it was third and the final phase phase of Indian freedom struggle. ये तीसरा और आखिरी फेज था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का। इसके पहले के दो फेज आए थे, एक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से आप मान सकते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की मेकिंग तक। दूसरा फेज आप मान सकते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की मेकिंग, उसके बाद में स्वदेशी आंदोलन और वहाँ उन्नीस सौ स्वदेशी आंदोलन और आपका जो पूरा बॉयकॉट मूवमेंट वगैरह शुरू हुआ था पार्टीशन ऑफ बंगाल के अगेंस्ट में, एंटी पार्टीशन मूवमेंट जो शुरू हुआ था 1905 में चला शुरू हुआ था, 1910 1911 तक वो मोर और लेस चीज़ें खींची थी उससे रिलेटेड। और उसके बाद में ये तीसरा फेज आप मान सकते हैं 1919 1920 के आसपास से शुरू होता है और 1947 तक गया। तो ये तीसरा और आखिरी इंपॉर्टेंट फेज, तीसरा आखिरी इंपॉर्टेंट और decisive as well as final phase था हमारी पूरी की पूरी फ्रीडम स्ट्रगल का। इस टाइम पीरियड में अब जो है महात्मा गांधी इंडियन पॉलिटिक्स में एंटर किए थे और उन्होंने नए तरीके के जो हैं आप कह सकते हैं वेपन्स का इस्तेमाल किया। इस तरीके के वेपन्स का इस्तेमाल पहले इंडियन नेशनलिज्म की पूरी स्ट्रगल में, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में या फिर दुनिया भर में कहीं पर जो भी इस तरीके की स्ट्रगल्स हुई हैं उसमें देखने को नहीं मिला। और वो वेपन्स क्या थे? सत्याग्रह हो गया, नॉन कॉपरेशन हो गया, सिविल डिसोबीडियंस हो गया, और ये सारे के सारे वेपन्स आपके ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस के ऊपर बेस्ड थे। और बहुत जल्दी फिर जो है ये नेशनल मूवमेंट का आधार बन गए कि हम आपसे आज़ादी लेंगे मगर हम आपके खिलाफ हिंसा नहीं करेंगे, हम आपके खिलाफ जो भी चीज़ें करने वाले हैं वो पूरी तरीके से अहिंसात्मक रहेंगी, नॉन वायलेंट रहेंगी, और आप चाहें तो हमें मार दें बट हम आपके ऊपर हाथ नहीं उठाएंगे। ये जो एक पूरा का पूरा थॉट प्रोसेस है नॉन वायलेंस का, ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है। और इसका इस्तेमाल कर कर फिर गांधी जी जिस तरीके से नेशनल मूवमेंट को आगे लेकर चलते हैं और बहुत बड़ी संख्या में लोगों को इसके साथ में जोड़ते हैं, वो अपने आप में एक देखने वाली चीज़ है, वो इसके बारे में पढ़ना चाहिए। इसीलिए कई बार जनरली ये जो पूरा का पूरा फेज़ है इसको गांधीज एरा या फिर गांधीयन एरा भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें महात्मा गांधी की पॉलिसीज़ वगैरह के ऊपर पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट को आगे लेकर चला गया था। गांधी जी ने पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट का जो एक कह सकते हैं नेचर था उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया। और पहले आपका नेशनल मूवमेंट जो था या फिर ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया थी मोर और लेस ये अपर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के कुछ पढ़े लिखे लोगों तक आपका कह सकते हैं कि वो कन्फाइंड थी, मगर वहाँ से फिर खींच कर उसको एक मास मूवमेंट बनाने में इनका एक बहुत बड़ा योगदान माना जा सकता है। एक बहुत बड़ा मास मूवमेंट जो है उसमें उन्होंने इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया था। चलें आगे देखते हैं। Gandhi ji transform the national movement of the mass Gandhi ji transform the national movement of the masses by following his new technique of struggle based on the principle of satyagraha and civil disobedience. Indian nationalism witnessed the transformation in its nature with the active participation of Gandhi ji in the, in, in the Indian national movement. तो गांधी जी ने पूरा का पूरा जो ये नेशनल मूवमेंट है इसको इस तर, इस तरीके से ट्रांसफॉर्म किया कि जब ये अपने ये नए नए वेपन्स लेकर आए कि आप नॉन कॉपरेशन कर सकते हैं, आप हड़ताल कर सकते हैं, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कर सकते हैं, हंगर स्ट्राइक कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, पिकेटिंग हो सकती है और ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। इन सब के मदद से अब हुआ क्या कि जनता को जुड़ने का एक मौका मिल गया, क्योंकि अब जनता सिर्फ एक म्यूट स्पेक्टेटर बन के नहीं रह गई जो ये देख रही थी कि भाई मिडिल क्लास या फिर अपर मिडिल क्लास जो इंडियन नेशनल मूवमेंट लेकर चल रहे हैं उनके और अंग्रेज़ों के बीच में क्या हो रहा है, और वो एकदम फेंस में बैठे हुए हैं, साइड में बैठ के वो सारी की सारी प्रक्रिया को देख रहे हैं। ऐसा नहीं हो गया। अब ये हुआ कि भाई ये लोग एक्ट कर सकते हैं, जब हड़ताल होगी तो फिर कोई भी अपनी दुकान नहीं खोलेगा, जब स्ट्राइक्स होंगी तो फिर कोई भी जो है काम पर नहीं जाएगा। इस तरीके की जब अब चीज़ें होने लगी तो जनता जो है अब सिर्फ स्पेक्टेटर बन के नहीं रह गई। एक होता है कि आप सिर्फ देखते हो, और एक स्पेक्टेटर की जगह अब एक होता है कि आप एक्ट कर सकते हो, आप कुछ कर सकते हो या फिर आप एक्शन में आ सकते हो। ये जो एक चीज़ है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हो गई। ये जो एक चीज़ थी इसने एक बहुत बड़ा रोल अदा किया और अब जो है जनता एक्ट कर सकती थी। जब उसको कॉल दिया जाता था तो नॉन वायलेंट तरीके से वो अपने गुस्से का जो है इजहार कर सकती थी अंग्रेज़ों के खिलाफ, और इसके चलते लोगों को लगा कि अब वो भी जो है देश के लिए कुछ कर रहे हैं, राष्ट्रवाद की इस पूरी लहर के साथ में जुड़े हुए हैं, और इसने कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल नेशनलिज्म को ट्रांसफॉर्म कर दिया। और वही जो लाइन लिखी गई है कि एक्टिव पार्टिसिपेशन जो है लोगों का फिर आपको गांधी जी के द्वारा जो है नेशनल मूवमेंट लीड किया जा रहा था इसमें देखने को मिलता था। इसके पहले क्या हो रहा था, क्रांतिकारी गतिविधियां थीं या फिर आपका छोटे लेवल पर मूवमेंट चल रहा था। क्रांतिकारी गतिविधियों में भी इंडिविजुअल इन्वॉल्व थे, तो कुछ गिने चुने लोग जो थे वही उसमें शामिल होते थे। और दूसरा, अगर आप इंडियन मूवमेंट की बात कर लें जो गांधी जी के पहले चल रहा था, कांग्रेस के द्वारा ही चलाया जा रहा था, पर उसमें भी वाइड बेस सपोर्ट नहीं था उनको, गाँवों में कोई खास सपोर्ट नहीं था, छोटे छोटे शहरों में, तालुकों में, तबकों में कोई ज़्यादा जानता नहीं था उन लोगों को। उनकी जो भी पकड़ थी कुछ बड़े शहरों में, मिडिल क्लास वगैरह में और अपर मिडिल क्लास में थी। उसको बढ़ाने में गांधी जी का एक बहुत बड़ा योगदान इस पूरे के पूरे मूवमेंट में माना जाता है। और इसके अलावा इसमें भी कोई शक की बात नहीं है कि गांधी जी की जो मास अपील थी वो अनडाउटेडली जेन्युइन थी। एक होता है कि आप कई सारे नेताओं की हवा बनाते हो, उनके सपोर्ट, उनको सपोर्ट करने के लिए आप कई बार जो है पूरी एक फ़ौज खड़ी कर लेते हो समर्थकों की, जो उनके आगे पीछे जो है नारे वारे मारते हैं। आजकल देखा जाए तो सोशल मीडिया पे उनके उनके लिए माहौल बनाते हैं, वो सारी चीज़ें होती हैं। इतना सब होने के बाद भी कई सारे नेता जो हैं वो आपका टेक ऑफ नहीं कर पाते। मगर और तो इस और अगर थोड़ा बहुत उनकी हवा बनती भी है तो बेसिकली वो फेक होती है, वो जेन्युइन नहीं होती, लोगों के बीच में उनका कोई खास सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलता। ऐसे कई नेता आए हैं, कई चले गए हैं, कई आज भी संघर्ष कर रहे हैं। बहरहाल पॉइंट ये है कहने का कि गांधी जी की जो मास अपील थी वो पूरी तरीके से जेन्युइन थी। अब उनको इस तरीके से अपने फैंस क्लब के लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी अपने फेवर में हवा बनाने के लिए, अपने फेवर में माहौल बनाने के लिए। जब वो कॉल दिया करते थे तो जेन्युइनली फिर जनता जो है सड़कों पर आती थी और उनकी इशारों पर या उनके जो भी आदेश वगैरह हैं, उनका जो भी आपका उनसे अनुरोध वगैरह होता था, उसके बेसिस पर वो उनके साथ में आके खड़े होते थे। जब वो कहते थे कि अब सब साथ में भूख हड़ताल करेंगे तो लोग जेन्युइनली भूखा रहा करते थे और ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो इसके चलते आप कह सकते हैं कि उनकी मास अपील या जनता के बीच में उनकी जो पकड़ थी, जनता की नब्ज़ के ऊपर जो उनका हाथ था, उसमें कोई डाउट नहीं है कि वो गजब का था। इसी तरीके से उनकी जो एफिशिएंट लीडरशिप की क्वालिटीज़ वगैरह हैं, उनका एक बहुत रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन रहा है इंडियन नेशनलिज्म की बेस को वाइडर करने में और हज़ारों लाखों लोगों को जो है इस पूरे के पूरी राष्ट्रवाद की इस अलग के साथ में जोड़ने में। ये भी आपको नोटिस करने वाली बात है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि गांधी जी ने भाषाई आधार पर जो एक आपको डिवाइड देखने को मिलता था, इंग्लिश एजुकेटेड जो लोग हुआ करते थे, जिसमें कांग्रेस के भी काफ़ी ज़्यादा लोग शामिल थे, इलीट्स वगैरह, और जो एक आपकी आम जनता है जिसके पास में इंग्लिश एजुकेशन की बात छोड़िए, स्कूल तक का एक्सेस नहीं है, इनके बीच के डिवाइड को भी जो है ख़त्म करने के लिए गांधी जी ने बड़ा एक योगदान किया है। गांधी जी ने यह बोला कि भाई आपने अंग्रेज़ी नहीं झाड़नी है किसी के सामने जाके, आप एकदम स्टाइल मारते हुए अंग्रेज़ी में बातें ना करें, समझ में किसी को नहीं आती हैं और उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, भला नहीं होता। जो इंसान जिस भाषा में समझता है, जो उसकी मातृभाषा है, उसमें बात करो, जाकर अपना मैसेज उसमें कन्वे करो, वो ज़्यादा अच्छे से समझ पाएगा और ज़्यादा अच्छे से आपके साथ में जुड़ पाएगा, बजाय आप अंग्रेजी का इस्तेमाल करें। तो एक ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट रही है कि गांधी जी ने आपका, आपकी जो कह सकते हैं प्रदेश की या फिर जो प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटीज़ वगैरह बनाई थी, उनको लिंग्विस्टिक बेसिस पे बनाया था, यानी कि भाषाई आधार पे बनवाया, और आर्टिफिशियल जो बाउंड्रीज वगैरह क्रिएट की गई थी अंग्रेज़ों के द्वारा, उसके बेसिस पर इनका निर्माण नहीं हुआ था। इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा। कांग्रेस की प्रोविंशियल कम्युनिटी का आपकी जो जो कमिटीज़ वगैरह बनी हुई थी वो भाषाई क्षेत्रों के आधार पर बनी थी, ना कि उस वक्त में जो प्रोविंसेस की एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्री होती थी उसके आधार पर। कहने का मतलब यह है कि अगर हम मद्रास की बात कर लेते हैं तो मद्रास प्रोविंस एक बहुत बड़ी प्रोविंस होती थी। इसमें आज का तमिलनाडु, केरल का ठीक ठाक इलाका, कर्नाटक का कुछ पोर्शन और आंध्र प्रदेश का एक बड़ी मात्रा, बड़ा, एक बड़ा इलाका जो है आंध्र प्रदेश का आ जाता है। तो अब कायदे से यहाँ पर अगर प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी बनती या प्रादेशिक कांग्रेस कमेटी बनती तो वो एक ही बननी चाहिए थी, उसका नाम क्या होना चाहिए था, मद्रास कांग्रेस कमेटी। मगर गांधी जी ने ये बोला कि ये जो कमेटी बनेगी तो इसमें सिर्फ उतना ही क्षेत्र रखो जितना तमिल बोलने वाले लोगों का है। अब इस क्षेत्र में जो ये आंध्र का, जो बाद में आंध्र का इलाका बना था, ये जो तेलुगु बोलने वाले लोग हैं इस क्षेत्र के और बाकी जो भी क्षेत्र वगैरह के तेलुगु बोलने वाले लोग हैं, उन सबको मिलाकर उनकी एक अलग प्रोविंशियल कमेटी बनाओ। इजी <coughs> यही जो आपकी प्रोविंस है, इसका जो <coughs> यही जो आपकी आपकी जो प्रोविंस है, इसका जो कन्नड़ बोलने वाले लोग हैं उनको जो है आप दूसरे कन्नड़ बोलने वाले लोगों के साथ में इकट्ठा करके उसको एक अलग आप प्रोविंशियल कमेटी बनाओ। इस तरीके से <coughs> भाषाई आधार पर जो है आपने कांग्रेस की कमेटीज वगैरह का निर्माण करवाया था।
These different ways contributed greatly to the nationalism of the distant corner, uh, uh, these different ways contributed greatly to take nationalism to the distant corners of the country. अब ये सारे तरीकों की मदद से हुआ ये कि आपका जो राष्ट्रवाद है वो देश के हर उस इलाके तक पहुंचा जो पहले उससे अछूता था, जहां तक राष्ट्रवाद ने टच नहीं किया था, वो सारे के सारे इलाके जो हैं फिर यहाँ पे टच हुए। साथ ही साथ जो सोशल ग्रुप्स वगैरह थे जो नेशनलिज्म वगैरह से या फिर पूरे के पूरे आपकी फ्रीडम मूवमेंट से काफ़ी ज़्यादा दूर थे, वो भी इसके साथ में आकर जुड़े एंड उन्होंने वो भी जो है इसका फिर इम्पोर्टेंट पार्ट बने। बड़ी संख्या में जो आपके किसान थे, जो आपके मजदूर थे, जो आपके काश्तकार या फिर आपके आर्टिसंस वगैरह थे, उन्होंने बहुत बड़े लेवल पर नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना शुरू किया और अपने अपने तरीकों से जो है इन्होंने लोगों की जागृति में भी बड़े तौर, तौर पर योगदान दिया। जैसे पेंटर्स की बात कर ली जाए, अब भारत माता की जब पेंटिंग वगैरह बनाकर लोगों के बीच में रखी जाने लगी तो कहीं ना कहीं उसके चलते राष्ट्रवाद की अलग और ज़्यादा उठी कि हम अपनी माँ के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। अब ये बात कि आप अपने देश के लिए लड़ रहे हो, अपने क्षेत्र के लिए लड़ रहे हो, अपनी ज़मीन के लिए लड़ रहे हो, और उसी की जगह कि आप अपनी माँ के लिए लड़ रहे हो, ये एक अलग तरीके का भाव पैदा करती है। आदमी एक अलग तरीके के जोश में आता है, एक अलग तरीके के मोटिवेशन का जो है आ, उसके ऊपर असर चढ़ चल आ, उसके ऊपर असर चढ़ता है, चलता है और जादू होता है। तो यही जो है, अब ये तो एक एग्जाम्पल हो गया। जो सिंगर्स थे या पोएट्स थे, जो बाकी लोग थे, उन्होंने इस तरीके का लिटरेचर लिखना शुरू किया, ऐसे गाने बनाए जाने लगे, ऐसी आपकी पोएम्स लिखी जाने लगी जिन्होंने जनता को मोटिवेट करना जो है जारी रखा, उनमें अलग जगाना जारी रखा। एग्जाम्पल और इसी तरीके से जो है काफ़ी बड़े लेवल पर लोग इससे जुड़ते चले गए। इस ये कॉमन मासेस वगैरह जो पार्टिसिपेट कर ही रहे थे, महात्मा गांधी ने महिलाओं को भी जो है बहुत बड़े लेवल पर प्रोत्साहन दिया, बहुत बड़े लेवल पर इनको पूरे के पूरे फ्रीडम मूवमेंट के साथ में आके जोड़ा। दिल्ली की बात कर ली जाए तो 1600 के करीब जो महिलाएं हैं उन्होंने आपके जो लिकर शॉप्स वगैरह थी, शराब की दुकानों के चारों तरफ घेराबंदी या घेराव शुरू कर दिया। ये सारी चीज़ें हुई हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट की बात की जाए तो उसमें हज़ारों लाखों लोग जो हैं आपके सड़कों पर आए। अब हालांकि ये जो कॉल दिया था क्विट इंडिया का, उसके अगले दिन गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया था और साथ ही साथ पूरी कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर लीडर्स को उठा लिया। मगर जितना काम अभी तक 1942 में क्विट इंडिया तक गांधी जी ने कर दिया तो उसका नतीजा ये निकला कि साल भर तक ये मूवमेंट बिना लीडर्स के भी चलता रहा। जनता सड़कों पर आके लाठियां खाती रही, लड़ती रही, काफ़ी लोग मारे भी गए बड़ी संख्या में, मगर फिर वो पीछे नहीं हटे। तो इस लेवल पर जब आपने काम किया है, इन सारी चीज़ों को जब आप देखते हैं तो उससे समझ में आता है कि कि गांधी जी की जो एक ने जो एक लीडरशिप दी थी, उस तरीके की लीडरशिप उसके पहले अपने को देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा काफ़ी बड़े लेवल पर आपके बिजनेसमैन हो गए, इंडस्ट्रियलिस्ट हो गए, वो भी जो है इसके सपोर्टर, इनके सपोर्टर वगैरह बने थे। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एक ऐसा आदमी है जिसको गरीब से गरीब किसान और मजदूर भी सपोर्ट कर रहे हैं और बड़े से बड़े आपके प्रॉस्पेरस बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट भी जो है खुलकर या फिर परोक्ष रूप से ही सही, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से उनके सपोर्ट में जो है आ रहे हैं। इन सारी चीज़ों से ये भी समझ में आता है कि कहीं ना कहीं उन लोगों को भी समझ में आ रहा था कि भाई अगर गांधी जी अपने देश को आज़ाद कराते हैं तो फ्री इंडिया में जो अंग्रेज़ अपने इनके ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स को अनड्यू एडवांटेज देते हैं उन सबसे जो है आज़ादी मिलेगी और सबके साथ में एक रास्ता और एक समता के साथ में एक एक जैसा जो है ट्रीटमेंट किया जाएगा। इसी के चलते जीडी बिरला जैसे आपके कई इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह ने इनको बड़े लेवल पर जो है खुलकर सपोर्ट किया है, कई लोगों ने छुपकर किया है मगर किया है। तो कुल मिलाकर ये सारी चीज़ें जब आप देखकर समझ में आता है कि अमीर से अमीर आदमी, गरीब से गरीब आदमी, मिडिल क्लास, लगभग हर सेक्शन में जो है रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, समाज के पॉइंट ऑफ व्यू से, कास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, सब में गांधी जी की एक मास अपील और एक मास सपोर्ट था। और इन्हीं सब चीज़ों के चलते गांधी जी की लीडरशिप में आपका जो पूरा का पूरा नेशनल मूवमेंट है वो एक मास मूवमेंट में जो है ट्रांसफॉर्म हुआ है। तो ये जो है इस सवाल का जवाब बनेगा। और इसी के साथ में सेक्शन बी के जो सारे के सारे क्वेश्चन हैं वो अपने खत्म होते हैं एंड इसी के साथ में अपना सैंपल पेपर भी जो है समाप्त हो जाता है। तो यहाँ तक अपना जो प्रोसेस चला है, सबसे पहले हम लोगों ने सेक्शन ए लगाया, उसके बाद में हम लोगों ने सेक्शन नंबर ई किया, सेक्शन ई करने के बाद में फिर हम लोगों ने सेक्शन सी किया। सेक्शन सी के बाद में मैंने आपको बोला था कि ऑप्शन है आपके पास में, आप पहले बी करना चाहें तो बी कर लें, उसके बाद डी कर लें, या फिर डी करना चाहें तो पहले डी कर लें उसके बाद में बी कर लें। खैर मैं सेक्शन नंबर डी के साथ में गया और लास्ट में फिर मैंने सेक्शन नंबर बी किया और इस तरीके से हमने अपना पेपर ख़त्म किया। अब मैं तो खैर आपको समझाते हुए कर रहा हूँ तो इसमें टाइम ज़्यादा लग रहा है, मगर इस तरीके से अगर आप करोगे तो ये बहुत आसानी से कंफर्टेबली वेल ऑन टाइम जो है आपका पेपर ख़त्म हो जाएगा। अब हमने पहले ही बात कर ली थी कि सेक्शन ए के इक्कीस नंबर और सेक्शन ई के पाँच नंबर, छब्बीस नंबर अपने फिक्स हैं, छब्बीस नंबर में से मैक्सिमम से मैक्सिमम अपने को निकालने हैं। और ये सेक्शंस इस तरीके से करने हैं कि एक बार करने के बाद में इनको चेक करने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये सेक्शंस अपने हो चुके हैं, इनको अपन ने इत्मीनान से किया है और इनको अब चेक नहीं करेंगे अपन। इसके बाद में अपने जो तीन सेक्शंस आते हैं, यहाँ तक अपना पूरा पेपर खत्म करने के बाद में दो ढाई घंटे आपके खत्म हो चुके होंगे, ढाई घंटे या मैक्स टू मैक्स दो घंटा चालीस मिनट पैंतालीस मिनट तक आपका टाइम हो चुका होगा। अब जो टाइम आपके पास में बचा है उसमें आपको सबसे पहले सेक्शन सी को रीचेक करना है, अपने तीनों सवालों को जल्दी जल्दी पूरा पढ़ना है, कहीं पे कुछ कमी लगे तो आप वो ऐड कर सकते हैं, थोड़ा बहुत स्पेस छोड़िएगा उसके लिए। सेक्शन सी खत्म होने के जस्ट बाद सेक्शन सी में आपके हर एक क्वेश्चन के बाद थोड़ा स्पेस छोड़ के नए पेज से आप शुरू करिएगा। ये मत करिएगा कि आप मतलब बिल्कुल स्पेस ना छोड़ें, तो थोड़ा स्पेस छोड़िएगा उसमें जो है अब इसका जो अगर आपको कुछ लगता है कि कमी है तो एक आध लाइन और जोड़ सकते हैं। अगर आपको कहीं पे कोई वर्ड में स्पेलिंग मिस्टेक दिखती है, कहीं कोई वर्ड आप स्किप कर गए लिखना, तो उसको ठीक करें, क्योंकि यहाँ अपने चौबीस नंबर दाव पे लगे हुए हैं और यहाँ से अपने को मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स फैच करने हैं। इसके बाद में सेक्शन डी और सेक्शन बी के बारे में भी मैं यही कहूँगा कि सेक्शन डी को इस तरह से करिए कि इसको भी आपको एक बार पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, बट फिर भी अगर आप चाहते हैं तो जल्दी जल्दी एक बार नज़र मार लें, मगर फिर भी कोशिश ये करिएगा कि इसको इस तरह से किया जाए कि इसको देखने की ज़रूरत ना पड़े, बट देखते हैं तो भी कोई इशूज़ नहीं है, बट कोशिश करिएगा कि ना पड़े। और उसके बाद में सेक्शन बी के क्योंकि छः सवाल हैं, इसको पढ़ना ज़रूरी बनता है, लाजमी बनता है, इसको देख लें, कहीं कोई दिक्कत विक्कत आती है तो उसमें और इम्प्रूवमेंट कर लें, रेक्टिफिकेशन कर लें और इसी के साथ में अपना पेपर ख़त्म करें। दो पाँच मिनट अगर बच जाएँ तो रिलैक्स करें, मुस्कुराएं, खुश होएं और इत्मीनान रखें कि आप अच्छे से अच्छा जो है स्कोर करेंगे। तो इसी के साथ में अपना ये पेपर ख़त्म होता है यहाँ पर, एंड इसी के साथ में अपना ये सेशन भी यहाँ पे ख़त्म होता है। तो अब हम लोग कंक्लूजन की तरफ चलते हैं।
So on this note I would be calling it the day and concluding the session. इसी के साथ में अपना सेशन जो है यहाँ पे समाप्त होता है। अब जो अगला सेशन अपना रहेगा उसमें हम लोग इस आप, इसी सीरीज़ का जो आपका अगला सैम्पल पेपर है उसको डिस्कस करेंगे और उसमें फिर हम लोग और फर्दर जो क्वेश्चन आंसर्स वगैरह हैं, कैसे क्या करना है, किस तरीके के क्वेश्चन हैं, सब चीज़ों को देखेंगे और उसकी प्रैक्टिस करेंगे। सेशन समाप्त करने के पहले एक बात, मैंने आपको सेशन की शुरुआत में ही बताया था कि Magnet Brains पर सारा quality educational content exclusively free of cost मिलता है। अगला सवाल आप ये पूछोगे इसको एक्सेस कैसे किया जा सकता है, तो इसका जवाब ये है, इसको एक्सेस करने के तीन तरीके हैं। एक तो आप इसे Magnet Brains की हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, दूसरा आप इसे Magnet Brains की वेबसाइट पर देख सकते हैं, और तीसरा आप Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर कर भी ये सारा का सारा कंटेंट एक्सेस कर सकते हैं। तो जो माध्यम अच्छा लगे, जैसे आपको पढ़ना हो, इन तीनों में से किसी भी मोड का इस्तेमाल कर कर आपके सारा का सारा जो क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट है ये आप एक्सेस कर सकते हैं। ये आपके मोबाइल फ़ोन पर भी चल जाएगा, ये आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा और ये आपके पीसी पर भी चल जाएगा। बिसाइड दिस आपको नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इस बात को भी हम समझते हैं कि एक लेक्चर आदमी एक बार या दो बार देखेगा, ज़्यादा ज़्यादा तीन बार देखेगा। जब रिवीजन करना होगा तब आप वो पूरा लेक्चर्स की सीरीज़ नहीं देखोगे बैठ के, आपको नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये नोट्स के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं इस वीडियो के, आप वहाँ से जाके ये नोट्स बुक्स के फॉर्म में हार्ड कॉपी के या फिर सॉफ्ट कॉपी ई बुक्स के फॉर्म में भी जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं, ले सकते हैं। इसको वहाँ से एक्सेस करिए और इसकी इनकी मदद से रिवीजन वगैरह कर कर अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा आप स्ट्रेंथन करिए। इसके अलावा अगर आप आपके मन में कोई और शक हो, कोई और शुबा हो, कोई और डाउट हो, कोई और सवाल हो, कोई और शिकायत हो, कोई नई डिमांड हो, कोई बात आपने हमसे शेयर करनी हो, कुछ बताना हो, आप हमसे जुड़ना चाहते हो, तो वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इनकी मदद से आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसी नोट पे I would be calling it the day, concluding the session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए एंड जुड़े रहिए Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद।